नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का रेश्टनल फर्ल्ड में दोस्तों आज बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है आज हम लोग इस बात की चर्चा करने वाले हैं कि कैसे ब्रामः धर्म जो है वो कैसे अस्तित्तों में आया और जब भी हम इसकी चर्चा करते हैं तो अक्सर हाँ हमें इतिहांस के उन पन्नों को खोजने की जरुरत होती है जो हमसे छुपा दिया गया है जिसकी कोई चर्चा नहीं करता जो आम तोर पर कोई दिखाना भी नहीं चाहता या फिर वो सूचना भी नहीं चाहते इस्कूल में कॉलेज में जो इधिहांस के टीचर है वो आप देखें ये कौन लोग है क्या वो इतनी देफ्ट रिसर्च कर पाते हैं क्या वो जो सिलेवस उन्हें परोसा जाता है उससे इतर जाकर और जो सचाई है, truth है, क्या वो सामने लेकर आप आते हैं, आप आएंगे नहीं वो जो syllabus में, जो किताबों में लिखी गई है, as it is, वही पढ़ाई जाती है बच्चे भी है, जो as it is, उसको रटते हैं, ज्यादतर बच्चों को ये बताया जाता है कि वही इतिहास बहुत boring subject है, उसको नहीं पढ़ना चाहिए, नहीं समझना चाहिए या फिर सिर्फ pass होने के लिए पढ़़ो, और इस तरह से आपका इतिहास जो है, जो एक बना कर परूस दिया जाता है वो एज़िटी चलता है, आप तो UPSC की जो coaching चला रहे हैं सब, उनमें देखिए, कई सारे UPSC की coaching चला रहे हैं और बैठके आपको जो है, एसकंद पुराण पुराण और हवा हवाई वेद में बिग्यान पढ़ा रहे हैं यहालत हो गया, ब्रामडी करन कर दिया गया है पूरा इतिहास का तो दोस्तो सच्चाई जो है वो कभी पता नहीं चल पाती है लेकिन जब आपको सच्चाई खोजनी हो, समझनी हो, तो आपको उन पन्नों को उठाना ही पड़ेगा जो पन्ने हम से छुपा लिए गये हैं तो दोस्तो इस कड़ी में मैं आप लोग को आज एक एक ऐसी किताब में आप लोगों का उसका समालोचना दिखाऊंगा और वो किताब जो है उसको कहा जाता है कि वो बुधेश्टो की किताब है तो यहाँ पर बहुत सारे लोग खुस हो सकते हैं कि अच्छा बुधेश्टो की आज बात होने वाली है लेकिन नहीं दोस्तो मैं उस किताब से आप लोगों को वो पॉइंट दिखाने वाला हूँ जिसके अधहार पर जो प्रैभैनिकल सिस्टम है वो बुध्धिजम की आलोचना करते हैं लेकिन इसका सबसे एक प्लस पॉइंट है कि वो जो आलोचना करते हैं दरसल वो पूरी बात भी नहीं बताते हैं उस किताब को पूरी तरह से आपको देखना होगा समझना होगा कि कैसे उन किताबों का इन लोगों ने पहले ब्रामधी करन किया है और इनका जो अस्तित्व है वहीं से उभर कर आया है वहीं से इनका ब्रामध धरम बन कर आया है जो आज आपको अलोचना का ये पॉइंट बताते हैं दरसल ये चीज जो है उनकी खुद की बनाई गई गड़ी हुई चीज़ें हैं और उसी अधार पर उनका ब्रामण धरम बनकर आया हुआ है तो आपने सुना होगा जब भी एक बात आती है कि आदी कभी कौन थे हैं भारत के आदी कभी कौन थे हैं तो आपको बताया जाएगा कि आदी कभी बालमिकी थे हैं अब बालमिकी का ना जर्म का प्रमाड है ना उसके मृत्यु का प्रमाड है ना उनका कुछ लेख नहीं मिला ना उनका कोई अस्तित्व है, ना उनकी भासा लिपी कहीं से match करती है, कुछ भी नहीं match करता, तो आप पूछिएगा कि भई, फिर कैसे, कैसे वो आधी कभी है, तो वो जो उनका जो duration बताएगा, जो लोग बताते हैं उनको आधी कभी, वो duration बताएगे कि वो इसा की दूसरी स लेकर चौथी सदी के बीच में हो सकते हैं यह बताया जाएगा लेकिन दोस्तों यहीं पर यह बात आती है कि बालमिकी की जब आप किताब पढ़ते हो तो उसमें वो बताते हैं कि बालमिकी लोक उसको तो वो कहानी सुना रहे हैं लोक उसको वो पालन पोशन कर रहे हैं बालम कि जो है वेदों में आता है वही जो है फिर इसमें आता है रमैड में भी आता है तो पूरी तरह से वो फस जाता है गढ़मड हो जाता है और आप पूरी तरह से समझ जाते हैं कि वो कालप्रीक है और इसलिए पूरी दुनिया के लोग जो है उसे महाकाव्य कहके और एक हटा देते हैं नहीं मानते हैं अथेंटिक लेकिन आपसे एक बात छुपा ही जाती है कि भारत का आदी कवी कौन था भारत के आदी कवी का नाम अब लेकिन छुपा हुआ नहीं है जैसे जैसे रिसर्च बढ़ती जा रही है तब पता चला है कि भारत के जो आदी कवी हैं वो आपको दोस्तों पता चलेगा कि भारत के जो आदी कवी हैं वो अस्वगोस हैं और अस्वगोस की कई सारी किताबे अब मिल भी चुकी हैं भले ही उनका ब्राम्री करन किया गया हो भले ही उनकी चीजे जो हैं समय के अनुसार बदल गई हो कुछ चीजे जो मूल चीजे हैं वो अभी भी बरकरार है तो इनकी जो दो प्रमुख जो महाकाव्य मिले थे इनकी जो सैली थी उसका compare भी किया गया रमायड से और ये पाया गया कि रमायड के कई सारे सरग तो बुद्ध चरितम से कॉपी पेश्ट किये गया है कॉपी किये गये हैं यहां से उठा कर उस सैली को यानि कि इन लोगों ने रमायड काफी बाद में लिखी है जो actual आदी कवी थे हैं वो अश्वगोस थे हैं अश्वगोस की बुद्ध चरितम के अलावे एक दूसरी किताब है जिसके आज मैं चर्चा करने वाला हूँ और जिससे आपको पता चलेगा कि कैसे बहुत घरंतों का ब्रामडी करन किया गया और उसमें से कैसे ब्रामड धरम बाहर निकल कर आया दोस्तों उनकी दूसरी किताब का नाम है सौंदर नंद ये किताब है और इसका नाम सौंदर नंद इसलिए पड़ा है क्योंकि ये एक ऐसी सैली थी जो आपको बताया जाएगा आपको हमेसा ये बताया गया हुआ कि देखिए देखिए हमारे यहां जो एक प्रंपरा है कि हम सीता राम कहते हैं पहले महिला का नाम आता है और फिर जो है मेल का नाम आता है आपसे ये भी कहा गया कि राधे कृष्ण का नाम आता है अलांकि राधे और कृष्ण प्रेमी प्रेमी का थे पति-पत्नी तो थे नहीं तो ये चीज़े बताई जाएगी लेकिन ये भी चीज कही न कहीं से कॉपी की गई है दोस्तो ये कॉपी किया गया है इसी सौंदर नंदन से और जैसे कि मैं बार-बार आप लोग को बताता हूँ कि ब्रामःड धरम पूरी तरह से कॉपी पेश्ट किया गया है एक एक चीज जो है नकल की गई है तो सौंदर नंद जो किताब मिली है जिसको बताया जा रहा है कि अश्वगोस ने ही लिखा था, हलांकि इसका मैं आज पूरी डिटेल में दिखाऊंगा, आपको बहुत कुछ पता चल जाएगा उसमें, कि इसका कितना ब्रामडी करन किया गया है, तो इसमें सौंदर जो पहला सब्द है न, वो एक महिला का नाम है, पतनी का नाम है, शौंदर या सुंदरी, और नंद जो नाम है, वो एक पुरुष का नाम है, पती का नाम है, पतनी और पती के नाम से ये महाकाव्य लिखा था, अस्वगोस ने, जिसका जिक्र किया है, ह्व विश्वविद्याले में थे तब उन्होंने इसकी जिक्र भी किया है कि भी ये उस समय तक जो है सौंदर नंदन किताब आ गई थी लिखा हुआ था सोकोस ने लेकिन हुआ क्या कि जब बौध मारगी नहीं रहें तो इन किताबों को बचाने कौन बचाता भारत में बौधिज नश्ट कर दी गई तो ये भी सौंदर नंदन जो है इसको जो है इसका ब्रामणी करन कर दिया गया है आप मैं अभी दिखाता हूँ चलिए देखते हैं आप समयना का बाते हुए ताकि आप लोग को पूरा पता चल जाए कि कैसे ब्रामण ध्रम आया है ये लीगल डिस्क्ल ये सौंदर ये महा काव्या जो है यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अश्वगोस का ये दूसरा है और ये जो नंद है नंद जो है उनके भाई है नंद जो है वो भाई है बुद्ध के छोटे भाई है और बुद्ध जो थैं उनका जो आप समझें कि कहा जाता है कि आप में सौंदर नंदन में बताया गया है कि नंद जो हैं उनके शोतेले भाई थे और छोटे भाई थे बुद्ध के पिता का नाम बताया गया है शुद्धोधन और यहाँ पे जब कवी कहा जाएगा तो आप अस्वगोस को समझें कि अस्वगोस ये बात कह रहे हैं और ये भी आप समझ सकते हैं कि अस्वगोस तो चुकी बताया जाता है पहली दूसरी सदी के तो उसके बाद से उनकी लिखी होई चीजे सुरक्षित नहीं रही होगी बाद में फिर से कई बार लिखी गई होगी तो उस दोरान ये मिलावट की संभाव ना हो सकती है लेकिन यहाँ पे वो बुद्ध का नाम सिधार्थ लिखते हैं पिता का नाम शुद्धोधन लिखते हैं और यहाँ पे नंद लिखते हैं उनके छोटे भाई का नाम और उसकी पतनी का नाम सौंदरा या सौंदर ऐसे काते हैं तो यह लिखते हैं कि यह मनुरंजन के लिए नहीं है यह आन इसको पढ़कर आपको आनंद आये या मनुरंजन हो ये सिर्फ सांती के लिए है हाँ निर्वाण के मार्ग को सरस बनाने के लिए कवी ने का विशयली अपना ही है अब जो निर्वाण होता है देखिए इस पूरे किताब को जब आप पढ़ेंगे न तो उसमें आप आएंगे कि कवी यहाँ पे दरसल ये बात कहना चाह रहा है कि एक इनसान जैसे बुद्ध मार्ग में तो सभी लोग घर परिवार छोड़के चले जाते थे जिनको बोधिष्ट तो बनना होता था या फिर जो बहुत भिक्कू बनना चाहते थे एक ग्रिहस्त वाले जो होते थे घर में पती पतनी सांथ राकर भी बहुत हमार का पालन कर सकते थे और एक दूसरे होते थे जो प्रोपर बुधिष्ट बनना चाहते थे और प्रचार परसार के लिए दूसरे देसों में जाना चाहते थे या बहुत बिहारों में रहना चाह दो Companies K096 ड् freshmen कर चाता था उसके सांद क्या थी कि महिला के सांतो रह नहीं चाहता था लेकिन बहुत से ऐसे लोग होते थे ते जैसे आज की ऐसा होता है या जो कोई भी होता है उसे ऐसा लगता है कि अरकास मैं भी ऐसा बन जाता कुछ करके बन जाता हलाएंकि उनको नहीं पता है कि उसने कितनी मेहनत की है उनको बिल्कुल भी कते ही नहीं पता है लेकिन उनके मन में ये रहता है ना कि कुछ भी होता ना मैं भी ऐसा बन जाता तो इस तरह के भी बहुत सारे उस समय लोग हुआ करते थे जो चाहते थे कि मैं बहुत भिक्खु बन जाओं और इनकी तरह मान-समान पाओं क्योंकि बहुत भिक्खु को देखकर तो पूरी दुनिया जो है उन्हें बुलाती थी चीन का राजा बुला रहा है, कोरिया का राजा बुला रहा है, जपान का राजा बुला रहा है, तिबद का राजा बुला रहा है, बिदेश ओमेन के डिमांड थी, बुलाते थे लोग ज्यान सिक्षा के लिए, यहां का राजा उनको देखते ही नतमस्तक हो जाता था, तो रा चाहिए, मान सम्मान चाहिए, रुतबा चाहिए, पैसे चाहिए, तो इस में से जो रुतबा वाला पोर्शन था, ये चीज था, आज भी लोग अगर बिजनेसमेन बने, अमबानी अडानी बने, तो पैसा तो बहुत कमा सकते हैं, लेकिन लोग बिजनेस नहीं करते, आरक्षन करोना रुते हैं, क्या रक्षन हटाओ, रक्षन हटाओ, वो गौर्रमेंट जोबचलाब चहांपर पैसे मिलते हैं, कितनी पैसे मिलते हैं, मतलब एक बिजनेसमेन से तो ज्यादा नहीं मिलते हैं, फिर भी वो उधर भागने की कोशी, तो उनका कारण रुतबे की होती है, रुत्वे की तरफ हम भागे, तो ये चीज वहाँ पे भी थी, तो ऐसे केस में ये जो सौंधर नंदन महाकाव्य लिखा अश्वगोश ने, उनका स्पष्ट क्लियर इंडिकेशन था कि जो व्यक्ति मतलब लोब में बन गया है, कि मैं बहुत भिक्खु तो बन जाओं, लेकि उसको दूर करने के लिए क्या-क्या उसको सटिक प्रमार सबूत दिये जा सकते हैं, उसके लिए उन्होंने ये किताब लिखा था, तो उसमें ये काफी कई हद तक चले गए हैं अंदर, इस हद तक वो पीछे आगे गए हैं, और ऐसा आगे आप देखेंगे कि इसमें एक प बुद्ध मार्ग में बुधिष्ट जो है ना नारे निंदा लिखा हुआ है, लेकिन उनको ये नहीं पता है कि ये जो है तिपिटक का गरंथ नहीं है, ये एक कवी जो है, एक कलपना महाकाव्य लिख रहा है, महाकाव्य मतलब कथा कहानी, एक कवी की सोच भर है, कि वो ऐसे दूर करें, तो नारी के प्रति उसके बारे में क्या चीज़े समझा जाती है, वो वहाँ पर प्रसंग है, पर इतना ही नहीं, यहाँ पर ये भी प्रसंग है कि कवी जो है, सिर्फ ऐसा नहीं है कि पुरुस से नारी की वो सुना रहा है, कि नारी ऐसी होती है, उसने चत करता जो आलोचक होते हैं वो अक्सर हां एक पॉर्षन को उठाएंगे नारी निंदा और वो दिखाएंगे तो दोस्तों इसलिए यह टॉपिक मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे इसका ब्रामरी करन किया गया है और काफी कुछ क्लियर होने वाला है चले अच्छा यहां पर आर कार तज देनी चाहिए यानि छोड़ देनी चाहिए जैसे सोने के कणों पर पड़ी धूली जाड़ दी जाती है और सोने का ग्राण कर लिया जाता है तो आप समझ गए होंगे कि यहां पे पूरी तरह से यह बात कही जा रही है कि यह सच्चाई नहीं है इसको आँख मुन क के मत मान देना यह कवी की कलपना है जितना अच्छा लगे उतना लीजिए जितना नहीं लगे उतना छोड़ दीजिए एक और कहावत आपने सुनी होगी जहां पहुंचे रवी वहां पहुंचे कवी रवी मतलब सूरिय मतलब सूरिय जहां जहां नहीं पहुंच बाता है व पहले ही उनकी कलपना ही हो तो इसमें ये कहते हैं कभी के सब्दों में मुक्ति धर्म की व्याक्या से परिपूर्ण या रचना सांति लाव के लिए है नकी आनंद देने के लिए पहले ही लिख देते हैं लेकिन ये सा बात है आप लोग जो आलोचक हैं जो बुद्ध्धम के जो आलोचक हैं वो कभी नहीं दिखाएंगे कि जिस किताब से वो ये सारी दिखा रहे हैं कि नारी द्वेश और ये सारी चीज़े जो दिखा रहे हैं उसके पहले कभी लिखा क्या है नोट क्या दिया है ये नहीं दिखाएंगा मैं दिखा देता हूँ आपको क्या लिखते यह लिखते हैं कि मुक्ति धर्म की व्याक्या से परिपूर्ण या रचना सांती लाव के लिए है नकी आनंद देने के लिए अन्य मनस्क सुरताओं को आक्रिष्ट करने के लिए या रचना काव्य सैली में रची गई है इसमें मुक्ति धर्म के अतरिक्त जो कुछ भी कहा गय वह केवल काव धरम के अनुसार उसे सरस बनाने के लिए है सुना आपने यह कह रहे हैं कि इस चीज को सरस बनाने के लिए सारी कलपना इसमें डाली गई है जैसे कटू औस्ती को पीने के लायक बनाने के लिए उसमें मधू मिलाया जाता है मतलब यह कहेंगे ना कि जैसे मैं कह कर दूं या मैं कुछ और बात रख दूं या कोई जो है कालप नी superiority यहां पर कह दूं तो वह आप समझे ना कि वह इसमें रहां हूं क्योंकि दवाई बड़कर वह है मधू मिला रहा हो तो आपको असानी हो ये बाते यहां पे आई है तो दोस्तो आपके लिए ये बहुत important point है ये समझना होगा कि जब ये चीज़े आप नहीं जानते हो और दूसरा कोई अचानक से दिखाता है तो मेरे पास comment आते हैं कि सर क्या वाकई में बुद्धमार्ग में ऐसा लिखा हुआ है तो दोस्तो ये पूरी कहानी है आगे देखें आगे इसके जो कवी हैं लेखा के वो ये भी कहते हैं असोगोस ये बात कहते हैं यहां पे कि संसार को प्राया कामो पभोग में लीन तथा मोच से विमुख देखकर मैंने मुक्ती को ही सरवाधिक महतपुर्ण समझते हुए इ थार्थ वस्तु का ही उपदेश्तिया है अतह उसमें से सामती दायक वस्तु को ही सावधानी प्रुवक गरहण करना चाहिए न कि मनुरजन वस्तु को गरहण करने का प्रयास करना चाहिए जैसे लोग सोने धातु के कणों पर से धूली को जाड सोने को ही गरहण करते हैं त ताकि आप लोग को ये भी क्लियर हो जाए अब देखिए जैसे ये अस्वगोस जो है पहली दूसरी सदी के बताया जाते हैं लेकिन आप देखिए ये किताब जो है जब नालंदा विश्व विद्धाले जलाया गया है उसके बाद से इसका ब्रामडी करन किया गया है से सुनिएगा इच्वांकू वंस कभी भी शाक्यमूनी बुद्ध को नहीं कहा गया है ये समराट असोक का जब आप इंस्क्रिप्शन पढ़ेंगे तो उनको शाक्यमूनी बुद्ध कहा गया है उनको साक्य कहा गया है साक्यमूनी बुद्ध और साक्य का मतलब सक नहीं होत तो वहाँ पे उन्होंने इच्वांकू वंस की चर्चा नहीं की है इच्वांकू वंस जो है भारत में दूसरी तीसरी चौथी सदी के करीब में साउथ में कोई वंस था इच्वांकू वंस उससे पहले उसकी कहीं भी चर्चा नहीं है और इन जितने भी संस्कृत के लेखाका यहां पे अब अस्वगोस ने उस समय भले ही न लिखा हो क्योंकि उस समय लिखे होते तो बुधिश्टों का समराज है था इनकी खाल की चलेते सब तो अफकोर्स यह किताब जो है नालंदा विश्वविदाले खतम होने के बाद और जब बहुत मार्ग भारत में रहा नहीं को यहां पर आपसे यह नहीं कहूंगा कि इस किताब को मैं मिलावट मानके चल रहा हूं मैं यह मानके चल रहा हूं कि ठीक है मिलावट कोई है जो गलत है जो सही है वो मैं आपके सामने रखूंगा सुईकार आपको करना है और आपको समझ में भी आएगा कि कहां पर क्या मिलावट की गई है बाद में अच्छा तो कैसे आसरम में सुभा से प्रभावित उस मुनी कोसिस से बनाकर यहीं रहने लगे यह आसरम क्योंकि स साक वन में था अतह वे साक्य कहलाएं तो देखिए आप यहां पर कर रहा है ना कि गौतम रिशी गौतम रिशी के आसरम में आए दो इच्वांकू वन्स के और वो साक्य कहला गए मतलब साक्य से पहले उनको इच्वांकू बना दी यह ब्रामडी करना है अच्छा क्योंकि वे कपिल गौतम के सिस्यत है अतह गौतम कहलाएं लेकिन समराट असो के इंस्क्रिप्शन से पता चला है कि गौतम में जो और जो स्वर आया है वो होता ही नहीं है वो पाली प्राकिर्थ में होता ही नहीं होता है और प्राकिर्थ में भी नहीं होता है समराट असो के इंस्क पूरे जिंदगी में दो ही राजकुमार हैं दोनों से कहा कि एक राजे तुम बसा लो उसके पस बहुत सारे लोग आये होंगे ना उसकी मृत्यू के उपरांत राजकुमारों ने वहां गुरू के नाम पर कपिल वस्तु नाम का एक नगर बसाया तो यह पूरा एक कहानी गढ से इच्वांग को बनवा दिया गया यह देखिए आगे देखते जाए मैं और भी बहुत कुछ आपको दिखाने वाला हूँ यह देवी देवता जो कहते रहते है ना कि देवी देवता बुद्ध जो है अवतार थे सारे चीछे इसमें मैं कवर कर लूँगा आप देखते ज रहे थे तो यहां पर आप समझ सकते हैं कि यह किताब तब लिखी गई है जब देवी देवता खूब भारत में आने जाना शुरू हो गए थे आईए आपको पता ही है मुसलिम आया है तभी से देवी देवता आना शुरू हुए है भारत में उससे पहले तो देव बहुत भ अबी तक ध्रमात्मा युद श्र्डेश्र्पषा और उन्हों ने उस स्वधिश्र नाम में जनम लेएं और ने किया तो यह आप देख रहे हैं कि उस समय जो है यह अस्वगोस जो है सर्वस्तिवादी थे और यहीं सर्वस्तिवादी उको डांट लगाई थी समराथ असुक के समय में मोगली पुत तिसने कि अब तुम लोग क्या नोटंगी बात करते रहते हो तो यह भी सर्वस्तिवादी साखा सही थे बाद में महायानी बन गए थे अस्वगोस तो यह जब अपनी यह कविता लिख रहे हैं तो इसमें देखे क्या लिखते हैं कि जो देवता है अब उनका ही लिखा है कि बाद में मिक्स किया है जो भी किया हो मैं आपको बताता हूं त तो बुध कुद चमतकार नहीं मानते थे, वो खुद ही आउतार नहीं थे, तो इस किताब का लेख कैसे ये बात लिख रहा है, कि बोधी सत्व, उन्होंने तो कभी अपने पूरे तिपीटक में नहीं कहा, कि मैं किसी बोधी सत्व का आउतार हूं, या मैं कोई देवता था, विचरन कर रहा था, यहां पर आया था मैं, ऐसा तुन्होंने नहीं कहा, तो ये कभी जो है, इनको महान दिखाने के चक्कर में, इनको देवता दिखाने के चक्कर में, पूरा भूमिका करता है, अब पहले लिख भी दिया है नोट्स में, कि देखो भाई साब, ये सब मत सो है अब, कि जनम, हाँ, सुदोधन की महरानी माया के गर्व से उस बोधी सत्व ने जनम लिया, जहां उसका कवी ने सिधार्थ नाम नहीं लिखा है, अब ये देखिए, ये ध्यान से दिखिएगा, देखिएगा दोस्तों, एक दूसरी किताब है, बुद्चरितम, उसमें सिधार्थ लिखते हैं, ये भी दिखाते हैं, उसमें कि उनकी माता जो है, उनके सपने में एक सफेद हाथी दिखा था, कमल का फूल भी दिखा था, दोनों चीज़ दिखा था, और इसी लिए आज भी जितने भी बुद्धि इसमें कि सिल्प कला है, उसमें हाथी भी दिखेगा आपको, और कमल का फूल भी दिखेगा, हमेशा कमल के फूल पर पैर रखे रहेंगे, और हाथी हमेशा सुन उठा के इनको सलामी ठोकरा होगा, ये चीज़े हमेशा देखने को मिलती है, यहाँ पे इन ही कि ये दूसरी जो महाकावेन के नाम पे बताया जा रहा है, इसमें सिधारत नामी नो ने नहीं लिखा है, अब ये देखिया कि क्या होता है, सुदोधन की छोटी रानी से नंद नामक पुत्र उत्पन हुआ, अब देखिए, उनका जो दूसरी रानी थी, उससे नंद हुआ, जबकि आम त दूनों पुत्र आपस में उसी तरह भाई थें, जैसे राम और लच्वन तथा क्रिश्न और बलराम, तो ये देखिए, इसका मतलब कि ये कहानी तब आपको बना कर परोसी गई है दोस्तों, जब भारत में राम, लच्वन और क्रिश्न बलराम का स्थित्व आ चुका था, यानि जैसा कि मैंने आपको कहा, नालंदा जब जलाया जा चुका था, बोधो की सारी किताब जलाई जा चुकी थी, उसके बाद से किसी ने लिखा है, और इसमें अपना पूरा देवी, देवता, रमायड, माभारत, राम, क्रिश्न बलराम सब चीज घुसेड लिया है, ये पूरी कहानी हुई है दोस्तों, आगे देखिए, क्योंकि इन सब का एक जैसा मामला था, मा एक, बाप एक, मा भिन, कभी दोनों पुत्रों की स्वभाव भिन्नता का वर्णन करते हुए, दोनों के नाम लेता है, और यही पहली बार यह स्वार्थ सिध्धी नाम का प्रियो विस्या सक्त रहता था, मतलब काम वासना में भरा रहता था, परन्तु बड़े राजकुमार स्वार्थ सिध्धी को यह वाशनाएं आकरसित नहीं कर सकी, अब यह देखिए कि जो महा का कवी है, कहा जा रहा है कि भाई, अस्वगोस ने ही यह किताब लिखी है, तो वार्थ सिध्धी नाम लिख रहे हैं, तो दोस्तों इससे यह पता चलता है कि किसी ने अस्वगोस के नाम पर यह गोटी हम लोगों को पिलाई है, और जिस समय यह गोटी पिलाई जा रही थी, यानि यह रमायन मा भारत वर यह सारी चीज़े इसमें घुशा घुशा के लि मिलाया है मैंने, यह उसने उस समय के लोग को सडिश्वे और आज की टेट में इसका हावाला लेकर लोग जो है आपको कहानी सुना रहे हैं कि नहीं नहीं देखो इसमें चर्चा है राम की, कृष्ण की, बलराम की, यह कहानी है पूरी दोस्तों, आगे देखिए, अब यहा जब इसी के यहां जनम ले गए, आद दो लोग जनम ले लिए, यानि कि इन्हों ने जो राम और लच्मन या कृष्ण बलराम की जो कहानी, जो टोपी है ना, इन्हों ने जो कॉपी की है अपने माभारत में, यह इसी किताब से कॉपी करके इन लोगों ने वहां पे टोप क दिये थे, अचाए इसके बाद से अब क्या होता है यहां पे कि बोधी सत्व यहां पहले से राजा के जेश्ट पूत्र के तोर पे विद्यमान होना ही इस विस्यासक्त को जनम लेने से क्यों नहीं रोक सका, अब यह भी कॉश्चन उठता है कि भाया, जैसे यह लोग कहते ह है न, कि राम भी आउतार थे, लच्मन भी आउतार था, उसी तरह से यहां दिखा दिये, कि एक ही घर में, जैसे बलराम और क्रिश्चन जनम लिये थे, वैसे यहां पे यह कहानी है, इसका ही उन लोगों ने कॉपी किया है, डोपा है, तो यहां पे सवाल यह है कि दोनों ज पिलित कैसे हो जाएगा, यह सवाल यहां पे खड़ा होता है दोस्तों, असवाल खड़ा किया गया है यहां पे, कि भाईया कैसे बोधी सत्व था कि एक जनम लिया जेश्ट पूत्र में, आदूसरा का मुगसना में लिपते हैं, कौन सा देवता था और बोधी सत्व था, त तो यह सारी चीजे जो है यहां पे धेरो सारी कुश्चन आती जाएंगी और इस तरह से, आगे अब आपने देखा होगा, यह भी बताया जाता है, कि बुध का जितना ब्रामणी करन किया गया है दोस्तों, जैसे यह बताएंगे कि बुध जो है, पचीस साल के हो गये थे, तब जो है वो सहर में एक बार पहली बार गएं तो उन्होंने बुढ़े को दुखा, रोगी को देखा, मृत को देखा, और तब उनका जो है बड़ा दया गई, इन्ही सब किताबों से मिलेगा आपको, यह सारी संस्कृत की किताब हैं दोस्तों, यह सबसे पॉइंट आपक पोर्षन दिखाती है, कहेगा कि बढ़े कौन सा दुनिया में ऐसा कोई व्यक्ति हुआ है, जो पचीस साल का हो जाए, उसको पता ही ने चले कि लोग मर भी जाते हैं, लोग बिमार भी पड़ते हैं, और वो खुद ही जिंदगी में कई बार बिमार पड़ा होगा, बुद् सिद्धी ने संसार को अज्यानी समझा, उसके हिरदय में दुख्यों के प्रतिदया उद्पन हो गई, उसने जनव और मरण को समूल मिटा देना चाहा, और उसका मन विश्यों में नहीं रमा, तो ये स्वार्त सिद्धी मानो था, देवता नहीं था, तभी तो उसे सिद्धी जो को देखकर न तो दुख्यी होनी की जवरत थी, न उन्हें देखने के कारण विश्यों में विरत रहने का आवकास था, तो ये कोश्चन खड़ा किया गया है, कि इसी किताब में खड़ा किया है, भाया एक तरफ तुम बता रहे हो कि देवता का आवतार लिया, दूसरी तरफ तुम गाना गा रहे हो कि दुख को देखकर दुख्यी भी हो गया, तो लेखक जो है, इसकी खाल भी खीच रहे हैं, आगे देखिए, इन दृस्यों को देखने के कारण मन में छोब पैदा हुआ और उनसे मुक्त होने के लिए उन्होंने वन में जाने का त्याग दिया, जिसमें अनेक रुपसिया सोई हुई थी, अब ये एक सबसे खास बात आप देखिए इस किताब की, कि वो उस महल को रात्री में त्याग देता है, जिसमें बहुत सारी रुपसिया, बहुत सारी लड़किया, औरते सोई हुई थी, उस महल में वो था, और उ सरोर को त्याग कर देते हैं तो यह जितनी भी बाते आती है यह कवी है उसकी कलपना से यह सारी बाते आई हैं दुस्तों ऐसा नहीं है कि ऐसा चीज हुआ होगा लिखाक भी इस बात को बोल रहा है जो मूल लेखक जो आस्वा गोस को हमाने वह भी यह बात कर रहा है तो आगे आप देखेंगे कि इसमें एक और बात आती है कि सबसे पहले कॉंडिनिय को अपना सिस्य बनाया फिर वो अपने नगर कफिल वस्तू पहुंचे उसमें ये बात आ रहे है वहां उसने देखने के लिए राजा मंत्रिकर प्रजारन अधिसब आये यहां कवी कहता है कि उन लोगों को प्रभावित करने के लिए बुध ने बहुत सी रिद्धियां और सिध्या दिखाई और दोस्तों रिद्धी और सिध्धी आप जानते हैं क कहानी है दोस्तों ये किताब तब लिखी गई है जब अल्रेडी गनेश नाम का जो है ये सारी चीजें प्रकट हो चुका होगा और ये पूरा ब्रामणी करन करके चीजे लिखा गया हर ब्रामण की हर टर्म को इसमें घुसाया गया इस किताब में और इस तरह से संस्कृत मे पाली की जो किताबे होती है उसको संस्कृत में इस तरह से ब्रामणी करन किया जाता है इस तरह से ब्रामणवाद आया है यह सूचिए इनके पास तब अपनी कोई किताब नहीं थे यह बुद्ध की किताबों का बुद्धिष्टों की किताबों का ही ब्रामणी करन कर रहे थे ब्रामडी करन कियें, ब्रामडी करन करकरके इतना खतम करती है, फिर देखा कि यार इतना खराब करती है, अब तो इसमें कुछ बचा ही नहीं, चलो हटाओ, अब कुछ अपना भी लिख लेते हैं, तब पुरान भी नहीं अपना लिखना शुरू कर दिया, इन्होंने अपना अभासे बनाना शुरू किया, अपना बेद भी लिख लिया इन्होंने, तेराउई, चोदाउई सदी में, तो ये इनकी पूरी कहानी इधर से शुरू हुई, तो ये बोल रहा है कभी इसमें, कि या कपिल वस्तु पहुंचे और लोगों को, कभी वह आकास में उड़ गए, य ये देखिए, ये बोलते हैं सब ना, कि आकास में उड़ गए, ये यहीं से आया है, दोस्तो, जहां पर बुद्ध मार गए मैं कहीं चमतकार नहीं है दोस्तो, और जिन किताबों में ये बात लिखी है, कि बुद्ध में रिद्धी-ईसिद्धी बुद्ध दिखाते थें, वो आकास में उड़ गए, कभी जो है जमीन पर चलने लगे, कभी आकास में ऐसे चलने लगे, जैसे धर्ती पर चलते हों, कभी बरसा के रूप में बरस पड़े, कभी सुर्योदे की तरह चमकने लगे, तो दोस्तों ये एक कभी की कलपना है जो बोल रहा है, कि इसमें अध्यम से बुध का ब्रामणी करन किया गया है, कभी ने उस समय सही भी लिखा होगा, बाद में जिसने इस चीज को संस्कृत में लिखा है, उसने पूरा ब्रामणी करन करके आपको परोस दिया है, और इस तरह से आज आज इनके बाप दादे उस समय भी मेनत कर रहे थे, स और हमारे पुर्खे उस समय भी सताये गए आज भी सता रहे आँख अब भी नहीं खुल रही है अब आगे देखिए फिर उसने कठीन तपका मारगा पनाया परंतु यह मारग भी ठीक नहीं ऐसा सूच कर उसने उस कठोर तपको छोड़ दिया फिर वह जिग्यासु परमतत्व कि निश्चित विधी को जानने के लिए एक पीपल के वरिच के नीचे जाकर बैठ गया और चिंतन में मगन हो गया इस तरह बुद्ध बनकर वह वराणसी नगरी पहुंचे ताकि जो अमरित उन्होंने प्राप्त किया है उसे दूसरों में बांट दें जिससे उनका भी कल् तो यह दोस्तों आपने देखा कि इन्होंने बोल दिया कि उन्होंने बहुत सारे कठिंता पूप किये हैं उसके बाद से जो है पेंड के नीचे बैठ गये अरे भाईया जब वो देवता का अतार्त है तब पेंड के नीचे बैठने का जुरतिया इसे ही मिल जाता न और उस उसके बाद से बनारसी पहुंचे देखिए यह वो जगह जो है बनारसी नोंने बता दिया कि बनारसी पहुंचे फिर उसके बाद रिसी ने जगहित के लिए धमचक की अस्थापना की यह देखिए यहां पर आ गया यह धमचक वाली जो बात आती है बोल रहा है कि बनारसम जा आपको कहा गया है कि वो जो धमचक की जो तीलिया होती है, यानि जो आरे होते हैं, वो उसके विनय और नियम के आरे हैं, उसका जो घेरा है, जो गोलाई जो घेरा गया है, वो धीरज है, ज्यान है, समाधी है, तथा विनय और नियम उसके आरे हैं, जो तीलिया होती है, वो है यह दुख है यह इसकी प्रेरक सक्ति है यह सान्ति है तथा यह उपाए है परमसत्य के यह चार बीभाग है इन आर्य सत्यों का संकेत है जिसकी व्रिष्थित चर्चा 16 में सर्ग में होगी यह आगे उसमें 16 सर्ग में इसके बारे में और डिटेल में चर्चा है दोस्तों यही कारण था कि इन सब किताबों को देखने के बाद से इनकी सच्चाई जानने के बाद से जो बाबा साहब थे उन्होंने कोश्चन भी खड़े किये थे दिक्कु पर भी कोश्चन खड़े किये चार आरिये सत्यों पर भी कोश्चन खड़े किये बोले कि यह तो इनकी सारी चीज़े देखकर ऐसा लगता है कि बाद में इन लोगोंने मिला दिया है जब बुद्धमार की जो ओरिजिनल सिक्छाएं हैं उसकी जगा पर जहां पर ब्रामडों को देवी देवता आ रहे हैं इसका मतलब कि यह सारी चीज़े ब्रामडों ने बाद में खुद मिक्स की है मिला ही है तो बाबा साब ने भी बहुत सारे कोश्चन खड़े कि आगे देखें अच्छा यहां पर एक चीज और मिसमैच हो रही है जब सेवेंथ सौंग का नोट्स आप देखेंगे तो वहां पर वो इस बात पर वो यह कहते हैं कि बुद्ध ने पांच अपने उनके जो पांच लोग थें उनको पहली बार सिक्छा दी थी पांच वो लोग कौन थें दो उनके मौतूल थें आतीन उनके घर के ही मतलब जो सेवा करहे होंगे वो लोग थें जो इनके साथी वगएरा भी थें वो पांच लोग थें तो उनको दिया कुछ इनकी जवाब किताबे पढ़ेंगे जो संस्कृत में जिन लोगों ने बताया है ये कहानी वो क्या बताएंगे कि ने पांच ब्रामडों को सिक्छा दिये थें असा दुर्भागे तो नहीं कहाना चाहिए ये बहुत दुखद बात है कि हमारे यहां जो लोग हैं वो पता ही नहीं है कि उनका दुस्मन ब्रामडवाद है या बुद्धिजम है वो बुद्ध को टर्केट करते हैं कि वो ब्रामड थें ब्रामडों के सिक्छा दिये थें यह कहानी चल रही है तो दोस्तों यह समझना होगा क्योंकि यह लोग न सही से कोई किताब भी न पढ़े हैं और उनको परोसने वाला वही है आपस में बाटने का जो काम होता है कि फालतू किताब लिखो और परोस तो यह देखें यहां पर यही चीज हो रहा है यह इस किताब का ब्रामडी करन क्या गया देखें इसमें क्या लिखता है सबसे पहले कॉंड़े को अपना सिस्से बन बनाया था हैंसोंग ने अपने नोर्स में साफ साफ लिखा है कि उनकोंने कंड़ेव को नहीं बनाया च्छोड दिया पांच जो बनाये थे वह उनंके अ कि इन लोगों को प्रभाविद करने के लिए बुद्ध ने अच्छा ये तो मैंने दिखाई दिया कि बहुत रिद्धी सिद्धी की जो बात की है इसा पकवास चीज़ें है किस तरह से इनका ब्रामधी करन किया गया है आगे बढ़ते है अच्छा कभी की कलपना अब कभी ने क्या इसमें कलपना की है देखिए ये सारी बाते कभी की कलपना है न की बुद्धेजम की ये समझे दोस्तों ये पूरी बात जो है कभी की कलपना है इसमें बुद्धेजम का कोई भी रोल नहीं है इस तरह के चमतकारिक वर्णन हिंदू देवी देवताओं के भी मिलते हैं इससे ये भी पता चलता है कि ये किताब तभी लिखी कई है जब हिंदू, देवी, देवता या ब्राम्डो ने ही सारा चीज ब्राम्डी करन किया है लगता है कभी ने बुद्ध को उनके मुकावले का सीध करने के लिए ये सारा आडंबर किया हुआ है हाँ किये होंगे सब यह पिछले मुगल सासन काल अंग्रेजों के समय में यह तो हिया है ना कि बुध्यमार की सारी किताब इनका अपना कोई हीन है तो यह सारी चीजे यहां पर देखनों को मिलती है कि कैसे कवी जो है ना इस तरह की चीजे जो है बुद के नाम पर परोस्ता है बहुत साहित्य में ऐसे जितने भी वढ़नन है उनका बुद और बुद धं से कोई सीधा संबंध है न कोई सीधा शंबंध है और नहीं पना है दूसरों के गुर्वों देवी देवताव आधी से हमारा गुरु कहीं पीछे ना रह जाए कहीं उनके सामने छोटा ना प्रतीत हो यह सर्धातेरीक है मध्यम मार्ग नहीं यह वही अतिवाद है जिससे बचने के लिए बुद्ध बार-बार सावधान करते हैं देखें रहा होगा जिसने कहा होगा कि चलो मैं बुद्ध का भी इसी तरह से ब्रामड़ी करन कर देता हूं मैं भी दिखा देता हूं उनके पास भी रिद्धी सिद्धी थी जैसे आजकल यह लोग करते हैं चमतकारती खाना कवीर को भी चमतकारिक बनाती है रैधास जी को भी चमतक जैसे उनके जिवनिकार उनके साथ कई बार जोड़ते हैं। उससे तो बुधत्व ही वह जाता है। इसी तरह बुध धम के किसी भी सिधान से ये न जूड़ते हैं और नहीं सिध्ध होते हैं। इनके जूठे होने का एक अकाट्य प्रमाड स्वयम आगे के स्लोक हैं। कवी कहता है कि इन रिद्धियों सिध्यों को दिखाकर बुध ने राजा को धरम गरहन के योग ये तथा प्रजा को अपनी और सरधावनत देहकर उन्हें धरम और विने का उपदेश दिया। तो यहा सामे के उनका सिस्य बन सकता था तब उन लोगों के लिए बुध का ग्यान वव्यक्ति क्या प्रयाप्त न था। दूसरे क्या वह कठित ड्रामा भी नंद को विश्यों से विरक्त कर पाया। तो यह पूरी जो किताब महाकवी ने जो लिखी है ना उसका उद्देश था नं चलते रहती है फिर जो है अच्छा ध्यान रहे बाबा साहब डाक्टर अंबेदकर ने प्राप्राकृतिक को मानने को सदधम नहीं माना है बलकिल उसे अधम कहा है फिर भी उनके करंद में जहां तहां कुछ प्राप्राकृतिक तत्वों के होने की कई साथी सिखायत करते र उपर नेचुरल से उपर पराकिरति कि यह कुछ भी बावा साहब नमानते थे नमाने उन्हों ने जो किताब लिखा है उन ताबू में फिर भी जबरजस्ती लोग घुसा देते हैं कि वैबा साहब नहीं मानते थे भाई साहब तो यह चीज पॉइंट आपको नोट करने की जुरूरत है अचा अब मैं आपको नोट वहाँ पे ले आता हूँ कि होता क्या है कवी अतिस्योक्ति सौंदर नंद में कवी जहां यथार से पलायन करता है और अपनी कलपना के घोड़े अनरगल छोड़ता है वहाँ वहाँ उसकी भावना समझने की जरूरत है नकि उसके सब्दार्तों के पीछे अपने घोड़े सरपड डौराने की ये बात आपको ध्यान रखना होगा दोस्तों यही खास बात है बुद्ध धम में बाकी धम जो है इस्वर की किताबें बता देते हैं जैसे रमायड हो गया माभारत हो गया वेद हो गया यह सब सीधे इस्वर की बाणी हो जाती ह कोई इस्वर जो है बैठके लिखवा रहा होता है लिख रहा होता है उसका पात्र होता है लेकिन यहां पर नहीं है बुद्ध में साफ साफ कहा गया है कि कोई लिखी हुई बात भी परोष देना कि बुद्ध ने कहा है मत मानना वही अगर तरक दिमाग के तरक पर अगर फि बंचाता है जिसे परिपिछ विक्रित हो जाता है ठीक वैसे ही जएसे नीम चढ़ा करेला आधा पकाना रहकर नीम के पीड़ पर चढ़ी बेल से पैदा हुआ करेला बन जाता है अकल वडेडेंच sound वैस वैस से भैस बन जाता है तो यह वही कह रहा है कि यह अनरगल चीज़ें जो कभी की कलपना है वो अगर कोई दिखा कर आपको कर रहा है तो वो मनने की जुरुत नहीं है अच्छा इसमें जो है उनके उपदेश के फल्सुरुप समाने जन्भी स्पतित युग में दस प्रकार के सुकर्मों का आच्रन करने लगे इन दस कर्मों का स्लोक 30 में कभी ने वर्णन किया है हिंसा ना करना ये सुन लिजिए जो बुद्ध मार्ग पूछते हैं कि मतलब जूठ न बोलना पाच्फा है चुगल-खोरी न करना नॉट छट्था है कटोड़ वाअड़ी का पर्योग न करना सात्वा है बक्वाध न करना आठ्वा है लोभ्रन करना नौँग है द्रोह न करना और दस्वा है सम्यक द्रिश्टी अपनाना यह दस है भिक्वो के लिए शुरू के जो पांच है वो समान्य जन के लिए है ठीक है ना समान्य जन जो है उसके लिए पांच कहे गया है यह एक्च्छल इनका उपदेश है आचा यहां यह ध्यान देने योग्य है कि सौंदरेनन के वर्णन में आठ सुकर्मों का ही उल्लेक उपलब्द होता है ऐसा लगता है कि एक सलोक कहीं खो गया है डाक्टर जौंस्टन के अनुसार 33 और 34 के बीच का सलोक लुप्त है उसमें दो सुकर्मों का वर्णन आया होगा तो यह जो सौंदरेननन भी प्रवाइट कराई गई है ना उसमें से एक सलोक गयाब है ऐसा बताया जा रहा है क्योंकि उसमें सिर्फ आठ सुकर्में ही एवलेबल है नहीं है हर युग का व्यक्ति अपने समकालिन हलात से हमेशा असंतुष्ट रहा है उसने अपने चारो नैतिक पतन को मंडराता दिखा है इसलिए कभी ने अपने युग को पतित युग कहा है पुराणों के लेखक तथा दूसरे प्रामणबादी लेखक अपने युग को कली लिखी गई है मुस्लिम सासनिय उसके बाद ही लिखी गई है अस्वगोस की ही चीजों को उठाकर ब्रामणी करन करके लिखी चले अब इसके बासे सर्गफोर आता है सर्गफोर में क्या दिखाया जाएगा कि बुद्ध जो है ना वह आते हैं यहां पर अपने कपिल देखते हैं तो देखते हैं कि सब अपना काम कर रहे हैं फिर वहां से जटके से बाहर निकल आते हैं तो जटके से बाहर निकल आते हैं तो ऊपर खिड़की पर खड़ाओ के राजा देख रहा होता है देखता है कि हैं बुद्ध बाहर निकल गए अब उसके भागता हो जात करता है कि अरहे हमारे भाइसाब आये हुए हैं हम उनसे मिलने हुआ लोग देखिये आगे पीछ़े इतनी हैं कैसे इनसे मिले हम तो फिर क्या करता है कि कि किसी तरह ही 마음-18 कि जब उनके गरहन कर देते हैं, तो ये जाने से पहले न, इसकी बीवि थी, सौndra, उससे बात करता है. तो जाओं कि नहीं जाओं, तो उसकी बीवि जो रहती है न, सौndra वो ये कहती है, कि नहीं, जाओ, भई, आपके बड़े भाई आहीं, बुध हैं, और वो संत महात्मा हैं, जाना चा लेता है प्रोजय अगरहन कर लेता है तो उसके मन में ये भावराता है कि यहारो कुट घर पर चुर्ठ कर आई हूं दिखे अलग ऐसे मैं आपर आप पढ़ेंगे ना इनका बुध चरीतम पढ़ेंगे तो वहाँ की जगा देवदद दिखाएंगे कि इनका चेरा भाई है जो भी है और वो इनसे हमेशा सतुर्ता रखता था यहां पर यह दिखाते हैं कि नंद है और इसके अंदर काम वासना चल रही है उस काम वासना को दूर करने की प्रक्रिया है पूरी यह किताब यह चीज़ आती है तो अब यह चीज़ चलती है यहां पर मैं दिखाता हूँ आगे कि क्या क्या चीज़ है इसमें कहा गया है बहुत सारी बाते आई है और बुद्ध को पूरी तरह से चमतकारी यहां पर दिखाने का परयास किया गया है यह देखिए यहां पर यहां पर यह बात आती है नंद अपनी प्रिय पतनी के साथ संसारिक सुको भयोग में आकंठ मगन था और बुद्ध उसे इस सबसे निकालकर निर्वाण के पत्थ का पठिक बनाना चाहते थे तो यह सारी बाते आती हैं फिर यहां से बीना भिक्षा के वो बाहर निकल आते हैं फिर यह कहती है जब तक यह अंग राग सूख न जाए उससे पहले आप जल्दी ही लोटाएं यह बात कहती है उसके बाद से अपना कपड़ा निकालके समाने कपड़ा पहिनके वो जाता है इसके बाद से यहां पर जैसे तैसे अपने को घसिटता हुआ नंद आगे पढ़ने लगा परंतु तब तक गुरु मतलब बुद्ध काफी आगे निकल गए थे तो तब तक क्योंकि तब सुन्दरी द्वारा निर्धारित समय सीमा के वीच वापस पहुंचना संभव नहीं होगा यह सोचकर नंद ने लंबे लंबे डगवरने शुरू किये फिर वो जाकर मिलता है बुद्ध को कहते हैं अच्छा अब मैं आप लोग को दिखाता हूं य इसकी बीबी रहती है नंद की इसको यह खावर मिलती है कि भाई वो तो प्रवज्यागरहन कर लियां तो जब वो पता चलता है कि वो प्रवज्यागरहन कर लिया तो अब यह रो रही है उनकी पतमी और कवी जुवह सर्ग vector six में इसका वड़ने किया है तो यहाँ पे वो पुरुस का वो करती है निंदा करती है जो आपको दिखाया जाता है ना कि इसमें इनकी किताब में लिखा हुआ है कि इस्तरी निंदा यहाँ पे पुरुस निंदा दिखाया गया है पहले दूस्तों यह समझने की जुरुत है यहाँ पे सुन्दरी को सक है कि उसका पती किसी अन्य इस्तरी को देखकर जो उसके रूप और गूरों की द्रिश्टी से बढ़कर है उसी के चक्र में पड़ गया है इसलिए घर वापस नहीं आया ये उसकी बीबी सुच रही है कि भई मैंने जो टाइम डुरेशन दिया था उसमें ये आया ही नहीं अब क्या होता है कि इसलिए वा पूरसों की बेवफाई की बाते करते हुए कहती है कि जो इस्तरिया इस तरह अथार्थ मेरी तरह दुख झेलना नहीं चाहती उन्हें पूरसों पर विश्वास नहीं करना चाहिए ये बात भी लिखी है दोस्तों तो जो लोग ये कहते हैं न इस्तरिय निंदा लिखी है वो लोग उनको ये बात भी दिखानी चाहिए कि कभी यहाँ पे दोनों का पच दिखाया है इस्त्री का पच अब पूरूस का पच दिखाया है अग कभी जो है बुद्ध को चमतकारिक दिखा रहा है तो इसलिए इससे ये भी पता चलता है कि ये प्रोपर बुद्धिष्ट का काम नहीं है ये किताब लेकन ब्रामड का काम है किसी ब्रामड ने बाद में ब्रामडी करन किया है ये पूरा किलियर इंडिकेशन है अब ये देखे तभी एक औरत आंसु बहाती हुई उस महल की सिर्णी पार करके आकर बोली कि वे तो तुम्हारे सांथ ही रहना चाहते हैं परंतु उनके बड़े भाई मान्य तथागत ने उन्हें रोते रहने के बावजुत प्रवजित कर दिया है अब भड़का रही है कि वो तुम्हारे सांथ रहना चाहते हैं लेकिन उनका बड़ा भाई जो है उजवरदस्ति उनको संत बना दिया उनको वो बना दिया प्रवज्जय ग्रहन करा दिया क्या करें या सुनते ही वह थर-थर कापने लगी और जोर से रोने लगी। सुनकर वहां की औरतों में से एक मान्य व्योविर्धा उसके आंसु पोंच कर बोली। उन्होंने साध्वी नारी के वरत को कामोपाशना की तरह तथा घर को तपोवन की तरह समझा है। तो ये सारी भी बाते आती हैं कि कैसे उनकी जो बीवी थी नंद की सोंदर उसकी कवी चर्चा कर रहा है कि उसको कैसे जो है समझाया गया, बुझाया गया कि क्या चीज़े हैं केवल पती के साथ रहना ही ये तुम्हारा वो नहीं है इस तरह की वो अपनी बाते कह रहा है यहां पे अच्छा उधर नंद प्रवजित होकर भी पतने के याद करके रोता रहता है अब देखें मूल मुद्दा आ रहा है जो यहां पे अस्वगोस का जो सौंदर नंद जो कित है यहां पे लालच में यह हम बनेंगे मौंग लेकिन उसके कामवासना उससे नहीं जा पा रही है तो उसको अब क्या किया कहा जा सकता है तो वो पूरा जो है नंद के नाम पर यहां तक ले आते भूमी का अब आगे यहां से कहानी सुरू होगी एक्चुल कहानी कि वो कैसे उसके मिथक को तोड़ते हैं, कैसे क्या कहते हैं, वो सर्ग साथ में मिलेगा, सर्ग आठ में मिलेगा अब नंद जो है पहाड की चोटी पर आसन बांद कर बैठे एक द्यानमगन बौध भिखु को देखता है और उसके बारे में टिपनी करते हुए काता है, निश्चे ही इसका मन मेरी तरह किसी में आसकत नहीं है, वह सांत है और समस्त भोगों से त्रिप्त हुआ बैठा है, उसे न कोईलो की कुजन की चिंता है, न वसंत की सोभा की मैं समझता हूँ प्रिया इसके चित को आक्रिष्ट नहीं कर रही है, अता वक्कह उठता है, इस्थिर निश्चे वाले कौतुहल वविश्मे से रहित, सांत चित वाले अंतर मुखी मनोवरित वाले, उत्सुकता रहित, एवं टहलने वाले उस भिख्छु को नमस्कार है अब यहां पर नंद यह सोच रहा है कि मैं तो कामवाशना है और यह दो को विख्छु को यह तो बड़ा असानी से रह रहा है, इसको तो किसी चिछ की चिंदा ही नहीं है, इसको तो कोई प्रियफ ही नहीं है, तो यह सारी बाते आती हैं यहां पर, अब वो जो विख्छु होता है वो इसको समझाता है जाता है ना उसके पास वो समझाता है तो इसमें अब जो कहानी पताए जाएगी यहां पे दोस्तों वो पूरा का पूरा आपका कहानी आएगा पूराणी कहानी जो आप सुनते हो ना कि मचली मचली से कौन लड़की पैदा हो गई वो पैदा हो ग से वसी भूत हिरणयता ने स्वाहा और इंद्र ने अहल्या का सेवन किया सेवन मतलब आप समझ रहा है मैं थून किया अब सोचिए यह सारी कहानी या बौध मारग में तो है नहीं इसमें कहां से आ गई यह सोचिए आप कैसे यह उदारण दे रहा है यानि कि यह पूरी कहानी ही लिखी गई है ब्रामडों ने लिखी है जब अपना पुरान लिख रहा है थे तभी बौधो की भी गरंत उठाके और उसमें अपना पुरान थोप रहे थे यह मुस्लिम सासन कलो रंगरे जोके समय कालकन लिखी यह किताब है अब देखिए क्या आता है इसमें सर्यंडू नामक घोडी में अनुरक्त होकर सूरिय ने घोड़ा बनकर उससे संगम किया अब बताइए कि बुद्ध मारग में तो सूरिय को देवता माना नहीं जाता है लेकिन लिख रहा है कि सूरिय जो है घोड़ा बनकर सर्यंडू से आईए सब पुराणों में आती है घ होता है ब्रामडों के उसकी चर्चा इसमें आ गई है यह देखिए क्या लिख रहा है और जब सूरिय घोड़ा बनके असर्यंडू नामक घोडी से फैक्स करता है तो दो बच्चे पैदा होते हैं अब वो दो बच्चे क्यों हैं दो अस्वनी कुमार है यह वस्वनी कुमार के पुतरत है नकूल और सहदेव तो उनका जनम कैसे हुआ यह देखिए यहां पे गोड़ा बनके आया सूरिय इससे जो है अस्वनी कुमार का जनम हो गया यह पूरा यहां पे एक विक्खु बता रहा है किसको बता रहा है तो नंद को बता रहा है यह कभी बता रहा है कभी कि यह कलपना है तो कभी ने जब कलपना ये की है इसका मतलब कि कभी ये जो है न मुसलिम सासन खले अंग्रेजों के समय काल खंड में ये सारी चीज़े लिखी गए ये बार बार इसलिए फोर्स दे रहा हूं दोस्तों ये समझने की जरूरत है ये बहुत गरंतों में ये सब प्रहमडवाद आया है, और यहीं से बौध गरंतों को बरबाद किया गया है, चले, इस्तरी के कारण वैवस्वत और अगनी देव का वर्सों तक यूध चलता रहा, देख लिजे, अब इस्तरी का पाट पढ़ाया जा रहा है, वो बता रहा है, इस्तरी के कारण ही वैवस्व कौन है रमायड का है ना रमायड में राम का दसरत का इन सब का गुरू है न उप क्या कर रहा है ये देखिए काम वासना के कारण चंडाल कन्या देख लिजिए चंडाल कन्या अचमाला के सांद संभोग कर लिया ये लिजिए और रिसी है तब भी जिससे कंपिंजलांद नामक का पुत्र पैदा हो गया देख लिजे परासर रिसी ने मचली के गर्ब से पैदा होने वाली काली नामक इस्त्री देखिए यहां काली नाम है अमा भारत में इसका मतस्य गंधा किये हैं सब काली नामक इस्त्री जिसका दूसरा नाम मतस्य गंधा है का सेवन किया सेवन किया मत उस वेदव्यास ने कासी में वैस्या का सेवन किया अब ये देख लीजिए वेदव्यास की बात आ रही है कि वेदव्यास जो है इकासी में जाकर जो वैस्या होती थी उनके सांथ फैक्स करता था और उसके बाद से क्या किया उसने नुपूर वाले पैरों के प्रहार सहें ब् ब्रम्भा जो है वो तो अपनी पुत्री उसकी जो थी उसके साथ उसने फैक्स किया ही था उसका जो पूत्र अंगिरा था अच्छा ब्रम्भा के पूत्र अंगिरा ने काम वह से सरस्वती का अब अंगिरा भी सरस्वती का सेवन कर लिया यह लीजिए भाई बहन का यह हो गया बाप बेटी का और भाई बेन का हो गया क्या क्या पुराणों में क्या क्या बाते लिखी हैं दोस्तों देख लीजिए और सारस्वत नामक पूत्र को पैदा किया राजा दिलिप के यग में देखे यग की बात आ गई ना बुद्धमारग में यग होता नहीं है तो यानि कि ये पूरी की पूरी कहानी ही मैं बार बार क्यों बोलता हूँ कि जो भी लोग आपको जब भी दिखाएं बुद्धमारग में जो किताब है उध्यान से पढ़ा कीजिए पूरा का पूरा बरामडों ने ही अपनी बाते लिखी है इसमें तो राजा दिलिब के ये असंस्कृत की किताब है राजा दिलिब के यग में पूरताही करता हुआ कस्यप सुंदर इस्त्री को देखकर इतना कामातूर हुआ कि उसका विर्य चूने लगा अब बताईए इस्त्री को देखकर उसका विर्य चूने लगा ये सब पूराणों में लिखा है कि ब्रम्भा जो है परवती का पैर देख लिए तो उसका विर्य चूने लगा था और उसने उसी सुरूवे से उसमें घी भरकर यग आहूती में डालता था लिजिये भाई साब विर्य चू रहा है और उसको जो है डालके आहूती में डाल रहा है ये इनकी कहानी है ऐसा प्रतीत होता है दोस्तों जैसे कोई ब्रामड जो था ना जब ये बन रहते हैं ये ये तो क्या हुआ होगा कि वो बुद्ध का प्रामड़ी करन कर रहे होंगे और जो बुद्ध वाले होंगे ना जो बुद्ध में का कुछ बचे होंगे वो कहांगे कि रुको मैं तुम्हारे पूरी कहानी इसमें डाल के तुम्हारा मैं खाल खीचता हो ये चल रहा होगा ऐसा क उसको उठा के आगे में डाल रहा है भर भर के अगनी में डाल दिया जिससे असित का जनम हो गया अब यह देखिए असित मुनी का जनम बता दिये सब कि असित मुनी का जनम कैसे हो गया विरिय कोई आगे में डाल दिया उससे जरम हो गया और सुने इसी प्रकार अंगद तपस पूरी कर लेने के बाद भी यमुना के पास जा पहुंचा और उसने रथितर नामक पुत्र पैदा कर दिया रिसी स्रिंग मुनी दसरत की पुत्री सांता को देखकर धैर ये खो बैठा ये लिजिए और उसने उसे अपनी पत्री बना लिया ये तो बड़ा गजब इन लोग का निंजा टेकनिक था किसी को देख को देख लो धैर ये खो जाए तो तुम्हारी बीबी ही बन जाएगी सीदे सीदे आच्छा ये लिजिए राज्य छोड़कर तपस्या के लिए वन में आया हुआ विश्वामित्र धृताची नामक वैस्या के साथ दस वरसों तक विश्यो स्थूल मतलब मोटा होता है स्थूल सीरा रंभा को देखकर मुर्चित होता रहा बताए स्थूल सीरा रंभा को देखकर मुर्चित हो जाता था और उसके साथ धृताची के साथ 10 साल तक फैक्स करते रहा प्रियतमा प्रमदवरा के कारान रूरू सरपो को मारने में लगा र प्रद्मवरा कोई थी उसके कारण जो है सापो को मार रहा था ये और तप से हाथ धो बैठा चंद्र का नाती एवं बुद्ध का पुत्र एड उर्वसी का चिंतन करते करते उनमत हो गया सांतनु की मृत्यू के बाद उसकी पतनी काली देखिए सांतनु जो था ना उसकी पतनी का नाम काली था माभारत में मतस्य गंधा कहेंगे बार बार इसमें काली कह रहा है मतस्य गंधा सत्यवती का अपहरन करता हुआ जन मेजय भिस्म के हाथों में युद में मर तो गया परंतु काम वासना को नहीं छोड़ सका और पांडू को पता था कि इस्तरी से संगम करने पर मृस्तिव निश्चित है तो वह भी मादरी से सहवास करने लगा अमर गया पर काम वासना को न छोड़ सका यह देखिए यह जो पूरी कहानी इसमें यह लिख दिया कि भई पंडू को पता था कि अगर वो सिक्स करेगा अपनी बीबी के साथ मर जाएगा स्राप मिला था उसको तो वह क्या कर रहा है कि मादरी के साथ सिक्स कर रहा है करते-करते मर गया उसी म को मिल रही है यह बता रहा है उसको तो आप यह देख रहे हैं यह सारी पौराणी कहानिया है दोस्तों यह पिछले 300-400-500 साल से पहले नहीं पाई गई है और यह संदर्य नंदन को संस्क्रीत में जब इन लोगों ने लिखकर परोसा है अंग्रेजों के समय में तब यह सारी से भरष्ट सदाचार से विमुक काम के किंकरो सचरित से च्यूत और मैदान से भागे रिसियों मुनियों दिवर्सियों आदी के किस्से याद करके नंद कहता है कि जब इनका यह हाल था तो मेरा इस तरह विहवल होना उचित ही है अतह मैं मैं भी घर लोटूंगा जिन मेरे जैसे लोगों का चित अनेत्र हो जिनकी इंद्रिया चंचल हो तथा धम के पत से जो च्यूत हो उनके लिए विच्छू का वेश धारन करना उचित नहीं है तो यह नंद जो है इसकी बड़ी चिंता हो गई है कि यार ऐसी ऐसी कहानिया है पताओ न अब मेरा तो मैं बरदास नहीं कर पाऊंगा रह नहीं पाऊंगा मैं जाना पड़ेगा बीवी के पास ऐसे यह बोल रहा है हाथ में भिच्छा पात्र लेकर सिर मुडाकर मान त्याकर और कसाय वस्त्र पहनकर भी जो उद्धिगनी है अशान्त है जिसे धैर्य नहीं सांती नहीं वह तो दीपक न होकर उसका चित्र है अथार्त वास्त्र विक्छू नहीं है जैसे दीपक के चित्र से प्रकास नहीं हो सकता उसी तरह ऐसा विक्छू बेकार है जो घर से निकल गया है परन्तु जिसका काम राग नहीं निकला जो कसाय वस्त्र धारन करता है परन्तु खुद निसकाय चितमल से रहित नहीं है ये बाते आ रही है कि भया तुम्हारे अंदर अगर इस तरह की काम भावना है तो तुम न घर के हो न घाट के हो ये बाते यहां पे आ रही है अब वन से घर तो इसके बाद नंद उन लोगों के उदहाणों को याद करता है जो तपवन से फिर घरों में भाग गये हैं जो भिक्चु बनकर फिर ग्रियस्ति बन गये हैं वह कहता है पुत्रसहित, सालवराज, अंब्रिस, अंधराज, संकृति, अतिदेव इन सबने वलकल वस्तर छोड़कर फिर भी रिसमी वस्तर धारण किये थें और जटवाये कटवाकर सीर पर मुकुट सजाये थें इन्हें याद करके वह अपने मन से उस तनाव को दूर करने का प्रयास करता है जो उस विचार से पैदा हो गया था कि अब यदि मैं भिक्चु के चीवर का प बहुत बड़ी बात थी यहां आप जो है साधू बन जाईए साधू बनके घर जाईए लोग मजा कुड़ाएंगे यहां बरदास ना हुआ लोटा है तो यहां पर यह भी बात आई है तो कुल मिला कि जो कवी है वो जो दिखाना चाहता है एक व्यक्ति का कि उसके सांद क्य क्या सिचुएशन हो सकती है जब बहुत भिक्खू बनेगा वो सारी चीज़ें यहां पर दिखाई गई है और फिर जो है उसको समझाता है उसका सॉलूशन देता है अब यहां पर जो है सर्ग आठ जो है नंद को मंगलमई आखो से देखते हुए किशी विच्छू ने उसे मैत्रिपूर्ण कहा तुम्हारा आंसुओ से भींगा हुआ या मुह तुम्हारे मन के मैल को व्यक्त कर रहा है धीरज रखो और मनों वेक को रोको क्योंकि आंसुओ और सांती एक सांत नहीं सोबते नहीं वासपस्च समझ्च सोबते तो यह आप यहां पर समझ पा रहे और यह भूमिका ऐसी हो गई है कि भाईया इसको अब कैसे इसतरी से दूर किया जाए यह तो मान ही नहीं रहा है सारी कहानी इतनी सारी कहानी बता दी गई शुना दी गई फिर भी इसको समझ में नहीं आ रहा है तब अब एक नया गेम खिलता है यहां पे कभी अब वो एक नया पैतरा अपनाता है अब हो सोचता है कि जिसके परतीस की आ सकती है जैसे मान लेते हैं कोई सराब पीता है अब उसको आप समझाए कितना भी कि यार सराब गलत है गलत है सराब जो है उसको छोड़ दो गलत है उन नहीं समझ रहा है तो अब आप ऐसा करो कि सराब की ही ब पैतरा अपनाएगा अब वो यह क्या करेगा कि जो इस्तरी होती है उसके प्रतीस के मन में नफरत भरने की कोशिस करेगा यह पातर है दोस्तों और यही यह पोर्षन है कि लेखक उस कल्पना के दौर में घुसता है कि अब इस्तरी के बारे में इतना इसको खरा बताओ कि यह विरक्त हो जाए यहां पे इस्तरी की निंदा करना इसका उद्दे से नहीं है दोस्तों यह बात आप समझेगा यहां पे अभी तक आपने देखा पूरा एक माहोल बन रहा है कि एक व्यक्ति को इतनी सारी चीज़े बताने के बाद भी वो इस्तरी विरक्त नहीं हो पा रहा तब यह गेम खेला गया है आभ आगे यहां पे आपको मिल जायेगा इस्त्री निंदा कि अब वो बताता है कि भھया जो है तुम्हारी मांसी यह समझतों पा नहीं रहे हो तो चलो जो है मैं तुम्हें अब वो चीज बताता हूं कि ये इस्त्रिया कैसी होती है तो ये देखिए ये इस प्रकार कामसोक से बिहवल नंद का ध्यान करके वह भिक्षू उसके हित की कामना से ऐसे वचन बोला जो थे तो गुड़ युक्त प्रंतु स्रोता को जो अप्रिय लग र मुर्ख कामसुख में सुख अनुभव करता है प्रंतु सत पुरुस ज्यान से भोग को जीत कर सांती में आनंद का अनुभव प्राप्त करता है बाकी रही घर लोटने की इच्छा तो सुनो जिस तरह वायू के वेग से पहाड का जुकना उचित नहीं उसी तरह विख्यात बुद्धिमान कुलीन एवं आदर्ण यवेस धारण करने वालों के लिए घर लोटने की इच्छा करना उचित नहीं अरे भाई ऐसी विसेली लताओं से चूने से सांपों से बड़ी गुफाओं को सांप करने से तथा नंगी तलवार सांथ रखने से विपत्ती होती है उस पूरा एक सिच्वेशन त्यार कर में ऊर्त Justine कि इस्तव ही बुराई कर दो तकि वह इस त्री से दूर हो जाए यहा से आता है यहेँ यहां पे बुद्ध्धम का ठाट नहीं है दुस्तों और नहीं बुद्ध का यह हिस्सा है यह जो है सोंधर नंदन में एक प्रसंग है जो एक कभी का हिस्सा है कभी के कही गई बारी है तो यहाँ पे अभी यह क्या कहता है देखिए ओरते अपनी को मैं सारा चीज दिखाऊंगा दोस्तों कुछ भी नहीं चुपाऊंगा जो गलत है गलत है जो सही है देखना सब चीज आपको है कुछ भी छुपाना नहीं है तो औरते अपनी को अपनों से और मित्रों को मित्रों से अलग करती है वाणी से आकरसित करती है जो हिर्दे से त्रिव चोट करती है उनकी वाड़ी में यदि मदू रहता है तो उनके हिर्दे में हलाहल नामक महाविश तो ये कह रहा है कि हलाहल नामक विश भी रहता है मुँसे अच्छा बोलती है तो वैसे रहता है ये इस्तरियों के लिए नहीं है बलकिल इस्तरियों के नफरत पैदा किया जा रहा है उस व्यक्ति का विच्छू का ताकि वो इस्तरियों से जो उसकी काम है काम भावना दूर हो जाए आगे देखिए ये क्या कहता है इसमें कभी आदमी जलती हुई आग पकड़ सकता है कुरुध साप को पकड़ सकता है परंतु इस्तरियों के मन को नहीं पकड़ सकता उसे नहीं जीत सकता परिछित औरते भी चंचल होती है अता आदमी जैसे सत्रू पर भरोसा नहीं कर सकता उसी तरह उसे इस्तरियों पर भरोसा नहीं कर जैसे चुराई गई गाएं अपनी जगह छोड़कर दूसरी जगह जाने पर भी अराम से चरती है उसी तरह औरते पहले मित्र को भूलकर दूसरे पूर्सों के साथ रमड करने लगती है अच्छा इस तरह जलती चिता में कूद सकती हैं यंत्रना सह सकती हैं प्रंतु हिर्दे से मित्रता नहीं निभा सकती राजा प्रसेंजित की बेटी ने चंडाल की कुमुदवती ने मचुए की तथा वरिह दर्था ने मरिगराज की कामना की इस्तरियों के लिए कुछ कोई भी अगम्य नहीं कुरूवनसी हैवनसी तथा वरिसी वनसी राजागड मयावी शंबर तथा उग्र तपस्या मुनी गौतम इस्तरी के रज से दूसीत हो गए इस्तरियों का मन जब इस प्रकार अकृतग्य अनार्य लखिए यहां पर अनार्य की बात आ रही है यानि कि कोई आर्य लिख रहा है समझ येगा थोड़ा सा कहानी तब कोई बुद्धिमान व्यक्ति उन चंचल चितवालियों में अपना हिर्दय मन कैसे लगा सकता है तुम यदि रज तथा तम के कारण इस्तरियों के अकल्यानकारी चुद्र और छोटे अथवा हलके हिर्दय को नहीं देख पार है हो तो क्या उसके उस अपवित्र देह को भी नहीं देख रहे हो जो बहते हुए मल का घर है जो प्रवाहमार बुराईयों का ग्रिह है यदि यहां पर एक चीज समझिएगा दोस्तों यह पूरी तरह से जो दिखाया जाता है कि यह यह बाते कही गई है मैं फिर से आपको रिपीट करातूं यह कवी की कलपना है और कवी ने सुरू में ही यह बात कह दी है कि इसमें मैं सिर्फ जो है निर्वाण का पोर्षन ही मैं कवर करने की कोशिश क्या हूं बाकी सब मधू मिलाया हूं तो आप लोग उसको वो मत सिरियसली मत लीजे यह कभी खुद कह रहा है यहां पर आगे देखें यदि तुम्हारी पतनी सुंदरी मल रूपी कीचड से भरी निर्वर्षना नाकूंड दांत एवं रोमों से स्वभाविक अवस्था में आ जाये तो निश्चित है कि वह आज तुम्हें सुंदरी नहीं लगेगी कौन घ्रिणा युक्त वह फूटे हुए घड़े की तरह बहती हुई अपवित्र औरत को छुएगा यदि वह मक्खी के पंक की तरह पतली तवचा से ढखी हुई ना हो यदि तुम महिलाओ की देह को चमडी से लिप्टा हुआ कंकाल मानते हो और फिर भी काम वस बल पुर्वक उनकी ओर खीचे जा रहे हो तो निश्चित है कि न तो तुम तुम में गंदी चीज के प्रती घिरना है और नहीं धैर्य है हे अज्ञानी क्या तुम नाखून चमडी केस रोम जैसे असुब पदार्थों में सुभता की कलपना करते हुए नारियों की उत्पत्ती और उनके स्वभाव को भी नहीं देख रहे हो तुम मन और सरीर के दोसों से विशेश तोर पर युक्त इस्त्रियों के बारे में विशेश तोर पर जानो और घर जाने के उत्सुक अपने चंचल मन को ग्यान बल से रोको तो यहाँ पे यह पूरी बात आ जाती है कि वो उसको किसी भी तरह से रोप लेना चाहता है कि तुम घर मत जाओ सारे पैतरे अजमाने के बाद से अब सोचता है कि इस्तरी के परती ही मैं इसके मन में जहर भर दूँ ताकि यह इस्तरी को खराब मालने और तो यह न जाए यह कभी की कलपना है कभी यहाँ पे अपनी जहाना पहुंचे रवी वहाँ पहुंचे कभी वैसे यहाँ पे पहुंचा रहा है दोस्तों बुद्ध्धम से कुछ वे लेना देना नहीं इसका आगे देखें तुम बिद्ध्वान हो बुद्धिमान हो तथा परम सांती प्राप्त करने के योग्य हो अतह ऐसे तैसे एक बार लिये गए वरत को तोड़ना तुम्हारे लिए उचित नहीं जिसका तुम्हारे कुल जैसा महान कुल हो जो तुम सा मनश्वी एहुं कृती कामी हो तथा जो अत्यधिक समान का इच्चुको ऐसे व्यक्ति के लिए वरत भंग करके घर जाने की अपेचा मर जाना अच्छा है तो अब ये बता दिया ना कि घर जाने से अच्छा है कि मर जाना अच्छा है लेकिन घर जाना ये पूरी बात यहां पे आती है आगे ये कहता है कि जैसे कवच पहनकर हाथ में आयूध लेकर एवं रत पर सवार होकर युद छेत्र में भाग आने पर निंदित होता है उसी प्रकार वह व्यक्ति निंदा का पात्र बनता है जो विच्छु वे स्थारन करके फिर काम के बहकावे में आ जाता है मतलब कि तुम विच्छु भी बन गए अपिर जो है सिक्स के लिए आतूर हो ऐसा तुम्हारा चलीतर है तो ये तुम्हारी हालत है इस चीज को रोकने के लिए उसने पूरा चीज खाड़ा किया एसी बाते की उसने पिर वू आगे लिगता है कि कामवश पर सवार हो कर घर को भाग आता है जिस प्रकार उत्तम अनखाने वाला हसी का पात्र बनता है यदि वह त्रिशना पुर्व घर के सुख की और अभी मुख हो तो ये पूरी बाते यहाँ पे आती है आगे वो ये भी कहता है कि जैसे सुखर अच्छा अनखाकर वो शुंदर पलंग पर सोकर भी बंधन मुक्त होते ही अपनी परिचित गंदगी की और दोड़ता है उसी प्रकार स्रेय को सुनने के बाद गुर युक्त एवं सांत सुख का आश्वादन करने पर भी काम त्रिशन से प्रित इंसान सांत तपवन को छोड़कर घर की और भागता है परंतु घर पर इस्तरियों का संसर्ग बहुत प्रकार के अनर्थों के कारन होता है इसलिए इस्तरियों के मन एवं सरीर में नियत इन दोसों को जानकर अपनी अनुपम बुद्धी का मोच में लगाओ तथा घर जाने के लिए उतकंटित होना छोड़ दो क्योंकि वह ठीक नहीं तो दोस्तों ये सारी बाते जो हैं सौंदर नंदन में लिखी हुई है और जितने भी विशलेशक लोग हैं उन लोगों में से दो तरह के लोग हैं एक जो कहते हैं कि ये मिलावटी है लोगों ने की है और भी आपने उपर भी प्रसंग देखा वह सारी चीज़ है इस नहीं करती बहुत मारग में ब्रामरों की सारी बाते आ रही है पुरानों की कहानी आ रही है इससे भी पता चलता है कि पुराण के बाद ही किताब लिखी गई है तो एक पच जो है ये बात कहता है दूस कि नारी निंदा के इस प्रश्न को हम दो हिस्सों में बाठ कर देख सकते हैं पहली बात जो यती शन्यासी ब्रह्मचारी आधी और प्राकिर्तिक तोर पर काम का धमन करते हैं वे ऐसे ही नारी निंदा पुराण पढ़ा करते हैं इसके सहारे वे अपनी कमजोडी पर परदा डालने की कोशिस करते हैं क्योंकि किसी यती सती को कोई औरत उसके पास जाकर कुछ नहीं कहती वे खुद ही अपने मंग मन में उठने वाले विचारों चित्रों सकलो सूर्तों आधी में बेचैन रहते हैं प्रन्तु गालिया देते रहते हैं औरतों को उनकी इस्तिती पर अधी का कथन बहुत सटीक वैथता मतलब यहां पर यह कह रहे हैं कि देखिए कुछ लोग ऐसे होते हैं ना कि उनके मन में काम वाशना आती है तो काम वाशना आ गई और तब क्या करेंगे और बन गए हैं संत महत्मा साधू बन गए हैं अब क्या करें आसा राम पकड़ा थ तरह सीखेत हैं कि बहुत विक्षो बन जाओ यह सब नहीं करना है लेकिन इसे बरदास नहीं होता था तो यह चीज जो है कभी यहां पर दिखा रहा है कि यह सारी चीज़े आती हैं तो इस तरह की जो बाते करते हैं वह अपनी कमजोड़ी को चुपाते मतलब नहीं कर सकते ह हैं तो इस तरह की बाते करेंगे और तो के बारे में गलत सरत बाते करेंगे और उस तरह से उनके सकल सुरत और इस तरह पर लेकर उनको गालिया देंगे उन पर तरह तरह की वत्तिमीजी करेंगे इस तरह की चीज़े जो है यह बताते हैं यहां पर आगे देखिए कुछ इन्हों नियां पे सारी मारी है कहते हैं कि दूर करो इस्तुरी के बारे में क्या बख रहे हो, ठीक symmetry के बारे में खराब कहने से, उसके बारे में गाली को लोच करने से थोड़े दूर होगा। वाशना तुम्हारे है तो फेरे बदल खुद करे अलानत करे सैतान पर अलानत कर रहे हो सैतान पर सैतान करा दिया ये करा दिया वो करा दिया वे तो खुद कर रहे हो तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आती है और नारी के प्रति जहर उगल कर अपने को महान बनाए घूमते हैं आपको हर इलाके में ऐसे संत महंद योगी यती आदी की बाते सुनने को मिलेगी जो नारी को देखकर गंदी गालिया बखने लगता है औरत को देखते ही आग बभूला हो जाता है आदी परन्तु ये लोग सेक्स हंगरी काम छुदा के मारे हुए होते हैं जो औरतों को देखकर गंदी गालिया बखने के द्वारा योन अंगो वो क्रियाओं का उलेख करते हुए अपरत्यक्ष धंग से योन त्रिप्ती ही करते हैं वे इस्तरी के अंगो की निंदा करने के बहाने प्रतेक का कामुक वर्णन करते हुए परुक्षता काम तिर्प्ती प्राप्त करते हैं यही कारण था दोस्तों कि ये जंगल में बैठके जो है उपनिसद के घाना बजाते थैं पूराना लिखते थे यह लोग, यही कारण था, गंदी संधी बाती, यहाँ पे पूरा इन्होंने साइंटिफिक रूप से इस चीज को बताया कि वही देखिए, यह खुद तो कर नहीं पाते हैं, नहीं कर पाते हैं, तो इस तरी को जो है, उसके सेक्स अंगों को इस तरह की बाते करकर के अपनी काम त्रिप्ती करते हैं, सांती खुद के लिए लेते हैं, तो जो अवगुण औरतों में गिनाये जाते हैं, वे सब के सब उसी रूप में क्या मर्दों पर चरितार्थ नहीं होते हैं, अगर आप महिला को जो चीज कह रहे हो, वही चीज पूरुस के ल ऐसे में नारीनिंदा क्या मर्द का महज दंभ नहीं हैं? तो ये बोल रहे हैं यहांपे कि नारीनिंदा जो है ना मर्द का सिर्फ दंभ वर है, करक कुछ नहीं पाता है, तो बस औरत को गाली देना सुरू कर दो औरत क्या योनी के करण भ्रष्ट हो गई और मर्द क्या मात्र सिशन होने से मतल localized पेनीस होने से क्या महान बन गया कई योगियो यतियो आदी के मंदिर बन गया है उनके मर जाने के बाद वहाँ उनकी प्थरों की मूर्थिया पड़ी है कई जगा उन मंदिरों तक में औरत का प्रवेश वर्चित है, मानु पत्थर की मूर्ती को छूने से मृत्य योगी यति का ब्रमचर भंग हो जाए। इस्तरी के डरने वाले, उसके असपर से भागने वाले, उसे देह कर आग बपुला होने वाले पहुचे हुए महात्मा नहीं होते हैं, बलकि कहीं पहुच पाने के अयोग या मनो रोगी होते हैं। ऐसे अनेक ढोंगी छिपकर औरतों के लहंगे सुंहते फिरते हैं। मनु जो था, ये कितना बड़ा इस्तरी का दुस्मन था, सुनिये ये, कहता था कि घर का जो भाई है, पिता है, वो अपने घर की महिलाओं के साथ, अपनी बेटी, बीबी, बहन के साथ नहीं बैटके खापी सकता है, क्योंकि महिलाओं जो है न, उसको कामु कर देंगी, वह समान है, और पुरुस आग के समान है, समझदार व्यक्ति इस घड़े और आग को एक जगह इकठे नो होने दे, ये मनु स्मृति में कहा गया है, बताईए, कि इस्तरी और पुरुस को एक जगह नहीं रखना है, आज इस्तरी पुरुस इकठे काम करते हैं, कहीं न घी पिख जलता है, न आग जलती है, यदि कहीं किसी मामले में कुछ होता है, वह अपवाद है, जिसे समान्य इस्तिती का परिचायक नहीं माना जा सकता, उप्यूक्त सुलोग जिसने भी बनाया, उसने अपनी विकृत मानसिक्ता को ही लिपिबद किया है, अब यहां बोलते हैं कि भ भर्वरिता होता है, उसे ज्ञान की प्राप्ती होती है, विज्ञान ने इस अंधिविस्वास का भंडा फोड कर दिया है, यदि वास्तों में विरियरक्षा से वैसा कुछ होता, तो बधिया किये हुए, मतलब जिनका जो है, जो आपका सकते हिंदी में आंड कहा जाता है, निकाल दिया जाता है, बहुत सारे पसो का, जैसे बकरी जो है, उसके जो बच्चे होते हैं, खोंसी, उनका निकाल दिया जाता है, तो बकरा नहीं बन पाते हैं, बैल का भी निकाल दिया जाता है, वो सांड़ नहीं बन पाता है, तो उनका तो विरियर जो है, जब निकाल दूसरा का कोई इंसान करता है न जैदा ब्रह्मचारी के पीछे भागता है तो उको बोल रहा है कि काम भावना से जिंदगी भर वो जूजता है और अंत में मनोरोगी बन जाता है मांसिक बिमारी पकड़ लेती है जिन भी लोगों को ब्रह्मचारे का भूत सवार है दरसल वो मांसिक रोगी ही हो जाते है यह समझेगा इस बात को दूसरे यहां पे यह कह रहे हैं लेखक का यह कहना है और लिखा है इन्होंने तो कुछ सूचके ही लिखा होगा ऐसा नहीं है कि अनप्रैक्टिकल चीज है दूसरे इन लोगों का लोकुत्तर ग्यान यह बताता है कि इस बुद्ध समझते थें कि यह सब बकवास है अतह उन्होंने विच्छू संग के समान विच्छूरी संग की अस्थापना की देखिए यहां पे एक्चुल पॉइंट आया है दोस्तों आपको समझना होगा कि ब्रामण धरम में कहीं भी इस तरी को अधिकार नहीं दिया गया लेकिन बुद्ध जो है इन बातों को समझते थे और उन्होंने पहली बार पूरे दुनिया की इतिहास में ऐसा पहली बार संभव हुआ कि जब उन्होंने जिस तरह से पुरुसों का संग बना था महिलाओं का भी संग उन्होंने बनवाया अब तो गुजरात के वाड़नग की समान प्रतिष्ठा की थी अब हम प्रश्ण के दूसरे हिस्से को लेते हैं कि फिर यहां सौंदर्य नंदन में नारी निंदा का अचित्य क्या है अब यह दूसरा पॉइंट आ जाता है कि एक तो पॉइंट यह हो गया कि चलो अगर ऐसा कोई निंदा कर रहा है तो उसका म बात कह रहा है तो वो यहां पर यह बताते हैं कि जब कोई सराब का आधी हो जाता है तब उसके घर वाले उसकी सराब की बोतल तोड़ते हैं और सराब का नाम लेकर छाती पीटते हैं जब कोई जूए की लटका सिकार होता है तब वो जूए को कोशते हैं ऐसे ही जब कोई पर नारियों के चक्कर में पढ़कर अपना बेढा गरक करने की राह पर चलने लगता है तब उन औरतों की निंदा की जाती है उन्हें गालिया दी जाती है उन उदाहरों से असपस्ट है कि जब जैसा सत्रू होता है तब उसकी वैसी ही निंदा होती है जब सत्रू सराब होती है जब जूए की नहीं सराब की निंदा की जाती है परंतु जब कोई औरत किसी को चंगूल में फंसा कर बरबाद कर रही होती है तब उस सिकार हुए व्यक्ति की मा बेहन और पतनी सब खुद उस औरत की ही निंदा करने लगते हैं वह निंदा उन या वैसी नारियों की निंदा होती है वह भी उन नारी के सत्रू की भूमी का निभाने के करन यही इस्तिती सौंधर्य नंदन में है यहां नंद कल्यान मार्ग से न सराब के करन भाग रहा है न जूए के करन बलकिले नारी के करन हुआ अपने का निभा रही है अता सतुर्ता के प्रसंग के कारण उस नारी से नंद को विमुख करने के लिए जो उप्यूक्त समझ रहा है लेकर वहां पर उस चीज को करवा रहा है क्योंकि कहते हैं कि प्रेम और सतुर्ता के मामले में हर चीज जैज होती है पता सौंदर नंदर में की गई नारी निंदा समानेता नारी निंदा नहीं है बलकि एक नारी के सतुर्त्व के कारण है तो ये समझ में आ गया होगा दोस्तों आप लोगों का मैंने दोनों तीनों सारे पच्छ दिखा दिया यहां पे कि जो लोग सोसल मेडिया म कि ये लेखा की मांसा सिर्फ एक उस नारी के लिए उसको बता रहा है क्योंकि वो चाह रहा है कि वो ना जाए ये लेखा की कल्पना है दोस्तों तो बस इतना सा ही इसमें पॉइंट में दिखाना चाहता था और कुल मिला के आप लोग को एक बात तो समझ में आ गई होगी कि जिस तरह से सौंदर नंदन हो या जो भी आजकल आपको कितावे परोसी जा रही है ये कब लिखी गई है और किस तरह से ब्रामण धर्म जो है अस्तित्व में आया है इन ही बौधमार की जो कितावे हैं इन ही का ब्रामणी करन करते करते उन लोगों ने अपना एक नया धर् कि पास था नहीं कुछ भी बुद्ध को आव्तार बना दिया उन को बोधिसत्तों बना स्था पहले देवता को बोधिसत्तों कहते थे जो दिखाया भी है इस साहा रहते हैं उनका मोश्ट वेलकम है जो अर उनको ही प्रिफ्रेंस भी दिया जाएगा जो लोग वीर बनते हैं उनको थोड़ा सा भेज यह आए थोड़ा चर्चा करें लिए क्या उनके पास पॉइंट है क्या डिवेट करना जाते हैं बहुत सारे लोग पास बहुत सारे प्रश्ण होते हैं तो आये ज़रा दिखाये हमें snippet अच्छा जी लोजिक ली आया हैं चले इंसे थोड़ी बाते करते हैं जी 74 कि बहुत है करें, हललो भी अ हां बताएं अच्छा वो अभी ना कुछ आवाज में डिस्टमेंस आ रही है आप मेरे को पांच मिट बार ले लीजिए अच्छा जी ठीक है अच्छा जी यहां पर हैमंत कुमार आ हैं चले इन से थोड़ी बाते करते हैं जी हैमंत जी बताएं क्या करना चाहते हैं कर लोगे सार्फ जी हम चॉड़िय के बहुत है शुदध है के वर सैंगल है डाई। कि मेरे कम और शूदक्र के अच्छी लगी सॉठा से भुट कुछ सिर्थ Gao और मिलाएंजी सबसे पहले चीज तो मेरे को मेरी खुशी का थिकाना नहीं क्योंकि मैं करीब करीब पिछले एक महिने से ट्राई करता हूं बार बार ना स्टूडियो फूल आता रहता है जी और आज मैं आपसे जुड़ पाया हूं सर तो साइंस जनी सर मेरे को आपका काम जो है न तर वो बह अधरीन बहुत सराणी है बहुत एक सम्यक सोच को लेकर के आप आगे चल रहे हैं समाज में कल्यान जिससे होगा और जो समाज में भ्रांतियां है जो समाज में गंद फैला हुआ था पहले से काफी पाखंडवाद फैला हुआ था उसके उपर आपे बहुत तगड़ीना चो भी बात कहना चाहूंगा जी के दर जी इस प्रकार के जो लोग होते हैं ना ये इनके बस की कुछ नहीं है ये सिर्फ एक अंधिय भेड़ चाल में बस चले जा रहे हैं इनके खुद भी इनको किताबों का एक्ट्वल वैबसाइट का अथेंटिक सोर्सिस का कोई ग्यान नह ये खाली मेरा अभी तक का जो अनगाव है मैं देखता आया हूँ ये सिर्फ फेस्बुक के और उसके जो मतलब जो धूर्टता वहां से जो लंपट गिरे चाही हुई है ये उसी के ही प्रोड़क्ट है निकले हुए तो सर ये जर्णी जो अपनी चल रही है ना सर ये साइंस जर्णी मेरा ये मानना है कि आने वाले को दो तीन चार साल के अंदर ये ऐसा रूप दिखा देगी पूरे देश में इतना वजा ला देगी कि मतलब समा बंद जाए मानवता की एक तरीके से जो एक जिस भेड़ चाल की और लोग भाग रहे थे मुझे लगता है कि इस आपके सतक परियास से या कहना चाहिए जो सत्य का दर्शन आप लोगों को दे रहे हैं उससे मुझे लगता है कि ये आगे बहुत आगे निकल जाएगी ये मनुश्यता की एक अलगी लहर चाह सकती है और रैशनलिटी के थूप तो मुझे लगता है कि ये डेफिनेटली पॉसिबल है और मैं अपने वारे मैं थोड़ा सा बस बताना चाहूंगा मैं ज्यादा समय आपका नहीं लोगा जी बस ये कहना चाहूंगा जी कि सर मैं पिछले करीब-करीब दस वर्षों से हाला कि आप मेरा नाम देखके पैसा है कि मैं एक एक हिंदू ही हूँ लेकिन मैं करीब-करीब दस वर्षों से धर्म में त्याग करके और साइन्टिफिक जेस्चर की और मैं भी एक बढ़ता चला जा रहता और काफी हद तक मैं उस चीज में सफल भी होता ज जो कि विज्ञान का जो परकाश है न वहीं उनको नजर डाल सकता है उसके तो यह मुझे आपके जो चैनल के माध्यम से मेरी जो कहते हैं न के उडान को पंख लग जाना तो आपने मेरा वो रास्ता सीधा कर दिया तो आपने मेरा प्रश्यट कर दिया तो अभी मैं काफी चीजों को लेकर सर्जी एग्नॉस्टिक था कुछ चीजों को मैं अभी रोक के चलता था मतलब करीब करीब वैसे रैशनलिस्तों मैं पिछले पांच वर्स से हुआ हूं सन 2016 सथा क्यास पात्ते लेकिन जो कंप्लीट रैशनलिटी मेरे अंदर आई है वो मुझे लगत हूं और वीडियो को तो प्रेखता ही रहता हूं वो तो मैं मिस्ट नहीं करता तो मुझे लगा सर के आप बहुत अच्छा कर रहे हैं सर मैं आपको एक छोटा सा एक वो भी मैं सजेशन तो खैर नहीं कह सकता सर मैं क्या ही बोल सकता हूं आप तो ग्यान के कोई सजेशन हो तो बोल सकते हैं सर मैं बस यह कहना चाहूंगा जी हमारी यह जो स्ट्रीम होते हैं साइन्स की स्ट्रीम इसकी जो आपका जो कॉंटेंट है क्योंकि इस तरह के मुझे कई और दूसरे चैनलों पर ऐसे धूरत लोग कुछ दिखे हैं जो आपके चैनल को लेकर के कुछ मतलब गलत तरीके की वह भी डाल रहे हैं कोई बात नहीं है कोई देखिए एकैज हमेंसा याद रखिया जब काम होगा जब भी काम होगा सही काम होगा तो अलोचना करने वाले अगर नहीं आ रहा है इसका मतलब आप कुछ काम नहीं किया है याद रखिएगा बाबा साहब जब काम करते थे तो बाबा साहब पे उनकी बहुत अलोचना करते थे अलोचना करने वाले कफी कम नहीं रहे हैं तो मैं तो कुछ भी नहीं हूँ मैं तो कुछ भी नहीं हूँ काम कर रहा होगा जो rational बंदा होगा जो रिशनालिटी की कुछ बात कर रहा होगा तो उसके comment section आप देखिएगा एवन वो एक tweet कर दे तो उसके नीचे देखिएगा हमेजा ही आलोच को की पूरी कतार होती है जी जी वो रहेगा वो हर जगे रहेगा यह एक चीज है, हमारी टकराहट ही ऐसे लोगों से है, लेकिन आपका सजेशन अच्छा है कि हमें फिर भी सतर कराना चाहिए, जी, सुक्रिया, ठीक है सर, आप स्ट्रीम कंटीनू कीजिए, सर, मुझे तो बस यही कहना था, और आपके सोर्सिस काफी अथेंटिक होते हैं, मैं फै इह यहां का रेपरेंस लिया, लेकिन मैं यह इतना जरूर कंफरम करता हूं, जहां मेरे डाउट है, वो मैं गंफर्स कर लेता हूं, तो मुझे पता लगा जाता है, नहीं, बिल्कुल ही सही बताया है, यह बिल्कुल ऐसे ही है, जो कि हमें गलत तरीके से शायद या फैबरिकेटेड तरीके से परोसी गई स्कूल टाइब, एक तरीके से वो उस तरह की, हाँ, फीडिंग आप कह सकते हो कि एक डिमाग में एक ब्रहमेनिकल सॉफ्टवेर बस फिट कर द इसने, मतलब उनको तो खेर मैं कितना ही पढ़ू, उनका तो खेर, मैं आज तक पूरा तो उन्हें अई तक भी नहीं पढ़ पाया हूँ, जब फहां 6 साल से उन्हें पढ़ रही हैं, उनको जरूर पढ़ हैं, और उसके बाद से आप आगे भी आते रहें, आप से आगे भी मैं आता हूँ सर, बिल्कुल मैं आ रहा रहा हूँ, मिरको रखिये सर, जी सर, थैंक्यों सर, अच्छा यहां पे अमीच जी का सुपर चैट था, वो कह रहे हैं, जै भीम आप सबको वीडियो लाइक और सेर कीजिए दोस्तों, जी बहुत सुक्रिया अमीच जी, आच्छा य लिखे थे हैं, इस जी सर, यू आर फणी और नॉलेजफुल पैकेज, जी बहुत सुक्रिया आपका, और डीप एडिटिंग यह लिख रहे थे हैं, जै भेम नमो बुद्धाय सर, एम सिप, अच्छा मेंबर्शिप लेने में दिक्कत आ रही है, नहीं, अगर आप सुपर च कर पा रहे हैं, तो फिर दिक्कत नहीं आनी चाहिए, अच्छा, गेडाम जी, नागपूर वाले जो हैं, यह लिख रहे हैं, जै भीम एस्चे सर, सभी रेशनल वीवर्स से रिक्वेस्ट है, कि सभी रेशनल चैनल को सपोर्ट करें, सुपर चैट और सुपर स्टीकर से, आगेडाम जी, आपका बिल्कुल कहना सही है, सपोर्ट से काफी हेल्प मिलती है, हम लोगों को, जी, अच्छा, इसके बाद से जो है, अब कौन आये हैं, थोड़ा देखें हम लोग, अच्छा, यहाँ पर आये हैं, से नेशन आये हैं, इन से बाते करते हैं, जी, से नेशन, बताएं, क्या बात करना चाहते हैं? अच्छा, यहाँ, प्रॉच्छा, प्रॉच्छा, यह जो टुन्नी है, वो थोड़ा मतलब प्रोपगेंडा भेला रहे हैं कि बुद्धिजम में का सिस्टम है, और बुद्धिजम का सिस्टम जो है, वो थिजम की देने, जैसे कि उन्होंने एक यह दिया है, प्रूफ, इस अच्छा जी, हाँ, बुलिए, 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 यह जो तो सियर कर देंगे, तुझे ना असा नहीं रहे हैं, सर कैसे शेर करो, आरे तो स्क्रीन सोट तो वार्ट सब्सक्राइब से कुछ भी लिख देता है, ना वो, चकर तो यह हैं, सुन लिजे, आप तो फिर पता च जो हैं, जैसे की, ठेरवाद, महायान, व्रजयान, हनियान, क्या, यह सब लगाते हैं, ऐसे कुछ बोल रहा था, और ते लोग, गारा, धारा, बेता, बहुत, ऐसे कुछ फैला रहे हैं, सर इसका खुड़ा डिबंग करेंगे, नहीं तो जब तक आप दिखाएंगे, नहीं स कैसे बताएंगे कि क्या कर रहे हैं, उच्छी जात वाले, त्रेवांद, महायान, ब्रजयान, यह सारे सरनेम लगाते हैं, यह सब बुछ बंद हो, उच्छी जाती वाले, आच्छा तो यह जितने भी थे, भारत में जितने भी बुधिष्ट थे, उनका क्या सरनेम था, लेकिन मौरी बोलते हैं, सर कुछ लोग मौरी अरे तो मौरे आज बोल रहे हैं ना, उन्होंने तो कभी मौरी लिखवाया नहीं, उनका सरनेम क्या था, तो जब उनका सरनेम नहीं पता है, अच्छा मोगली पुतती समराठा सोक के समय में जो तिर्टिय संगती कराया था, उ वहां पे लोगों का जो नाम आता था, वो इस तरह से आता था कि फादर का नाम आता था, उनके बेटे का नाम आता था, उनके बेटे का नाम आता था, तो वहां पे पिता और बेटे का नाम आता था, सरनेम और नहीं आता था, सरनेम जो रख रहा है, जाती बाद वो फैला सरनेम रखने की परथा जो है किसमें आप देखिए किसमें इन्हीं लोगों में रहते होंगे ना उसके पहले कि चित्रगुप्त चित्रगंद मौर्य जो थे उन्होंने एक किला बनवाया था वो किला है अभी तिर्फ एक किला का जीक्र है सबूत एविडेंस की बात आती है ना इन्होंने बहुत सारे नेम प्लेट उठा उठा के तोड़के फेंक दिये इन लोगों ने बीच में तो ब् आज 1300-1400 साल बाद भी अगर आपको मिल रहा है तो बहुत बड़ी उपलवदी है समराट असुक के किले समराट इन लोगो की चीज़ा मिठ गई है कि नहीं मिठ गई है गुप्त वंस का आज तक कुछ नहीं मिला गुप्त वंस की राजधानी कहां थी यही आज तक नहीं प प्रशांत जी ने लिखा है सर निर्वाना कंसेप्ट कि यहां पर बिजे कुमार साजी का सुपर स्टिकर है सुक्रिया आपका और यहां पे जो है आएम प्रशांत जी ने लिखा है सर निर्वाना कंसेप्ट क्या है गाइड अस प्लीज अच्छा जी एम प्रशांत आप इस जेल 68 देखिएगा शुरू का एक घंटा देख लिजेगा निर्वान के बारे में मैंने पूरा बताया है डिटेल में बताया है इस जेल 68 आचा यहां पे जो है एक और था नेच्छरल वर्ड यहां पर लिख रहे हैं इसचे सर अमित सर और सभी साथियों को जैविम जी जैविम आपको और यहां पे मेंबर्शिप भी लिया है कृष्ण जी ने तो कृष्ण जी मेंबर्शिप लेने के लिए आपको बलराम की चर्चा है इंडिका में नहींचे इंडिका में शिर्फ और सिर्फ अगर किसा की चर्चा है ना तो बुढ़ की की चर्चा की थी तो बुद्ध की चर्चा की थी और किसी का भी महावीर की चर्चा तक नहीं है उसमें उसमें जो है न वेद की चर्चा है न गीता रमायन माभारत की चर्चा नहीं है प्रामणो कोई चर्चा नहीं है उसमें आजीवकों की चर्चा जरूर है और जो ब्रेचमेंस सब्द आ रहा है बमड समड की जो बात आ रही है स्रमेंस और ब्रेचमेंस की बात आ रही है वो ब्रेचमेंस नंगे होते थे आजीवक की बात आ रही है उस पर तो वहाँ पे कोई भी चर्चा नहीं है, किसी भी जो ब्रह्मानिकल सिस्टम है उसकी, तो जो लोग कहते हैं कि उसमें बलराम की और इसकी चर्चा जूँट बोलते हैं वो लोग, महा बेवकूफ हैं, अरे या आप ग्रीक के जितने भी वो हैं, ग्रीक के जो क्वाइन्स हैं, उनको आप ध्यान से देखिया न, वो सारे उनहीं के क्वाइन्स को तो इन लोगों ने आज अपना देवी दवता बनाया है न, तो जोड़ लेते हैं उसी से, कि इनके ग्रीक गॉड है, ये चक्कर है, जी, केंटेशन, सेंटेशन, इनकी आवाज चली गई है, आचा चले, चले जब आईएगा तब बात होगी, आचा, एसस आये हुए है, चले इनसे भी बाते कर लेते हैं, जी एसस, बताएं क्या करना चालते हैं, एसस क्या आप हमें सुन पा रहे हैं, हाँ बोलिए, हलो, हाँ जी बोलिए, हाँ, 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 जी बोलिए, जी आप हमें चालते हैं, जी एससे बतार रख हैं कि कि जैसे जो जो अगल पुर्प, हाँ, हाँ, जो एफाँ, हाँ, जी तुन सब्हां खाते हैं उसके उपर जयओगो हमारी लोयलटी शिफ्ट कर तेता है जैसे आगर आज के लीड में जिते हैं कि अरॉ़। जिन उसमें जो बताते हैं जो पुद्ध है इसमें यह एक तरीके से निराशावाती धरम है जो पुद्ध हम है तो यह बात मतलब सच्छा और वो लोग यह भी कहते हैं कि जो बुद्धा में निराशावादी दर्में यह बाबा साथ आपने खुद ले कहा है और यह बिदाशावादी होने के बाद भी कुछ चीज़ोंने पॉजिटिव जो लगी है उनको मान करके उन्होंने जबूर यह यह बीन, तरह से फीज़ बीटरस पूरी तरह से जूंट है ऐसा कुछ भी नहीं है देखिए अगर बाबा सहाब जो थे हैं उन्होंने साफ साफ लिखा है कि उन्होंने बुद्धम्र को पढ़ाई किया था जम Жंब थम बोला है कि उन्होंने जिन्दगी के 35 से 45 साल जोGO है हैं उसके study में और लगा कर उसको देखा है इसका कोई मतलब ही नहीं था कि अब रहा वो इसलिए बुद्धमार्ग अपना रहते कि लोग अब रहामिक religion की तरफ न जुक जाएं ऐसा उनका कोई मतलब भी नहीं था उनका पूरा पूर जो है whole जो बाते हैं वो इस बात पर है कि हम जो है बुद्धमार्ग को इसलिए अपना रहे हैं क्योंकि यह मानवता का धर्म है उन्होंने 22 जो परतिग्या ली है उसमें क्या कहा है तो उस 22 पर तिक्या में उत्तर तो दे ही तो रहे हैं वो बोल रहे हैं कि मैं बुद्ध धम का ही जो है वो पालन करूँगा इनको ही मानूँगा तो यह सबसे बड़ा उत्तर है वो 22 वो तो कहीं भी मिल जाएगी यह लोग जो हवाला देते हैं कि इस किताब में यह लिखा है कहीं पर कुछ ने लिखाए सब बखवास यह लोग करते हैं देखे भारत में जो है बुद्ध मार्ग को अपनाने का सबसे में कारण यह था कि उसमें जातिवाद नहीं था बाकि जितने भी लोग आएं सब में जातिवाद था सब में है इसलाम जो है पहले ही सिया सुननी मे बटा हुआ है सिकh खमारग में भी जो है जातिवाद आया हुआ है आज भी जातिवाद से वह उबर नहीं पाए है उनके यहां भी भी यह दाथ होती है कि अगर सारे जो है एसी बन जाते हैं तो उनका अस्थान उसमें क्या होता यह लोग वो खुद चर्चा करते हैं इस बात पर तो सीख मार्ग पर भी प्रशन उठा था कि वह यह सीख मार्ग एक च्वाइस थी उनकी सेकेंड ऑप्सन वह भी था बुद्ध मार्ग के बा निरासा होती तो जापान जैसा देश चीन जैसा देश कोरिया जैसे देश इतने बड़े बड़े देश जो है अपने देश को बुला बुला के अपने लोगों को निरासा बादी थोड़े बनवा लेते हैं आप जो है पूरी दुनिया में कोई भी धरम फैला है कौन से धरम खुद से फैल गया है कोई बता देगा एक माई का लाला के खड़ा हो जाए वही बोल रहा हूँ एक माई का लाला के खड़ा हो जाए जो कह दे कि दुनिया के किसी दूसरे देश ने किसी दूसरे धरम को उठा के सुईकार किया हो सिर्फ बुद्ध मार्ग ही ऐसा है यह जो लोग कहते हैं कि निरासाबादी है ना दरसल वो खुद निरासाबादी है इन लोग क्या लगता है कि यही सब सौंदर नंदन किताब पढ़ेंगे जिसमें बताया जाएगा कि बुद्ध जो है वो देख लिए कि भाई कोई बीमार पढ़ जाता है वो देख लिए तो उनका मन विरक्त हो गया फिर वो देख लेंगे बुढ़ापा आता है रूग आता है जर आता है तो कवी की कलपनाए पढ़ पढ़े के जो गाथा सुनाते हैं आप लोगों को वो लोग दरसल बेवपूफ लोग हैं वो सचाई थोड़े अता है बध बद्ध मार्ग जो है बुद्ध के बुद्ध से है ना कि उनके जाने के ऊजार देर हजार दुहजार साल बाद कोई कभी कल पना करे ऐसकी कल्पना है वो लिख भी रहा है सुरू में इस मैं जितना भी चीज़ तो ऐसी किताबों में से जो मसाला मिलाया हूं उस में से पढ़े के जो ग्यान देने चले हैं कि बुद्ध मार्ग ऐसा है वह फिर वही कहेंगे निरासावादी आप यह निरासावादी रहते तब यह जो है चीन जो है अपने यहां से बुला के लोगों को आप मैं कल सेकंड प पार्ट लाओंगा बीदेशों में बुद्ध कैसे पहुंचे फर्स्ट पार्ट मैं लॉंच कर चुका हूं अल्रडी हाँ मैंने वीडियो देखा था उसमें आपने बताया था कि मिल्दम ना किसी के किसी फोर्स से लोगों को बुला बुला करके वह अपने आपे नोने धरम पड़िए बताया था कि इतने से मैं 60-60 शालों में उसमें लुद्म हो गया था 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 हाँlles वही वहीं चीज्ज है कि इतनी जल्दीनिया के सारे देश जो हैं बुलां बुला क давно कल मैं बताऊंगा कि कैसे कुरिया वाले कैसे बुद्धिष्ट बने जापन कैसे बना मामनेमार कैसे पहुंच गए भुद्ध ये सारी चीजे जो है आने वाले दीकत गयान दीखल और दा जानने कि टिकत के ठीक है और पूच्छ पर उसके बाद में उन्होंने उसके बाद में उन्होंने बताया कि यह वाला रिलीजन चूस करा यह नहीं करा है अब एक कोश्चन उसमें उपर उड़ता है वह यह कहते हैं कि जब बाद में पर रिलीजन को जैसे चूस करने जा रहे से तो कुछ लोगों ने सिख्षिब में जाने से उनको रोका था कि वह उसमें ना जाप है ताकि जो पूरा का पूरा जो मतलब जो समाजिक तानवाना वो बगड़न आ जाए उसमें की अचानक से जो ज़्चन क्या है वो जादा ना हो जाए और तर एक इसी में चोड़ा सा कोशन और ये है कि वह बता कि बाबासाब के बाद इतनी डिगरी थी इतने सब पढ़ाई करिए तो कुछ लोगगे डालते हैं कि देखिए उनकी परेसंटेज इस डिगरी में इतनी थी इस डिगरी में इतनी थी तो वह इंटलेक्ट्शल कैस अगर किसी की प्रसेंटेज कम आ रही है तो आपको पहले तो यह बात समझना होगा कि भारत में थर्ड डिवीजन कौन लाया अंगरेज सिव फर्स्ट और सेकेंड डिवीजन लाये थे थर्ड डिवीजन उनके यहां नहीं था थर्ड डिवीजन का कंसेप्ट ब्रामढ़ लेक पास होने के लिए तो यह कहना कि यह इतना फर्सेंट ना पर्सेंट उतना पर्स लाइन नव्यक्राइबred बिदेश कैसे चल गया जाने लिएए मिलती थी और मेध्यावी बच्को को मिलती थी ए पात आप समझिएगा सिर्फ जो मेदावी बच्चे होते थे चूज किये जाते थेSen कि इन इन में कि द्लीच ये चार को जितना होता था उत्म सेसे किये जा था कि इन मेदावी बच्चों को भेजा जाएगा आप साथесь आएं अगर उनके प्रसेंटेज कम थे सवाल यह आता है कि अगर उनके प्रसेंटेज कम थे तो विदेश से जितनी वो डिगरी लेकर आ गए हैं उनकी जो डिगरी उनके जो किताब था रुपए वाला जो किताब था उस पर प्रॉब्लम है उस किताब पे RBI के अस्थापना की गई उसके मतपु चीजेए लिगए उस पर उन्होंने जो थेसिस जमा की अपनी जो उन्होंने यूएस में पढ़ाई की उन्होंने जो है पढ़ाई की वहां के जो एजूकेटड डॉक्टरेट है उन लोगों ने तो कभी उनको नहीं कहा कि तुम खराब है तुम कर देंगे, पर्थे नहीं कर देंगे, कम कर देंगे, Fed 있는데 सबस्क्राइब करके अंदेश के लिए वे यह राव भी तो थो खराव सब्सक्राइबी मार्स नहीं है तो तुम भी देश हो यहां भी फिल हो गया अगर घंडेश भेल हो जाते नो पड़ी नहीं पाते वह नए पर क्योंकि वहां पर राने लाने के लिए लेकर आकर भारत का Constitution लिख दिये हैं और यह लोग कहानी आज आपको बताने चले हैं यह दू-दो रुपए पर ट्वीटर हैंडल पर ट्वीट करने वाले लोग आपको कहानी बताने चले हैं इनके पर्सेंटेज कम बिद्वान आचा कम बिद्वान थे Constitution लिख दिये यह लोग इतने ज्यानी होते हैं कि यह बैट के जो है मनुआ समृति रमैड माभारत लिख देते हैं कौन सी डिग्री लेकर आया थे यह लोग इनके रिसी मूनिक डिग्री लेकर आया थे कितनी कलास त आपने और एक दो सवाल पूछे थैं इसके सांथ हमें और भी आपने कुछ पूछा था उसमें बताया था तो वहां पर उनको कुछ लोगों ने पता नहीं वह कूं से उसके थे तो उन्होंने सिखिजम जॉइन करने से रोख दिया था तो क्या यह बात सच है क्योंकि सब्सक्राइब के जो इसमें जो गुरू ने कहीं पे भी किसी भी कास्ट को नहीं माना है और उन्होंनों उसको हटाने के लिए यह सारा जह जो चला है कि मतलब वो क shaped कि कातार में भी कहाना काते हैं Teams जो पूज शॉसायटी में भी वह को फिकול और नंहीं नहीं को तो कि वह चीज़ें नहीं कोmartी 3 सारों कि आप किसी ने मावा साहब को रोका ता जाने से उनका खुद का ही था जैसा उन्होंने बागी धर्म को रिजट करा तो इसको भी करा नहीं देखिए इसमें बहुत सारी बाते हैं एक तो बात ये थी कि बाबा साब जब एनिलेशन ऑफ कास्ट लिख रहे थे तो उसमें उन्होंने वर्डन किया है कि पंजाब लाहोर में जब वो अपने भाशड देना था उनको और OBC और जनरल इन लोगों ने मिलके पिछड़े वर्ग ने जो बनाया था मंच जात्पा तक तोड़क आंदोलन उसमें इनको अध्यक्ष बनाने के लिए ओफर दिया गया फिर ज सिर्फ जाती के कारण जो है यह लोग आगे नहीं बढ़ने देना चाहते थे लेकिन सिख सिखिजम ने रोका ऐसा अब देखना पड़ेगा एक जो सबूत है वो देखना पड़ेगा कि क्या सिखिजम वास्तों में रोका था आचा सिखिजम में एक बात आपने सही कही है कि है जो कोर है धर्म जो कोर है उसमे जाती वाद नहीं है लेकिन अभी लोगों में धिख रहा है यह सही है ठीकना कॉर में मैंने किसी गुरू के वण्य जादीवाद १ 이야기रिन नहीं देखा है कि कोई aisa कहता हो कि हां रहेगा जैसर ब्रामर धर्म और फिंसा ही लेकिन जो है प्रैक्टिस कर रहे हैं उन चीज है अच्छा दूसरी बात की जो बाबा सहाब ने जो सीखमार्ग मैं आपको यह बता देता हूं आपको जो है ना बाबा सहब ने क्यों जो सवाल खड़ा किया गया था कि बुद्ध धम उन्होंने क्यों पनाया उनका क्या जबाब था वो मैं आपको बता देता हूं बाबा साहब ने जो यह पुष्टक लिखी है ना बुद्ध और उनका धम तो उसका जो परिचे पोर्शन है परिचे पोर्शन में यह आता है उसमें उन्होंने लिखा है एक प्रशन मुझसे हमेशा पूछा जाता है कि मैं इतने उच अस्तर की सिक्षा कैसे प्राप्त कर सका और दूसरा यह की मेरा जुकाओ बौध धम की और क्यों हुआ यह प्रशन इसलिए पूछे जाते हैं क्योंकि मैं अस्प्रिस से मान क्यों हुआ तो इस पे वो कहते हैं सीधा सा उतर्या है कि मैं बुध के धम को सरोस्रेश्ट मानता हूं कोई भी अन्य धर्म इसकी तुलना नहीं कर सकता है यदि विज्ञान को जानने समझने वाले किसी आधुनिक व्यक्ति को कोई धर्म गरहन करना हो तो वह धर्म बुध क धम ही हो सकता है मुझे में यह अटूट विश्वास 35 वर्सों 35 वर्सों से सभी धर्मों के सुक्ष्म अध्यन के पस्चात प्राप्थ हुआ है बहुत धम के अध्यन की और मैं कैसे प्रविर्थ हुआ इसकी एक अलग कहानी है पाठकों को जानने के लिए यह रोचक हो सकती यह सब यह हुआ आगे फिर वो बताते हैं कि उनके पिता जी के सांथ कोई सेहनिक अधिकारी थे ओनेरे पालनपोचन कड़े अनुशाशन में किया था फिर वो बताते हैं कि उनके साथ जो है कभीर पंथ की भी ये पुस्तके पढ़ते थे मूर्ती पुजा में विश्वास नहीं करते थे साथ ही मुझे और मेरे भाईयों को प्रती दिन माभारत वा रमायड के कुछ अंसों को पढ़ने को बाध्य करते थे यह सिलसिला कई वरसों तक चला तो फिर यह आगे बताते हैं कि इनका कोई थे न एक केलुशकर करके थे आपको पढ़कर इन्होंने बुद्ध मार के बारे में जाना था इसमें बहुत सारा चीज है में सारा चीज नहीं कवर करूँगा क्योंकि ज्यादा लेंदी हो जाएगा तो बुद्ध और में पढ़ा था मैं बोल देता हूँ आपको जिस वर्स मैंने अंगरेजों के चौथे इस्टेंडर की परिक्षा उतिरने की थी तो मेरे सजातिय लोग मुझे बधाई देने के लिए उस औसर पर एक सारोजनिक सभा आयोजित करना चाहते थे यहां पर प्रदीप जी का और योगेंद्र राम जी का सुपर मेंबर सिप्था शुक्रिया आप दोनों का अब मैं आगे पढ़ देता हूँ अन्य जातियों में सिक्षा की अवस्था की तुलना करने के लिहाज से जस्न मनाने का या आयोजन मुस्किल से ही उप्यूक्त अब देखिए इन्होंने पास किया था ना फौर्थ एस्टेंडर तो उसके लिए उनके जो सांथ वाले थे हैं वो सारोजनिक सभाब करना चाहते थे और यह लोग बोल रहे हैं कि पढ़ने में उकम जोड़त हैं बताइए अचा दूसरी तरफ किंतु आयोजन करता होने यह महसूस किया कि उनके समुदाए में इस अस्थान तक पहुँचने वाला का पर्थम लड़का था यह इसके लिए बधाई देना चाहिए कि यह पर्थम लड़का थें उस समुदाए से तो इनको बधाई देना चाहिए बेकुफ लोग कैसी बाते करते हैं तो मेरे पिता जी यह कहते हुए साफ इंकार कर दिया इससे तो लड़के का दिमाग सात्वे असमान पर देखें बैक्ग्राउंड साउंड आ रहा है आपका सात्वे असमान पर पहुंच जाएगा तो यह हुआ फिर वे दादा केलुसकर के पास गए बाकी सब ही लोग जो चाहते थे कि मनाया जाए जो मेरे पिता के ही एक व्यक्तिगत मित्रत हैं उनसे हंस्त छेप करने की याचना की जिस पर वह सहमत हो गए थोड़े से बहस मुहा के लिए बुद्ध के जीवन पर स्वयम द्वारा लिखी पुस्तक की एक प्रती मुझे भेंट की मैंने बड़ी ही जिग्यासा वा रुची से रुची से पुस्तक को पढ़ डाला और पढ़कर अत्यंत प्रभावित एवं द्रवित हुआ मैंने यह पूछना सुरू कर दिया कि मेरे पिता हम सब को बौध साहित्य से परचित क्यों नहीं कराते हैं और हमें माभारत और रमायर पढ़ने पर इतना जोर क्यों देते हैं जो ब्रामडों तथा च्छत्रियों की महांता और सुद्रों अच्छूतों की निस्कृष्टा को प्रतिपादित करने वाले वृतांतों से बारे पढ़े हैं तो यह पूरी कहानी आप यहां पर देख पा रहे हैं कि दादा केलुषकर जो थे उनने जो किताब दी थी उसके अधार पर इन्हों ने बताया कि इनको पहली बार पढ़ा और पढ़ते ही मन में कोश्चन खड़े हो गए हैं कि यार रमायन माभारत तो बेकार चीज है इसक ठीक है ओके ओके एसस जी जैविन को अच्छा इसके बाद से जो है विजे कुमार सौजी का प्रश्न है सर बहुत धम को हटाकर ब्रामण धरम को लाने के पीछे क्या वजाती बहुत धरम को लेकर आगे क्यों नहीं गये हां यह बड़ा खुप्शूरत प्रश्न है कि बहु सबसे पहले तो जैसा कि आपने ये सौंदारे नंद को देखा ही कि इसमें एक प्रशंग आ रहा है इस तरी के प्रतिक काम उता तो ऐसे कुछ दुर्त जो हैं ये जब कबजा करना शुरू कियें बहुत महा विहारों पे तो इनके अंदर की जो कामना थी जो वाशना थी वो ग उहोंने अपने आपको एक खाड़ा किया देवदासी प्रथाकिन होने शुरूआत की इनका सेव मारगा गया इनका वैशनों मारगा गया ये अपने मंदिरों टेमपर में देवदासिया रखना सुरू कर दियें अभी भी कई जगों पर देवदासिया पाई गई है तो देवारी जो बहुत भुँए मीं रखना था ना उनको अधिकार था कि आप जो फीजिकल चीजें हैं जो मेस्टरिंटिक जीजें हैं जो बहुत ज्ञादा आपको सहुलियत देती है वो चीज़ाएं लोग नहीं रखते थे ये लोग समरपन में विश्वास रखते थे इनक सब के बीच में यह लोग रहते थें तो ऐसे लोग जो थें इतने कश्टम हैं और कहां एक ऐसा वर्ग आके बैठ गया वहां पर बहुत भी जो महा विहार वगरत हैं जहां पर सोने चांदी कामबार लगवा के रख रहा है उसको मेट्लिस्टिक चीजों की चिंता है उसको भो लता भरी चीजें लिख रहा है तो ऐसे लोग जो हैं यह लोग सोचें कि यार बुद्ध मारग तो चल नहीं पाएगा क्योंकि बुद्ध मारग में रहके हम लोग ऐसा अगर करेंगे तो बुद्धिश्क तो मानेंगे नहीं तो इनको हटाओ हम भी मौज करते हैं क्योंकि इनोंने देख लिया था बगल पैरलल मेंन के सामने एक्जांपल था अब्रहामी के रिलिजन का इन लोग के पास उधारन आ चुका था नवी दसवी सदी के बाद यह देख रहे हैं ते कि भाई जो उधर से आ रहे हैं अरब से जो मर्चेंट्स आ रहे हैं वो तो चार-चार बीबिया रख रहे हैं और यहां हम लोग बिना साधी सुदा ब्रमचारी रह रहे हैं चलो देवदासिया रखते हैं यह एक मैंने जस्ट इग्जांपल दिया है इनके उस रूप का जो काम वाशना के लिए देवदासिया रखते थे सोना चांदी रखने लगे सोमनात मंदिर लूटा गया तो सोना चांदी अंबार था तभी तो लूटा ना बहुत महाविहार क्यों नहीं कहा जाता है कि बहुत महाविहार को लूटा गया उसी जगह को उसने क्यों लूटा जिस जगह पे सोना चांदी का अंबार था यह दो इनके पीछे इनकी मंसा यही थी कि बहुत धम जो है वह त्याग की भी बाते करता है कम से कम जो ग्रिहस्त है उनके लिए कोई दिकत नहीं है पती-पतनी बेभी-बच्चों के साथ खुश रहें जो समाज है उसके लिए आपको भी खुश रहें कोई दिकत नहीं है जो भीखु होते थे उनके लिए कश्ट था यहाँ प्रामः ध्रम में जो ब्रामः है उसको बड़ा मोज है नीचे के तीनों वर्णों से साधी करेगा जिसकी मन करे उससे साधी कर लेगा वो जो है कुछ भी करेगा पूरा का पूरा पावर है तो यह पू पर्सनल लाव के लिए अपनी जातिकत लाव के लिए अचा इसके बाद से जो है प्रयाक सिंग जी का भी सुपरिष्टी कर था बहुत सुक्रिया आपका प्रयाक सिंग जी अच्छा और कौन आये हुए हैं चले इनसे भी देखते हैं एक आये हैं एक्स्प्लेंड वाइजली इनसे भी बाते करते हैं अचा इससे पहले जो है ललित मखवाना ये लिख रहे हैं जैभेम साइंस चरनी जी क्या जैन धर्म पहले था या पुद्धिजम क्योंकि तिर्थंकर 108 थे जो पहले था उसके बाद 108 में महावीर थें नहीं ललित मखवाना एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी आपको डेट देखनी होगी एक तो महावीर का ही खुद प्रमाड नहीं मिलता है उनका नाम महावीर था इसका भी कोई प्रमाड नहीं मिलता है जो आर्केलोजिकल एविडेंस होता है वो तो खोजना पड़ेगा ना बढ़ी बुद्ध के बुन की बात आती है, इंस्क्रिप्शन की बात आती है, मावीर का क्या है, उनके पहले जो मावीर थे, उनका क्या है, अर्केलोजिकल एविडेंस क्या है, जैसे पुरो बुद्धो के नाम मिलते हैं, बिदेशी जो ट्रेवलर्स आयत है, उनके नोट्स में भी प Facebook University में केवल मूँ खोले सब्द गपोड़े या बोल दे कि हो गया पुरा ना तो कैसे हम लोग मान लेंगे हम लोग ऐसे लोग है ना हम सबूत पोचते हैं सबूत तो देना पड़ेगा ना इनको कि भाया तिर्थंकर ठीक है हम लोग यह नहीं बोलते हैं कि जैनमार्ग जो है वो कालपनिक मार्ग है लेकिन अगर कोई यह दावा करे कि पूराना है तो सबूत देना पड़ेगा पूराने होने का अब आप जो है इंदस्वेरी सिवलाइजेशन जिसका नाम तक नहीं पता है उसमें आप दिखाना सुरू कर दो कि वह यह यह जो है उसमें जैन्त हैं प इविडिन्स नहीं है इनके पास सिर्फ क्लेम है यह चक्कर है अचा एकस्प्लेइन वाईजली से चले बाते करते हैं बता है एकस्प्लेइन वाईजली क्या करना चाहते हैं नमस्कर सर आप कैसे हैं हाजी ठीक है सर पहली बत तो मैं यह बतना चाहता हूं कि मैं बंगला दिश्ट हूं सो मेरी हिंदी में गलतीय हो सकती ए उसके लिए मुझे मुझे माफ कर देना तो सर मैंने आपको दो या तीन माहिने से देख रहा हूं और आपको वीडियो बहुत अच्छा लगता है तो मैं यह बात ब पेंगौल है और पंगलादेश के जो हिंदू है उन तक यह विडियो नहीं पहुच रही है या उनको ये हिस्टरी के बारे में जारा भी इंट्रेस्टेट नहीं है वो लोग नहीं जानना चाते हैं इनके बारे में और दूसरी बात यह है कि आप आप जो बोलते हैं कि जो खुआ बिश्मा में फियल गया ह। जो पाला एम्पेर है उसके बाद और भी रहे है जो बंगलादेश में भी डिस्ट्रोई कर दिया गया है तो सर मैं आपका ज़्याद समय नहें लूँगा सिर्फ एक बात बतना चाहता हूँ सर यह जो थेरवाद है और महायान है इसमें क्या डिफरेंस है जब कि यह बतना चा जो तिब्बत में गये थे तो पहले हम महायानी और बज्रयानी थे तो कि हमारी बंगलादेश में जो बुद्धिस्ट कमोनिटी है उनमें काफी हक तक हिंदू ट्रेडिशन देखने को मिलता है जैसे मेरी जो सिस्टर है जो मेरे माता है है वो कभी-कभी सिंदूर लगाती ह जब हम बाहर की बुद्धिस्ट कंट्रीश में देखते है तो वहां पर शादी के बाद जो है सिंदूर नहीं लगाया जाता ऐसे बहुत से ट्रेडिशन से तो मैं आपसे पूछना चाता हूँ कि अभी तो हम लोग थेरवाद ही बुद्धिस्ट है तो सार मैं आपसे बुद्ध का जो एक्चुल जो पाथ है उसको जनरली थेरवाद के नाम से जाना गया है कि वो थेरवादी है वो लोग जो भिखु भी हुआ करते थे समराटा सुक जिनको भेजते थे उन लोग का नाम भी महा थेरो महादेव थेर इस तरह से थेर लगा हुआ होता था तो थ दिखेंगे कि बुद्ध की मूर्ति बनाएकि उसकी पूजा आर्चना ऐसा करना इसका ज्यादा प्रचलन नहीं है विपशें को महायां जो साखा है उसमें मूर्तियां दि जाती है preference मूर्तिया बनाई जाती है और मूर्तियों की जो पूजा पाठ का जो कारेकरम है वो भी इन लोगों ने बाद में शुरू कर दिया था जो अभी भी continued है और जब महायान जो साखा है इसमें बुद्ध के अलावे भी बोधी सत्व भी होते हैं और वो बोधी सत्व जो है वो महिला बोधी सत्व भी होती हैं और पुरुस बोधी सत्व भी होते हैं और इनके जो चित्र होते हैं उसमें मल्टिपल हाथ हो सकते हैं बहुत सारे हाथ होंगे बहुत सारे सर होंगे जो हेड होते हैं वो हो सकते हैं उनमें हाथों में तरह तरह के हत्यार वगरा हो सकते हैं इस तरह की भी च थेरवाद है वो पाली प्राकिर्त को प्रिफरेंस देते रहे हैं आचाए जो वजरयान साखा है वो महायान से भी आगे निकल गया उसने क्या किया कि मूर्तियों की और भी ज्यादा एक्सपरिमेंटेड मूर्तिया बनानी शुरू कर दी और उसमें बोधी सत्व की तो लाइन बना लिया है अब वो उन मूर्तियों को वजरयान की जो मूर्तिया है उनको अपना ये किसी ने ब्रंभा बना लिया विश्नु बना लिया किसी ने सिव बना लिया किसी ने काली बना लिया दुरगा बना लिया इस तरह से बना लिया है तो यह जो मूर्तिया होती है यह वज पता है सर बट मैंने देखा होगा कि हमारे यहां पे लोग खुद को थेरवाद ही बोलते हैं और दूसरी बात हमारी साइड में ही बर्मा है तो वहां पे भी थेरवाद है बट वहां पे भी कही कही जगा पे जो हे अमर्य रखी हुई है थाइल परसेनलि तॉस पर्सेरी हो पे भाएं ऊनकर जगा पे जो है बुक्रीम century क्यों होते हैं तो उन्होंने कहा थे कि हम प्रतिक की साब से रखते हैं बाकि जो अन्य धर्म है उसका पता नहीं है तो इसलिए आपने बोला कि थेरवादी मूर्ती नहीं रखते हैं बड़ थाइलेंड को केमबोडिया है और मायनमार है और बंगलादिश की सिस्था तो थेरवादी बोलने पोबलादी मूर्ती रखते इसका मुझे समझ में नहीं आया क्या बता सकते इसके हैं हाँ देखिए यहाँ जो पर जो में परपस है वो बीसते उनकी टकराहट हो इसी की ठकराहट है कि वो बुद्ध के कोर विचारों को लेकर चलने के पच्छ में थे और महायान experiment के दौर में था वो तरह-तरह की मूर्तिया बनाता है विचितर बनाता है पूजा पाठ करता है वो महायान चीन में ज्यादा पाया गया ना चीन में जपान पी देशों में ज्यादातर देशों में वर्मा को छोड़कर और सिरलंका के कुछ हिसों को छोड़कर पूरी दुनिया में महायान ही फैला है तो मूर्ति कला जो है न यह पूरे दुनिया में जो जो फैली है महायानियों की ही फैली है फेरवादी जो है यह बाद में यह temple बनाते हैं लेकिन मूर्तिया नहीं रखते हैं फेरवादी अगर कोई रखा है कही पे एक दू जगह पे तो यह कुछ परिवर्तन लाये होंगे लेकिन जो फेरवाद है अभी वह आप वर्वा में जाएंगे तो जितने उनके temple है किसी एक में आपको मूर्ती मिल जाएका दो में वो अलग बात है exception के तौर पहे लेकिन उनके टेंपल में मूर्ती नहीं होती वो घिरवादी कहलाते हैं लेकिन चीन में जाएगा तो multiple मुल्टिपल हेंड वाले या थाइलेंड में जाहिएगा तो मुल्टिपल हेंड मुल्टिपल सर गरूड और जितने भी जो आज हिंदू के देवी देवता जो इन लोगों ने बना रखा है वो सारी चीज है उनका बुद्धिजम का बुद्धिश्ट मूर्तियों में मिलती है वो चीजे पाये जाती है तो यही चीन है अ कोरिया ने बहुत धिफरेंस है मने कहीत तो पर रहा था तो सर जो मैंने देखा हूँआкими कि जो जो जापान और कोरिया ने जो आते है म Revelation से जो आते है न इनको तो असल में बुद्धा के बारे में बहुत कम नलिच होता है, यह लोग, जो है, मैंने देखा था कि एक Japanese लूटुबर है, जो आपके देश में आये थे, याने इंडिया में आये थे, तो पता नहीं कि उनको लोग यहां बोल रहे थे कि बुद्धा हिंदू है, यह वो है, और मैंने देखा कि बहुत सारो बहुत सारे हिंदू लोग इंडोनेशिया और केंबोडिया का अंगर बर्ट इसके बारे में आप कुछ बता सकते हैं, यह जो इंडोनेशिया यह लोग बोलते हैं, केंबोडिया भी बोलते हैं, मतल votre est Asia में जो आ वुझ याद नहीं हरा इनक बता सकते हैं देखिए आप एक चीज़ समझें कि क्या भारत के लोग हिंदू है पहले इसका जबाब दीजिएगा आपको क्या लगता है इनके धर्म का नाम हिंदू है आपके वीडियो से देखकर पता चलता है कि इनके शास्त्रों में ना सानातन वार्ड है ना हिंदू वार्ड है यह लोग तो सानातनी और हिंदू बोलते हैं ऐसा पाया गया है पर उनके शास्त्र में यह दोनों वार्ड ही नहीं है देखिए सनातन तो विशेशड है अगर होगा भी न तो उसका कोई मतलब नहीं है क्योंकि वो धर्म का नाम नहीं है सनातन अगर कोई अपने को सनातन धर्म कह रहा है न तो इसका मतलब वो कह रहा है कि मैं एक ऐसे धर्म से हूँ जो बहुत पुराना है सुरू से चला रहा ह जैसा शुरू में था वैसा अभी भी है, वो ये कह रहा है, नाम नहीं बता रहा है, नाम उसको बताना पड़ेगा, तो नाम वो हिंदू बताते हैं, लेकिन आप ये बताए, इनके किसी भी धरमकरंथ में, या इनके किसी भी जो गुरू थे, किसी ने अपने को हिंदू नहीं कोई यह कह रहा है ना कि भारत के लोग हिंदू हिंदू थे या यह हिंदू थे हिंदू थे ही नहीं ना हिंदू कैसे बुद्धा कैसे हिंदू हो जाएंगे जब यह लोग नवी दसवी दसवी ग्यारवी बारवी चौदावी सती तक में अपने को हिंदू नहीं कह पाएं हैं कि सनातन धर्मी की वो आदी है, आदी और अंत एक ही जैसा है, सनातन का मतलब यह होता है, उसका यह मतलब नहीं होता है कि वो किसी धर्म का नाम बता रहे हैं, कुछ लोग काते हैं कि कोई सब्द जो है न वो शंग्या भी हो सकता है, विशेशर भी हो सकता है, अरे हो सकता है, लेकिन यहां धर्म के नाम पूछा जा रहा है, आपसे किसी सब्द का उसका विसेस्ता या उसका जो है संग्या यह नहीं पूछा जा रहा है, यहां धर्म का नाम पूछा जा रहा है, किस धर्म में, किस आपके फाउंडर ने, किस रिलिजियस टेक्ष्ट ने आपको हिंदू क सब्सक्राइब लेकिन सचाई यह है कि भारत के लोग कभी हिंदू थे ही नहीं हिंदू सब्द ही भारत में कभी परियोग ही नहीं हुआ है यह तो इधर आया है पिछले 100-100-200 साल के अंदर हिंदू सब्द परियोग हुआ है अगर कोई यह कहता है न कि वुद्ध हिंदू थे तो फिर उसको बताना पड़ेगा कि औरिजिनल नाम बताना पड़ेगा हिंदू तो सब लोग कोई नहीं मानता हिंदू उनको बताना पड़ेगा कि वो क्या थे अगर समढ थें तो फिर समढ सभ्यता की बाता जाएगी अगर वो समढ नहीं थें समढ सभ्यता के नहीं थें इंडस वेली सभ्यता समढ सभ्यता की बाता आती है और कौन सी सभ्यता आती है फिर सैव साक्त वेशनो ये आता है अब बुद्धा काल आता है जैनियों का आता है औ हमारे अलबा यहाँ पे हिंदू भी पाये जाते हैं किसी ने तो लिखा होता कोई बिदेशी आयाट ट्रेवलिंग करने के लिए वो भी लिखके जाता कि भारत में हिंदू रहते हैं वो भी कभी नहीं लिखा है उसने अलबुरूनी ने 11 सदी में सबको हिंदू कह दिया सुप ज्यों जो है न यह समझनी पड़ेगे कि भारत का कोई भी धर्म हिंदू धर्म नहीं उनको पहले बताना पड़ेगा क्यों को संपरदाई में यह लोग संपरदाई मानते हैं ना वेश्ण संपरदाई है संपरदाई है इन तीनों को मिलाकर यह हिंदू कहते हैं अपने को जो हिंदू है बुदिस्ट जो है साइट से उनका एक्सिवेशन किया है तो इसका मतलब तो यह होता है कि यह जो खुटको आधिकल से है यह आधिकल से धर्म है चला हुआ आ रहा है ऐसा बोलते हैं इनको असल में पता है यह लोग तो सम्राड अशोक को भी भूल चुके होते हैं हाँ हाँ सम्राड अशोक को इनके बारे में नहीं पता था ना तभी तो बोल रहा हूं न मैं इनको धर्म ही नहीं पता है जो व्यक्ति 11-12 सदी में और जिसकी किताब भारत में आती है 19-12 सदी में उस किताब में हिंदू लिखा है उसके अदार पर कोई अपने को हिंदू कह र भी कैसे हम लोग मान लें यह तब ही हो सकता अजब कोई जो है जब अर्जस्ति किसी दूसरे धर॥म का हो अपना बाबो जी बनाने की कोशिअ कर ओं फुए तो इसलिए है यहां पर प्शक्कर ?zel Svu यहां पर व्ल्ड ऑफ मॉरालिटी जी का एक बड़ा खुबशूरत क्वेस्चन था एसचे सर्ट राइंग तो फाइंड ओरिजिन मेनिंग अफ तवर्ड जम्बू दिपा लैंड ऑफ जम्बू ट्रीज सीम्स अवेडी बेसिक एक्स्प्लेनेशन इस देर मोर टू इट हाँ यह अपने बिल्कुल सही कहा है जो जम्बू के पेड होते थे ना उसी के कारण कहा गया है बदरी जो छेत्र है बदरी नात बदरी के पेड बैरी के पेड जो कहा गया है तो और जामून का पेड़ जम्ही newest बहरत जो है न यहाँ पे जामून और कई ऐसी चीजे हैं जो जैदा जग पे नहीं पाई जाती है जैसे चंदन आ में बहुत क्म अलग जगह पे पाय जाता है तो जम्ही का जो कहा गया है न दीप नहीं होगा अपने दीप पा लिखा प्रवाइब कोई टापू नहीं है दीप है जो लेंड ऑफ जंबू ट्री बिल्कुल सही कहा है आपने अच्छा यहां पर जो है जैप्रकास सिंग जी का भी मेंबर्शिप था आपका भी बहुत सुक्रिया अच्छा जी और कौन आया है चले देखें कोई डिवेट के लिए आया हो कहां गए कमेंट वीरो कमेंट में तो बहुत सारे वीर लोग पहुंझ जाते हैं बस यहां जब डिवेट के लिए बुलाता हूं तो कोई दिखाई नहीं देखा अच्छा यहां पर जो है विवेक खाटे जी का सुपर स्टिकर है पहुत सुक्रिया आपका विवेक खाटे जी और इसके बाद से जो है बलू स्टार जी का भी सुपर स्टिकर है पहुत सुक्रिया आपका बलू स्टार जी इसके बाद से जो है सागर कुमार ये लिखते हैं जै भीमसर सरसाही बाबा पर आपके क्या विजार है देखे साही को बाबा मत बुलाई है ठीक है ना बाबा सब्द जो है एक सम्मानित नाम है हम लोग बाबा साहब कहते हैं साही को भी आप बाबा बना दिजेगा तो उसकी तो आप बेज़ती कर रहा है ना साही की इतनी बेज़ती मत किजिए साही की साही बाबा नहीं है न वो साही के बारे मैं कभी स्ट्रीम करूँगा मैं इन लोगा पोल निकालना जरूरी है क्योंकि ये ऐसे लोग हैं जिनके कारण ने इनको बता है ये मंदिर में बना बनाएगे साही कि आप टेंपल देखिये न इतनी बड़ी बड़ी कौन लोग चला रहे है इन टेंपल्स को किसक लिपावली के दिन पानी डालके तेल जला दीया दिवाली बताइए जो व्यक्ति बहरत में इतने गरीब थे उनको खाना नहीं खिला सकता था मुगलो अंग्रेजु से आजादी नहीं दिलवा सकता था वो जो है पानी को तेल बना दे रहा है और जला दे रहा है बस ये इतनी बात जान गई पब्लिक अब ले पूजा दे पूजा तो ऐसे जो हम लोग के सामने चरितर खड़े किये गया है इनका तो पूरा इनको एक्सपोज करना जरूरी है ना किया जाएगा इसको अचाई यहाँ पे नेच्रल वर्ड भी यहाँ पे लिख रहे हैं सर क्या कारण है कि बाबा साहब ने सविधान में सभी को निस्पक्ष रूप से समान अधिकार देने के बाद भी उन्हें माना नहीं जाता ब्रामःड के अधिन सभी उसी करम में सबसे नीचे दलित क्या लडाई दलित बनाम ब्रामःड है हाँ यह आपने बड़ा अच्छा एक सवाल खड़ा किया है यहाँ पे कि बाबा साहब ने तो कोई भेदभाव नहीं किया उन्होंने तो कॉंस्टिटूशन में शब को हक दिया है बराबर फिर भी उनको उतनी वेलू नहीं देता है इसका कारण है ना कि ब्रामःड जो है ना वो उस पर जो सवाल लोग खड़े करते हैं कि उसकी डीने में ही खोंट है वो बात वो लोग इसी लिए उठाते हैं कि कैसा व्यक्ति है कैसा है जो अपने जाती के जोध करें कि नहीं तुम लोग गरत कर रहे हो यह के भी बाहर निकल के नहीं आता है आके कहें कि भाई दलित लाइफ मैटर्स ओवी सी लाइफ मैटर्स यह के भी कहने नहीं आता है उल्टे उनको बचाने में लग जाता है तो यह सब जो चीजह जब देखने में आता है ना तो ये सब इनके भाई भतिजवाद इनकी जो कर्तूते देखकर आती हैं तो पता चलता है कि इनमें कोई अंदरूनी खोट है, कुछ गरबड़ी है कुछ, ये लोग भारत के लिए नहीं ब्रामःड के लिए जेते हैं, ये चाहते हैं कि पूरी दुनिया जो है ब्रामःड के अगर ऐसा जानते तो भारत की इस्तिती ही नहीं होती, अपने धरमकरंत, इनके धरमकरंत को बाबा साहब ने मनुस्पृति को जलाया, सबसे पहले इनको जलाना चाहिए था नहीं, इनको थोड़ा सा भी पस्चेताप होता, तो ये लोग आगे आते हैं, करते कि बाबा आज तक इन लोगों में, इसे पता चलता है, इनके मन में खोट है, और ये खोट हमेशा अपने बाल बच्चों को परोशते हैं, अब वही खोट से तो भारत में वैमने से बना हुआ है, जहां भारत को साइंस के छेतर में, टेकनलोजी के छेतर में आगे बढ़ना चाहिए, ये वहां पर पता चल रहा है कि कोई मूच रख ले रहा है तो उसको कोई बूली मार दे रहा है, तो ये इनसे नहीं की खोट पता चलती है, अच्छा यहां पर शामला विश्वनाथ जी जो है, इनका भी मेंबर्सिक लेने के लिए बहुत सुक्रिया आपका, और इसके अच्छा जी और कौन आया हुआ है, चले देखें कोई डिवेट के लिए आया हो तो बताएं भाई, अच्छा ब्रम्भा आये हुए है, चलिए ब्रम्भा से बाते करते हैं, हाँ जी ब्रम्भा बताएं क्या करना चाहते हैं, अपनी माइकन म्यूट करें, क्या आप हमें शुन पा रहे हैं ब्रम्भा, अरे भाई माइकन म्यूट करें, सक्षात ब्रम्भा जी यहां पधा रहे हैं और जो है माइक नहीं म्यूट कर रहे हैं, इतना आप लोग खतरनाक नाम लेके आते हैं, कोई response नहीं देते हैं, ऐसे कैसे काम चलेगा, फिर कहोगे कि आप लोग को जो है, इवेट में फिर कमेंट सेक्षन में आप लोग वो बनोगे, कमेंट बीर बनोगे, चले, जब बोलेंगे नहीं तो क्या किया जाएगा, अच्छा, लोजिकली आये हुए हैं, चले इन से थोड़ी बाते करते हैं, जी लोजिकली, क्या कहना चाहते हैं, हाँ, जैषीराम, आप तो सीधे-सीधे डरा देते हैं, बाई सब आप तो, अरे हन्मान जी का प्रूफ मिल गया, जैषीराम बोलना है, बिल्कुल आप तो, सभूत की बात करते हैं, तो सभूत देंगे अब आपको हम, अरे वाप रे आप तो सभूत भी लेकर आगए, चाह चुकन कर देखेंगा तो आपने नहीं देखा हो बगवदारी है को सुबहे रोज तक बीस साल से उचल रहे हैं दो गन्टा सुबहे चलता है हो अच्छा तो फिर आपसका उसका भी तो प्रूफ देना पड़ेगा ना कि हाथ पर वो संजीवनी की जगा पूरा पहाड़ी उठा लाया वो इतना इंटेलिजेंट था कि उसे संजीवनी की पहचान नहीं थी पूरा पहाड़ी अभी एक न्यूस चैनल में गया था भारी एडिटर था गोस्वामी उसको उठाके नाच लिया थ वो खुद ही पहाड़ के समाने को सामी तो पूरा देश को हिला देता है तो उसी को उठा दिया और वो अभी बोला है सब के सामने की क्या तुम मेरी पूंच पाड़ोगे तो जिसका पूंच फोगा उसी को पूंच पाड़ेंगे ना तो फिर आप बोले वो बात करा सब यह सिर्फ कह देने से हम लोग थोड़े प्रूफ मान लेंगे कोई अगर आके कह दे कि अपने देखा हका वे 30 साल से उचल रहा है चाह। सब्सक्राइब कर रहा है उसमें पहाड़ी पूरा है वही तो टीवी में चल रहा है तो साक्षात सब वे समयगी कितना बड़ा है पिर इसका हाथ कितना बड़ा है यहाथ पर उस परवत से दक्षिनेकर ले कर पहुं जाए तो पूछ दिखाई उसने पहाड़ उठाएगा आपके पहाड़ उठाने के बड़ा प्रचलान है कभी कृष्ण जो है बारिस होता है तो वह देखिए निंजा टेकनिक सीधे लगाता है हाथ और नीचे गहराई भी नहीं देखता पत्थर कि कितना नीचे तक पहाड़ है बस पहान को आपने चाता बन अच्छा है आपके चाप देखिए भाता से छा चांच हो हताए लुकस चानर के मतों बार्था में पहाड के नीचे था या फिर उसका सरीर इतना बड़ा था कि पहाड उसके थेली पर यहां एक हाथ पर देख से निए प्रवाइन ने पुरा दिखाया तो था अच्छा तो इसका मतलब कि उसका सरीर जो है काफी बड़ा हो गया होगा हुगा अच्छा इसको मांते हैं साबू को चाचा चौदरी में और हमान जी को माने तकलीफ है अब लोग इतना पैसा देखे इस सुपर में स्पैर्डर में दे आप पिटर से आया था तो कि मान जी अपना साइज नहीं कर सकते चित्र में दिखाता हूं थोड़ा सा चित्र देखके थोड़ा अंदाजा लगेगा कि कितना बड़ा उठा सकते हैं अच्छा यह एक मिनट और एक हाँ में पहाड तो पहाड तो तहीं कितने मुझे तो लगता है कि यह एक्षेकलो नहीं हजारो किलोमेटर लंबा है हिमाले माउंटेन जो है वो तो हजारों किलो मिटर लंब है तो एक पहाड पूरा पूरा परवत सिरा सुरी उठाए थे वो एक को छोटा लगा ले आए हूंगे ना नहीं तो सब पहाड आपस में connected है ना जब पहाड हिमाले जो परवत है वो तो पूरा connected है तो उनको थोड़ी ले बड़ी चीज़ा उस्टेम सत्यूग में बड़ी बारी बात नहीं थी वह लोग खेलते थे उठाल या कहीं भी ले गए लिए यह लिख रहा है कि यह तेइस सो किलो मीटर तेइस सो किलो मीटर बता रहा है इतना मेना थोड़े कियोंगे उठाए होंगे तो पूरा पहाड़ी हाथ में आ गया होगा बीच में अलग-अलग छोटा-छोटा टुकड़ा पठार की तरह थोड़े था हिमाले हिमाले तो पूरा एक स्रीज है ना चैन है आपने गदा गदा किसले थी आपके आप देखे गदा का क्या यूज था दो गदा मारे तूट गया कि आप लॉजिक लगाए यह आप लॉजिक की बात करते हैं लॉजिक नहीं रहा होगा सो किलोमेटर मान लीजिए क्योंकि जड़ी बुटी जो है कोई जरूरी थोड़े कि एक ही जगह पर अगर एक जगह पर आपके पॉ वह तो जिसकी जपी जगह है हम जच्मानी पैनते हैं शड़ा के बात है जिसकी जितनी हिम्मत ऊतना जसक लोड जुकर जासे दोनी तो पहारे उठाएतें अभर उचैते बशस्तियों जितना अलम्द्राह कि बिद्च नहीं होते हैं कि लुक्तितना जूब्हारी फि마 पढ़ेगा न назвated है तो इन outta 10 km पहाड़ी स्रीर कितना किलीटर लंबा होगा इनका कितना इंसान है वो तो उसमें आता है कौमिक्स कुंक भाई हों निकल देखे कमिक से तो उस पर लोग सरदत कर रहे हैं अधर वह सबस्क्किल से एक इनसान से बराबर मुश्किल से नहीं हो पाता है उस्से भी छोटा रहता है नॉर्मल इंसान से बड़ा होता है ना साबू तो यह हमारे बिल्कुल बड़े यह मांजी थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्र ले चले चले के प्रिका दिक्कत है स्वाडर में इतना जाल क्यों निकालता है अच्छे यह बताइए जो पहाड का लेंथ है पांसो मीटर आधा किलो मिटर मान ले तो कमसे का मुझे लग रहा है कि इससे साथ आठकुना तो बड़े होंगे ही यह हनुमान तो उस हिसाब से अगर माना जाए तो तीन साढ़े तीन किलोमीटर लंबा तो यह हो गए हनुमान बनी जाते होंगे तीन साढ़ेतीन किलो मिटर लंबा हाँ आचा तो इतना जब लंबा इनका गदा होगा तो यह गदा जो है किस मैटेरियल का बना था क्योंकि कुछी चीज को तोड़ने फोड़ने के लिए मैटेरियल होना बड़ा ज़रूरी है कौन से एज में थें क्योंकि जो कौपर था कौपर से तो इनसान को तीर बना के जान ले तो इसके बहुत बजार में ना थीस साल पहले प्लास्टिक बहुत मिलते थे खूब सब्सक्राइब को सागत सब्सक्राइब जाएगा अगर कही थोड़ा सा मारा जाए तो तुरुण दब जाएगा उसे कुछ पत्तर अधर तोड़ी तूट पाएंगे भी सौना हो सोना हो गया चांदी होगया कोपर हो गया यह जो मैटल्स होते हैं यह कभी भी पत्थर को या कोई भी हाड चीज को जो है वो नहीं तोड सकते ना इनको इनको नहीं तोड सकते है तो टाइटेनियम का होगा फिर गोल्ड का कोटेड हो टाइटेनियम का होगा वो तो टाइटेनियम की खोज इनने कर ली थी और गया जब पुस्पक विमान खोज लिया तो ट जो है खकंचर बंदे हुए थे उसमें रमाघ्यड जो है उसमें लिखा हुआ है कि चार जो खचच जूते वुए थे और वह खचचड जो है उड़ते थे और तब विमान जो है उड़ता था इसे वो उड़ने वाला रत था जिसमें खचर जूते हुए थै और वो खचर ऊड़ते थे आज कछ लोग जो है वो समझ लेते हैं कि बैचरा मन की गति से उड़ता था चला जाता था तो यह उड़ने वाला खचर उधार में कहां से लायत है यह उसी यूग में था उसके बाद लुपत हो गया जैसे आप इविलूशन होता है ना तो आप खुझी तो बोलते हैं कितनी सारी प्रजात्या के लुपत हो गई तो क्या वह खचर लुपत नहीं हो सकते तो कितनी प्रजात्या लुपत होगे नाजारों प्रजात्या लुपत हो गई तो उसमें से ब्लचर और बीथा तो предлаг hyung ते कि मामा भीNow भाइबाई होगे उनके यज़े वह और भी तो बहुत सारे लोग थे लव तोBen इसे गंजल होने चाहिए थे यह रक्षसों के पास ही ऐसा खंचड कि था वो इनकी मनुस्मृति उसमें तो साफ साफ कहा गया है कि भाई वेद जो है वो सिर्फ ब्रामण रही पड़ सकता है और किसी को पढ़ने का अधिकार ही नहीं दिया फिर राक्षस वेदों का कैसे क्याता हो गया था पंडित था अच्छा रावन पंडित था ये बात समझ में आती है लेकिन एक बात नहीं समझ में आती है कि पंडित था तो उसकी जो बहन थी सुपना कारू कैसे हो गई उपंडित हो गया भाई आप जो बहन ही उरक्षासी हो गई उसका नात कान काट लिया तो वर्ण से होता है ना वेद पढ़ने पर ब्रामण थोड़े होता है नामकरण तो बच्चा होता है तभी नामकरण हो जाता है यह सब जूट आप लाते हो जनम से कुछ नहीं होता हो जो करम से होता है तो रामण ने बाद में वेद पढ़े तब पंडित बने आचा ठीक है लेकिन मान लीजिए कि रामण जो है उसका जो वो था जब जनम हुआ तो मनुस्पर्ति में तो साप साप लिखा है कि बच्चे का जनम हो तो उसके दस्वे दीन जो है दस्वे से बारहवे दीन जो है उसका नामकरण करना है और जो बच्चा ब्रामण का बच्चा है उसका ब्रामण युक्त नाम रखना है सर्मा सरनेम लगाना है जो छत्री का बच्चा है उसको बल सूचक नाम रखना है वर्मा या सिंह लगाना है और जो ये है और भ कुछ ऐसे बढ़ना है दसका सोचक क लगाना है पहले से निरधारित हो जाता था तो रůड मनुश्डेशिया नियम था या वेद का कौन सा नियम था कि एक भाई जो है scoring शसे मनुश्ड कि पढ़ लिया वेद highly नहीं पढ़ward तू रक्षषी कैसे बन गई को तो सरनेम लिखाई नहीं नहीं वह न है यही तो सवाल है ना उसका बेटा का नाम है मेगनाथ उसका बेटा का नाम है वो संजे भी सैद नाम था उसके बेटे का अच्छे नाम था अच्छे अच्छे उसके बेटा का नाम है उन सब का भी सरनेम नहीं है तो राक्षस भी जो है बरामड भी है उसका सरनेम नहीं है अच्छा बालमिकी का भी कोई सरनेम नहीं है रा ब्रामर है, कोन रक्षाषी बन गया, कोन धेवता बन गया, किसे पता लगाने थे। करम से, करम से. अचा, करम से. सर नेम का कौं सिर्ट आप लोग ने गुछा आई है, ये तो. उसे करम से होता है, जिसका करम देखी है, और उसका हbourgट कर लिजाए बस. अच्छा तो जब करम से होता था तो जो निसाद पूत्र था निसाद पूत्र जिसके यहां ही गया था राम गया था तो उसका चरडधू के पानी पी रहा था वो जनम लिया था तो कौन सा ऐसा करम कर दिया कि वो निसाद का हला गया राम ऐसा कौन सा करम कर दिया जनम लेके कि वुराजा के हां जनम लेते ही वो छतरिय भी बन गया अत्यरह साल की सीता से उसका साधी भी हो गया तो बाल वीवा था पहले अंगरेजों ने नियम लेक्ट है उससे पहले तुक्ष्म के जिकात है अंग्रेज नहीम लेकर आहें लेकिन और जैसे ङkeiten तो च। साल की थी ना छे साल की उम्र में उसके अपने साधी करा दी आए तिरह साल का राम था उसे साधी करा दी कितनी गलत बात है वह유 तो आज कल भी होता है पहले हां गहां जादी हुआ है उसके बात से बारा साल रहे हैं आजब वहां से बनवास हुआ जब 18 साल के हम हो गए तब फिर जू है वहां से हम यहां पे आए हैं तब यह बताए मुझे कि अपहरण करने जब आया यह कौन अपहरण करने आया यह रावण पहरं करने आया तो रामण आपहरं उनको बनवास कितने साल का हुआ था है रा गए तो गुरु कुल में पढ़ने का गए थे तह नहीं गए नहीं नहीं गए नहीं आरे नहीं आए रमानार सागरने दिखाया था ना वो रामानान सागर ने दिखाया था तो वही तो एक आत्रा नहीं तो वही एक नहीं नहीं तो वही पता है न हमको पूरे दुनिया को अब रामान खोल के पढ़ने कुन बाठेगा वो तो सुकुर है रामानान सागर का लोगों को रामान पता लग गई और बीरा बीरा चोपड ना कि तो न हूं विश्वामित्र उसको ली जाता है सिंट्छा देने के लिए राम को लक्षमन्स को और जब ले जाता है तो छौछा देने के लिए तो रास्ते में उसको ताड़ का वद कर देता है वह दोनों also सबस्क्राइब करते हैं उसके बाद से है किया करता है के शीद्य लें लेके चला पढ़ाई पूरा करके थोड़े आया था वो तो उसी में था ना अपने गुरू के इसांथ तक गुरू ही उधर से उधर लेके चला गया कि भाया चलो हम लेके चलते हैं ना एक दम सही पर आप आप कहना चाहते हैं कि जो रमायन में अरुन गोविल किरदार निभा रहा था वो बड़ा हो गया था इसलिए हम लोगो भी बड़ा मान लेना चाहिए अब आप सही पकड़े हैं और जो उसमें टीपे का जो ती यह और या क्या नाम था दीपाइब आदि नाम था उसका सिटा का जो रोल कर रहे थी वो भी बड़ी दिख रही थी इसलिए हम लोगो यह मान लेना चाहिए कि वो दोनों बड़े थे कि हम लों remaining night विकी था ए तो यह जिसका जो मैंने को आप जो भी जैसे विकीपीडिया है आप एडिट कर सकते हैं आपकी मरजी आपकी कलपना मतला आपकी कलपना तक वह लिमिट है बस स्काइज दे लिमिट तो आप तहीं भी स्टोडी गुशा सकते हैं अच्छा एक और बात है भी डिसकाउंट चल रहा को अभी जो आप सनातनी बनेंगे न आतिनी बनने के लिए वेद पढ़ना जोड़ी है वैसे तो आठ जार पर मिलता है वेद का सेटब यह क्या उन्सों में लोगों के पास खाने के लिए उनको राशन देना पड़ है वेद पे कॉपी रैट था क्या वेद व्यास का तो फ्री में बिलना चाहिए वेद तो तो जहां पर असी क्रोड़ लोगों खाने के लिए राशन देना पड़ा फ्री में वह लोग से सनातनी कैसे बनेंगे यह बड़ा देखे यह आपको बताना पड़ेगा फिर यह आपका पच्छ है कि आप लोग जो है वेद पर रॉयल्टी ले रहे हैं जब वेद व्यास जो फासोष्ण कर रहे हैं तो सब्सक्राइब अब जिसकाउंट दिया है ना मतलब बहुजन जो है वह बने वैदिक वह बने हिंदू वह बने सनातनी पैसा भी देखे आप पैसा देके आप बनाएंगे पूरी दुनिया पॉंप जो है मुसलिम जो है वह फंड जारी करते हैं इ इतना बोलते ना तो कोई खृत्ता ही नहीं है आपके कारण नहीं हो रहा है यह आप उसकी कमाई करवार हैं एक जाड़ा अचा कोई नहीं पढ़ता था हमने जो है उनकी कितावे बेचवानी सुरू कर दी बईया किताब खोल खोल कर लोग पढ़ना शुरू कर दिये तो इनको वो असान सवाल है उनको मुश्किल सवाल चाहिए जैसे आम कैसे काटते हैं अगर मैं तो इजी दी सवाल पुछता हूं तो मेरे को लेते नहीं वहला आप क्या सवाल पुछते हैं इजी और जारा चोटा मोटा सवाल बड़ा सवाल पूछिए कि आम कैसे खाया जाता है अच्छा एक चीज मुझे बताईए कि मान लिजे कि आप लोग जो है इतना सारा बात मानवता की करते हैं लेकिन मान लेजे कि उतना छोटा उम्र था सीता का छे साल का तो उनकी बहन भी थी मांडवी नाम की एक बहन थी और उनका भी साधी जो है बाल उम्र में लच्छमन से क अफ़की लेजार ने के लिए exports that बचाने के लिए खरचा बच जायेका , एक घर में चार जो है वह है वह सही है लेकिन सीटा तो चली जंगल मैं अब बाकी की जो तीन भाने थी उस में से दू तो अपने पती के सांत रही एक जो लड़की थी मंढवी वो ना अपने पती के साथ रही या ना अपने माबाप के साथ रही उसके बारे में आप लोग उसको निया देना पड़ेगा justice for mandatory यह खड़ा करना पड़ेगा यह बताई यह दूसरा चलाना पड़ेगा किसी का साधी होता है तो सुरू के 12 साल 14 साल कितना इंपोर्टेंट होते हैं होते हैं बिलकुल अपने भाई के लिए राम ने दिया उसका समझ में आता है लेकिन हम लोग मांडवी का क्या करें उसने उसका क्या करें उससे तो पूछे ही उसको सजा दे दी गई आप जो है उसका वो होना चाहिए ना उसका भी तो कुछ बात होनी चाहिए लेकिन उसकी जो बीबी है जो मांडवी उसको साधी क्यों की या फिर अच्छा वीडियो कॉल कर लिया होगा सैथ अच्छा वीडियो कॉल कर रहा है अरे देखिए वीडियो कॉल की सुईधा तो महाभारत में आप लोग लाये थे ना जब संजय जो है वीडियो कॉल कर देता था सीधे कुरुचेतर में रमायड में यह टिकनिक नहीं ला पाया थे आप लोग पहले थे कि बात में थी इसमें बढ़ा डाउट है इसमें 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 पहले रख लीजिए चोड़िए आपको डाउट ना महाभारत पहले थी और वीडियो कॉल आ गया था अब रमान में भी आ गया हो गया विए फोगया प्रोब्लम देखिए इतना इतना आसानी से और आपने खुद ही बोला कि वीडियो को ला गई थी तो मैं तो आपकी एसाब से चल रहा हूं जब महाभारत जो है उसमें उसमें जो है चर्चा आ जाती है रमायड की और रिसी मूनी दोनों में बड़ा जल्दी जल्दी है चलिए इसका भी जबाब आपसे लेही लेता यह बताइए मुझे कि जो अगस्त है जो दुरवासा है और और भी कई सारे रिसी है इनकी रमायड में भी चर्चा आती है माभारत में भी आ जाता है और माभारत में पहुंच जाता है इस चक्कर क्या है हनुमान भी रमायड में आता है माभारत में पहुंच जाता है तो य मैं देखा था वो दारा सिंग महारत में भी आ गया था किया बात कर रहे हैं आप आपके प्रेमी है उनसे बोलिये ना उनको बोलिये ना आपके तो बहुत प्रेमी है वो जो यह है जो बाले मिकी है उतकार रहे है उत्तरकांड में और जुन बकाइदा से लड़ा रहे है उत्तरकांड को जब हटा दिया जाएगा तो फिर तो रामड को जो यह लोग बताते हैं कि बलतकारी था फिर बलतकारी कैसे रह जाएगा रामड जो ब्रामड है उसको जो बलतकारी लोग बताते हैं उतरकांड पर प्रचिपत हटा दिया जाएगा तो बलतकारी तो फिर महातमा बन जाएगा ना उतो राम से अच्छा बन जाएगा फिर अब हटा किसे सकत कर रहा है उसमें जो है जो जो है जो है जुटा जो है कुट्त ग्यान दे रहा है जो आपका प्रचिप्त सर्ग है जिसमें स्री राम के द्वार पर करयार्थी कुट्टे का आगमन और स्री राम उसे दरबार में लाने का आदेश देते हैं इसको प्रचिप्त माना गया है दूसरा एक माना गया है प्रचिप्त सरग जिसमें कुट्टे के प्रती स्री राम का न्याए इसकी इच्छा के अनुसार उसे मारने वाले ब्रामः को मठाथीस बना देना और करोणपती नहीं खेलेंगे के बीड मैं के बीड को करोणपती नहीं खेलना है आप समझ रहे हैं हम आप जो करेंगे अच्छा आज उन्हों नहीं आगा आप जो राम तो वो उत्तरकान में तलवार कहां से आ गई तो वो पैटिबल नहीं है वो विल्कुल साफ मजर आ तो उसको उटाना पड़ेगा यह फार्मूल है जो पूरी रमायन में जो चरित रहा है उसका उसके साथ जो इसको उटाना पड़ेगा वो मतलब मिलावट का ठीक है चलें आपने काफी बताया और कुल मिलाके यहीं निसकर्स निकलता है कि जिनके पास कोई भी सबूत नहीं है मूँ खोलना है सब्द गपोड़ना है टीवी सीरियल देख लेना है कुछ भी दिखाया जा रहा है एनिमेटेड बस वही प्रूफ हो सब्सक्राइब करें तो वह उनको की मतलब नहीं था वह तो बोलते हैं आपता में अफसर तो वह मर्केटिंग उनके पास बहुत लंबी साड़ी बनाए थी गिनिस रुकों में सारी रिकॉर्ड आया था तो वह उसकी मर्केटिंग करने के लिए तो बताए उनको काम हुआ कि नहीं हुआ यह बहुत बड़ा काम हो गया बस तीर किसी ने मार दिया और तीर जो है लग में आता है कि बहाई जब पांचों पांड़ो जब हार गया बीबी हार गया लड़ाई में तो बीबी हार गया जमीन जैदाद हार गया सब स्कीह बहुत बताया है अगर जो बाइडन है ना अमरीका करास्पती उसकी बहु का चीरनन होगा उसके वहां पर यूसे के पार्लामेंट में तो क्रिशन जी आएंगे ये रिवील जी ने बताया है ये सनातनलोजिक है जो अभी जब घटना बोलते है ना जो भी होता है अगर जो बाइडन की पुत्रवदू को कचीरनन होगा पार्लामेंट में और सारे से असान सब्दों में असानी से आ सके अभी भगवान का बचाओ इन सब्दों से होता है जो पॉसिबिलिटी ज नहीं होती है जहां पर उसके घटने के कोई चांसे नहीं है या ऐसी कलपना है जो ही नहीं सकती है उस तरह की कलपना करके भगवान का बचाओं कागज पर हुआ है दूसरा जो है फिर कागज पर ही होगा जो भी है मगर आप इसका तो वह मतलब यह तो सनातन लॉजिक है यह क्रिशन जी का लॉजिक है कि वह कब आएंगे मतलब एक ऐसा लॉजिक है जिसकी पॉसिबिलिटी नहीं हो वहीं पर भगवान है अभी भी भगवान इतना सुलब नहीं है कि वह दिखाया जा सके या आ सके बस अपने को अभी भी बचाया ही जा रहा है सिर्फ ऐसे उधारण देके जो घटेगा ही नहीं चले अब लॉजिकल यहां पर लिख रहा है सर आपको इंस्टाग्राम पर एक फोटो भेजना है तुनि को थोड़ा शेयर कीजिए अच्छा ओके ओके टीक है इसके बाद से यहां पे जैसरी राम आये हुए हैं तो इनसे भी छले थोड़ी सी बाते करते हैं जैसरी राम से अच्छाई से पहले जो है राम मनुहर जी यहां लिक रहे हैं हनुमान जी जब लंका में मच्छर के साइज के होकर घुसे तब वह उनकी लंगोट कमर पर कैसे र जी आपने परशन पूछा है तो यह तो वह वाली भी बात हो गए ना कि जब वह अपना सरीर बड़ा किये होंगे जब बड़े हो जाते हैं तो फिर उनके जो लंकोट है वह भी बड़ा हो जाता होगा नहीं तो फिर तो फट जाएगा अगर नॉर्मल रहेगा फ्लेक्सिव होती थी कि वह छोटा रूप पकड़े या बड़ा रूप पकड़े उतनी फ्लेक्सिबल हो जाती थी उसकी पैंट तो भया हनुमान जी पर भी तो यह कोश्चन बड़ा अच्छा दागा है आपने कि अगर वह मच्छड बन गए तो क्या मच्छड के लंगोड जितनी जाती थी जब बड़े हो जाते थे तो क्या वह बड़े के स्किल हो के उतनी बड़ी हो जाती थी खुशूरत प्रशन है आपका और यहां पे जो है वाइपस इस्टूडियो यह लिखते हैं एक गड़ा हनुमान के हाथ में एक गड़ा यह सृधा वाला अच्छा एक गड़ अले देखें यह क्या कह रहे हैं जैसरी राम हाँ जी बताएं क्या कहना चाहते हैं कि जी बोलें अपने माइक अन्म्यूट करें कि जैसरी राम से जो आईडी आई है वह अपनी माइक अन्म्यूट करें और बोले क्या कहना चाहते हैं देखिए यह जो है ना इनको जूड़ा गया तो यह कुछ बोल नहीं रहा है अलेसं कि ऑप लोग आते हैं आप अनको है ब्रामठा बनके आते हैं शूज की नहीं देड में तो आहें दीवेट के लिए दिखाओ मुझे यह करो उद्कर दिखाओ जब जोड़ा जायगा तो आप लोग बोलेंगे नहीं कैसे काम चलेगा भी अब यहां पर क्या हम लोग इंतजार करें क्या करें बताएं जब कुछ नहीं बोलेंगे तो क्या किया जाएगा अच्छा जी ये और कौन आये हुए है यहां पर कृष्णा भूशन पटे लाए हुए हैं चले इन से बाते करते हैं जी क्रिश्णा भूशन बताएं क्या करना चाहते हैं हाजी जैवीम पूशन आपसे यह था जैसे सब मुझे बुद्धा की कोर नॉलिज के बारे में पढ़ना है तो वह सोर्स क्या होंगे और अगला कुश्चन में इसके बाद कुछ हूं देखिए आपको कोर नॉलिज जानना है बुद्धा का तो आपको जो है न जितने आर्कियोलोजिकल साइट्स हैं जो बुद्धिस्ट प्लेस के उनको एक बार आपको विजीट करना पड़ेगा क्योंकि बुद्धा का ज्यान जो है न वो किताबों में नहीं छुपा हुआ है बुद्धा का ज्यान जो है न वो समाज में छीपा हुआ है उन जगों पे उन सिलालेखों पे वो उन चीजों में आपको मिलेगा कि आप लोगों की प्रेक्टिस देखेंगे ना जो लोग प्रेक्टिस करते हैं उनसे भी आप बुद्धा का ज्यान नहीं सीख सकते हैं आप जो है किताबे पढ़के भी बुद्धा का ज्यान नहीं सीख सकते हैं, आप सरवे कीजिए सब लोगों का कुछ कमन पॉइंट्स मिलेंगे आपको, जैसे चार आरिय सत्य मिल गया, श्टांगिक मार्ग मिल गया, प्रतित समुत्पात मिल गया, निवाना, इनको आपको थो गौड और इश्वर की जो बात आ रही है, इस जैल नाइन टी भी है, इस पर मैंने छे साथ स्ट्रीम की है उनके बारे में, उनको भी थोड़ा-थोड़ा आप देखियेगा, तो आपको थोड़ी जनकारे मिल जाएगी, किसी, किसी, किसी भी किताब को पढ़के आप एक्ज वेदों की आलोचना की गई है, क्योंकि कई लोग ऐसा कहते हैं, कि इनकी बुक्स में वेदों की आलोचना ही ये सावित करती है, कि उससे पहले वेद थे जी, क्रिश्न भोशन पटेल जी, इसका उतर मैं पहले भी दे चुका हूँ, आज मैं फिर बोल देता हूँ, जो बौध मार की किताबें हैं, जो मूल, जो किताब तिपिटक मानी जाती है, उसमें वेदों का कहीं कोई उल्लेख नहीं है, ब्रामान के वेदों का कोई उल्ले रहे, वो वहाँ पे वेद का मतलब अनुभाव है, इनके वेद से कुछ लेना देना नहीं है, क्योंकि इनके जो वेद हैं वो चार तरह के वेद हैं, रिग वेद है, यजूर वेद है, साम वेद है, अथरो वेद है, और ये चारों में अलग-अलग बाते हैं, किसी में करम कांड की बात आ रही है सब में अलग अलग बाती है अगर कोई वेदों की चर्चा करेगा न तो वो इनके उस सेक्ट को उठा के कहेगा उनकी चर्चा करेगा कि रिग वेद में ये है करम कांड की बात उठा के करेगा कि आपका जो अथर्व वेद है इसमें जो करम कांड है या फिर जब आपका यजूर वेद है, इनकी बात करेगा, सामवेद की बात करेगा, इनकी बात करेगा, वेद सब्द की बात नहीं करेगा, वेद सब्द पाली का सब्द है, जो सब्द ही पाली का है, उसका ब्रामडों से क्या लेना देना, उसमें वेद ये सब्द थोड़े होता है तो वेद जो है जहां पे जो चर्चा है इनके वेद की नहीं चर्चा अनुभाव की वहां पर बात हो रही है एक जगह सब्द आया है विज्या वी आधा जवज्जा तो विज्या सब्द को कुछ लोगों ने वेद बना दिया है तो यह आपको समझना पड़ेगा कि व वेद की चर्चा आई है तीन वेद की चर्चा है त्री विज्या की वेद भी नहीं त्री विज्या की चर्चा आई है तो या तो यह साबित करें पहले कि इनका चार वेद है कि तीन वेद है और या तो फिर यह साबित करें कि इनका जो वेद है वो वेद उस समय नहीं कहा ज आता था यह साभित करें पहले तब हम उस पर डिसकसन करेंगे कि इनके किसी वेद की चर्चा जो है तिपीटक में आई है तो यह पूरी तरह से यह गलत जी क्योंकि मैंने बहुत बहुत जना अंदोलन से जुड़े जुड़े लोगों से यह चीज सुनी है कि बुद्दा से प इसमें कोई देखिए आपका डबल साउंड आ रहा है आप लोग थोड़ा सा सही करके आएंगे न सिस्टम तो ऐसा प्रोब्लेम नहीं आएगी देखिए इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि कौन लोग क्या कह रहे हैं मैं कभी भी नहीं कहता हूं कि कोई व्यक्ति सही कह र मैं किसी नेैसा घाल में करने का पर्यास किया है बताने का पर्यास किया है क्योंकि सब लोगों को यह रटा दिया गया बता दिया गया कि वेद्पुराने हैं तो जिनने कभी नहीं पढ़ा तो अग्यृटहर о हो और वो अगर अगुवा ब्रामड हो वो बताए कि भई उसमें ना वेद की चर्चा है तो लोग उनके मान लेते हैं कि अच्छा यह अपने साइड वल रहा है तो सही बोल रहा होगा यह भी चीज होता है तो इसलिए मेरा यह मानना है कि आप कूर किताब उठाए देखिए कह होगा पर एक स्ट्रीम लेकर आईए है हां लेकर आऊंगा मैं है हाँ क्यूंकि एक कथा कथी तेक योग गुरू अपने इंडिया में घूम रहा हैं बने जो कहते हैं कि उसका ब्रामणी करण करके कहते हैं कि बहुत सारी चीजे हो सकती है योगा से तो उससे जुड़ी अच्छा इसके बाद से जो है अब कौन बचे हैं ब्रंभा आये हुए अच्छा ब्रंभा को तो सैद एक पर लिया था मैंने इनोंने कुछ बोला नहीं था तो ब्रंभा जी आप नहीं बोल रहे हैं तो आप थोड़ा बॉक्स खाले कीजिए ना ताकि जो और बाकी लोग है हैं वो लोग तो आ सके हैं जाजी और कौन है आये हुए हैं मोनो जोए आये हुए हैं चले इनको भी थोड़ी बाते कर लेते हैं जी मोनो जोए बताएं क्या करना चालते हैं जैभीम सर्व सर यह आजकल इस पर एड़ आ रहे हैं यूट्यूब पर काफी एक अमीश त्रिपाठी करके हैं एक महाट पुन्नी यह रमायाड को मतलब जैसे ऑथेंटिक बनाने में लगे हैं कि जैसे इनका कोई एक्चुली सबूत नहीं है तो इनके वीडियो में ऐसे दिखा रहे हैं क जो राम सेतु असल में जिसका नल सेतु है असली में वड़ने उसको मतलब ऑथेंटिक दिखा रहे हैं और ऐसे सबूत मतलब सर यह हो सकता है कि जैसे आजकल यह सरकारी टोनियों कि हैं तो मतलब नकली सबूत प्लांट कर दिये जाएं इन मतलब जूट धर्मों को जी नहीं इनका कोई भी सबूत नहीं है इनका एक भी सिंगल सबूत नहीं है राम सेतु पर तो कुछ भी इनका सबूत नहीं है कुछ भी नहीं है यह लोग उसमें क्या दिखाएंगे यह लोग क्या करेंगे जगहों का नाम बताएंगे उन सारे जगहों की खुदाई एक्सक्वेशन अल्रेडी हुई हुई है और वहाँ पे सारे प्रमाड बताये गए हैं कि वहाँ पे कहीं पे 2600 साल 2700 साल पहले जो है इंसान के रहने के प्रमाड नहीं है सबूत नहीं है इनका आयोध्या की पूरी खुदाई हुई है इक्सक्वेशन हुआ था अयोध्या का इनके स्रिंगेर पूर जो बोलते हैं उसका इक्सक्वेशन हुआ इनका जो है भर्दवाज जो अस्थान बताते हैं उसका भी हुआ यह जो चित्रगुप्त चित्रपूट बताते हैं उसका भी इक्सक्वेशन हुआ कहीं पे भी 3000 साल प पहले शुरुवात किये थे तब यह साई यह सावित करती है कि उस समय ऐसा लगता है कि इंसान बसना शुरू हुए थे राजमहल और बड़े-बड़े यह कुछ परमाण नहीं है तो जब तो 3000 का सबूत यह नहीं दे पार草 है उन जगहों पर इंसान तक के होने का उस किताब में नाम नाम पर पिछले 1000 साल के अंदर आया ह्वह रही वो नाम भी 2000-3000 साल पूरा ना नहीं है जिन जगों का इनके किताबों में वर्णन है तो ये डॉकुमेंटरी में भी जो दिखाएंगे न वो सिर्फ मुर्ख बनाएंगे बेवकूफ बनाएंगे लोगों को और अमिस्त्रिवाठी का कठा चिठा उठाएकर देख लीजिए ये मेश्वपोटामिया की सभ्यता में भारत को कहा गया है इन लोग को पता था वहां का इंस्क्रिप्शन पढ़ा जा चुका था उससे सब्द को उठाया और इसने संकर सीव को जो है इनसान बना के अपने किताब में डाल दिया अमिस्त्रिवाठी मेहुला भाई सर्च के कोई भी ब्रामण जो है कुछ एक दो सब्द उठाके कुछ परोस्ते आस्था के भूखे लोग आंकम उनके बिलीव करते हैं फिर इसने जो है और भी इसी तरह की चीज़े अभी इसने जो है सोहेल देओ पर एक किताब लिखी है राजा जो सोहेल देओ है उनको जो वह भी अपना दावा ठोकती है तो सभी लोग अपना दावा उन पर ठोकते हैं उसका इसने ब्रामण करने के लिए उन पर भी एक किताब लिखी है अभी की है और अब जो है यह इस पर पहुंचा है राम से तूपर तो इनका हमेशा से ही प्रोपगंडा रहा है कि यह लोग कुछ न कुछ प्रोपगंडा खड़ा करेंगे हमेशा करते रहेंगे इनके अंदर कभी मानोता क्यों नहीं जगती है इंसानियत या यह सही चीजे रिशनाल्टी क्यों नहीं जगती यह बड़ा आश्चर्ज और सूध का भी सह है इब्रामण पढ़े लिखकर भी ऐसा क्यों क हां तो कोई बात नहीं न इनकी तो डिस्कावरी हो नेश्नल जीघराफी हो यह चैनल के नाम बढ़ा होने से नहीं मतलब है वह तो पैसे लेते हैं न वो उनको तो लोग यकीन करेंगे हां वो पिए आ अरे तो डिसकावरी क्या भूत प्रेत नहीं दिखाती है डिसकावरी ह गया नेशनल जेग्रॉफी हो गया यह लोग भूत प्रत नहीं दिखाते हैं यह बाला जी में विश्णु का ओतार तक दिखा देते हैं यह इनको पैसा चाहिए यह क्या कर रहे हैं इनकी पूरी जो है जो अंतराष्टी जो विरादरी है मैं बता रहा हूं यह पूरा इनका प और उस तो किसी को पता भी न चला जैसे इनको दिखाना होगा बाला जी तो यहां के लोगों का मानना है कि यहां पे विश्णु जो है आकर और बाला जी के रूप में और यहां पे आठ दिन तक या दू महीने तक यहां प्रोसे जा रहे हैं इस तरह से यह लोग अपना खे तरन दीजा था उसका भी ब्रामणिक रंग किया उसको दिखाद गोड़े कर नहीं और बज भेज़ह को सबूत नहीं मिला है मान लेना चाहिए इस पर जो है जा रही है तो पूरी देश की जनता को तो बर्गलाने वाली बात हो जाएगी है कि मैं जूट के ही संसार को जीना शुरू कर देंगा एक सब्सक्राइब अगर पड़े लोगों से भी ऐसे मतलब बाते सुनी जाएगी तो आम जनत बना लेता है बना लहीं लेता है बाकी कई देशों से आगे भी है भारत लेकिन इनको पता है कि हम लोग जो है साइंस में काम कर लेंगे इनको पता है कि ब्रामभड वर्ग का एक वर्ग जो है वो साइंस में काम कर लेगा एक पिढ़ी है हमारे यहां जो थोड़ा बहुत कि इसी तरह रट पूड के लेकिन बाकी की जनता जो है वो साइन्टिस्ट नबने वह आके न पढ़े उसको खासा के रखना है यह सारा काम जो हो रहा है न जो टीवी पर दिखाए जा रहा है चाहर टीवी कौन देखता है इनके बच्चे आए इसपीस बन के जो है देश को देख वर्ग देख रहा है इनको दिखाने के लिए बात हो रही है कि तुम लोगों को इसी में फासे रहना है राम में बताई यह OBC की जब है इनको फासाने के लिए तुम लोग हों लोग करेंगे तुम लोग इसमें फासे रहो इस है यह सब्धार पत्प्ति है तो उसके साथ काई सरी चीज़ें जैसे उनका संगीत है तो हमारे धर्म में मतलब जैसे के नारत को इन्होंने इकतारा पगड़के दिखा दिया, इकतारा बहुत सिंपल ही बेसिक है, तो और उसके लावा कोई वादियंतर की मिलता नहीं है, खाली सरस्पती के हथ में बीड़ा दिखती है, वो भी एसा वादियंतर है, जो खाली तारों से बचता है, बाकि इस लेकिन ऐसा देखने को मिलता है कि जब जो यह था आज से 2627 अमरपाली की जैसे बात करें हम अमरपाली लिक्ष्वी इन जगों पे तो वहां पे नगर वधुए होती थी और निर्थ के कला और इस तरह की चीज़े थी यहां पे फिर मुस्लिम सासनकाल में तेखा गया कि तांस हुआ था लेकिन जो है इन में कोई खास वह नहीं देखा गया ब्रामण धरम जो है इनके इंद्र आपसराओं को तो नचाता था बगल में गीत शंगित वजाने का कोई जिक्र इनका नहीं मिलता है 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 तो वह सब्सक्राइब नहीं मिलता है क्रिश्ण की बाशुरी है तो वैसे कोई नहीं हो रहाँ है यह लाकोश अ सवाखिएं का जो विडा है वो भी काफी नया है वो तो मुलिम सासन का मुझता है चाब टांसें जब बजाता था वसेड जो बज़ाते थे कालखंड या उस पाद काध का है थीक है, हो के मोननो जवाई कि अच्छा यहां पे कुछ सूपर चाइट पाई थी इसको भी tब तक पढ़िए प्रमोधभारत सी यहां पे इनका स्टिकर था बहुत शुक्रिया आपका कर इब और इसके बाद से जो है भारत फूषंजी का भी सुपर इस्टिकर था आपका भी बहुत सुक्रिया और कोई डिवेट के लिए हो तो भाई आ जाए या डिवेट के समय आप लोग नहीं आओगे कमेंट वीर बनोगे कैसे काम चलेगा भाई कोई कमेंट वीर हो तो बताएं भाई उनको यहां पर ले लिया जाए अच्छा यहां पर यह कोई छत्री आये हुए हैं डिवेट करेंगे चले इनसे डिवेट लेते हैं हाँ जी बताएं च्छत्रिया क्या कहना चाहते हैं हलो हलो हाँ जी हलो बताएं मुझे इतना याद नहीं रहता है आप बताएं क्या कहना चाहते हैं कुछ कहना हो तो बता दीजिए राजपूत राजपूत अच्छा जी आप कास्टियस्ट वेक्ति हैं क्या नहीं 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 मैं human रख लिया हूँ नाम भी हो मेरे को आड़ होना था तोड़ा डिवेट क करनी है आपको तोड़ी आपकी बाते लॉजिकल मुझे लगती हैं लेकिन मेरे को अभी कुछ दिर में बताऊंगा ता अनलॉजिकल भी लगने लगेगी उसकी आप चिंता मत करें थोड़ा सा रुकें यहां पर यहां मनिश वधान जो है यह लिखते हैं जैभीम सबको जी यहां पे जो है सम्मयक जो है उन्होंने लिखा जबर्दस्त कॉमीडी है हां बहुत सुक्रेया आपका जीर इसके दैसे हम्राबली क्या कहना चाहते हैं क्या कहना है आपको आपकी हिसाब से यह हिंदु धर्म कभाया था ठाप वो तो मैं बता चुका हूं कई बार बता चुका हूं जाके आप देखिए वीडियो 171 देख लेजे साइंस चलने के उस पर पूरा डिटेल में बताया है मैंने कब आया है जो अपना गूर्जर प्रतिहारा जो डाइनेस्टी थी वह कौन से रिलेजन को फॉलो करते हैं बताइ अगर हिंदू है आप यह बताइए मुझे कि मुसलिम जो होता है क्या कहता है अपने को कभी कहता है कि मैं सुन्नी हूं कि सिया हूं बता होगा ना कि मुसलिम से जब आप मिलते हैं वो आपसे क्या कहता है कि वो सिया है कि सुन्नी है क्या कहता है बताइए अरे मुसलिम तो कहता है न कि मैं सिया हूं मैं सुन्नी हूं अच्छा आप जो है कट्टर राजपूत से राजपूत बने राजपूत से आप हिउमन बन गया है बढ़ा परिवर्तना रहा है आप में तेजी से मैं जाती वद्धी नहीं हूं मेरे को सवाल है आपसे उस पर डिबेट करना है हाँ तो बताइए ना गुर्जर परतिहार जो है वो क्या थे अपने को क्या लेखते थे देखे गुजर परतिहार पूरी सब जानते हैं कि हिंदू ब्रहमन धरम पॉलो करते थे अज गुजर जो लगाते हैं वो क्लेम करते ना वो मेरा राजाता क्याना में उनका या परमार करके कुछ है कि यह बताएए आपको यह कैसे पता चल गया कि वह हिंदू थैं अरे उनके बारे में लिखा हुआ है उनके बारे में किस ने लिखा है कब लिखा है अरे यह इतियास में लिखा है लिखा गया है कब लिखा हर्सवर्धन के बाद आयते हर्सवर्धन तो सेवंथ सेंचुरी में थे ना उनी के बाद ही आयते गुजर पतिहारा मैं बता देता हूं अपो डेट हैं पता दीच्छे पांडर और गुजर पतिहार नागा बटा वन एट सेंचुरी और सेंचुरी एट अच्छा एड़्ध सेंचुरी में आए तो सेवंथ हर्टी में आये थे तो वो हिंदू बन गये आके यहां पर किस से लड़ाई किये थे एड़ सेंचुरी में आये थे तो यहां पर हर्षवर्दन को शायदा राकिया इस्टैबलिश हुए थे हर्षवर्दन को कहां से हरा देंगे इतनी उकात ही नहीं थी हराए था ननीचे सवथ इंडियनों वाले वह कहां हरा पाय था सवथ इंडिया में हराया तकि इंडिया में इधर आके हराया था कि अधराया हराने का मतलब क्या होता है कि व यह उसके देशा में गय थे यब इनके स्मग्या कि अलगे मिया थे घुक्षल लोटे हो उसमें उसने बुद्ह बोला है जो फेला है कि कोई बुद्ह हर्सवर्धन का नाम तो बुद्ध देव ऐसा तो कहीं नहीं मिला है अब वो हर्सवर्धन के कालखंड से भी ने मैच करता है वो जो इंस्क्रिप्शन है कुछ और कह रहा है और वो यह कह रहा है कि वो इनके ऊपर आक्रमण किया था तो इन लोगों ने अपने वो बचाया था यह नहीं का रहा है कि यह उनके देश में जाके उनको हरा के आया था ठीक है ना ऐसा कोई चर्चर नहीं हुआ था अब बताइए हमें कि भाई गुर्जर प्रतिहार जो है इनका नाम गुर्जर प्रतिहार क्यों है अगर यह हिंदू थे भारत में आके क्या हिंदू बन गए थे क्या यह सुन रहे हैं आप हमें देखिए इनकी आवाज भी नहीं आ रहे है हलो हलो हाँ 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 बोलिए मैं बोल रहा हूँ कि गुजर कतिहार इंडिया के ही थे भारत के ही थे अच्छा भारत के थे कौन से राजे के थे भारत के थे तो मीर भूजर आजाते हैं मीर भूजर आजाते ना कौन से राजे केटेमं बताएज़ा यह गुजरात सैड्स जा साइठlt रा किुजरात साइड में हय सैवं इह इससंचुरी में इंकर बड़ा इंपर था हर्श वर्दन जितना रहेगा tam कौन से धम का पालन कर थे थे एट कौन से सथी के थे एट अच्छा ऑच्छ अच्छा नाइन सेंचूरी एक मिनट आपका जो है एक फोटो यहांपे मिला है जो 9th century का है जो मध्य प्रदेश का है और ये गुजर प्रतिहार वंस का है ठीकिये ना इसको बता morals प्रतिहार 9th century ज्राहिए इसको देखिए तो ये कौन से ही तो बजरयान ही लग रहे हैं एक मिनट दिखाता हूं थोड़ा आपको धुर दुझारा हम ना फोटस देख है थोड़ा परा चलेगा पूरी दुनिया तो सबको हिंदू ही बता रही है सुप्रियम कोड़ तो सबको हिंदू ही बता रही फोटो देखिए तुझरा ये जो मूर्तिकला होती है ये डाकिनी और तारा जो वजरयान साखा है उसकी होती है और ये पालवंसी जो होते हैं जो 19th century में जो बनाते थें बुधिष्ट थें उनकी ये परंपरा है ये ही परंपरा अब ही आई है न अंगरेजु के समय में पहले ये डाकिनी और तारा जाने जाती थी इसका पूरी तो यही आपका चक्कर है ना आपको अपने लिखा है नहीं बाबर नामा में लिखा है यह मैंने नहीं बोला है मैं इस अब वादी इतने हलके पूरूफ नहीं देता हूं अब जो है आप जाकर सिरीज देखिए जिसमें हिंदू हारों की जो बात आई है लोता की है क्यों हारा है जिए कि इन सबका भी मैंने जिक्र कि रखिया है उसको देखिया न तीनों फिलियों को आपको पता चल जाएगा ये देखिये पहले ये मूर्थी देखिये न इसकी ये जो मूर्थी है यहाँ पे ये पूरी वजरियान साखा की ये मूर्थी है और ये उपर यहाँ पे जो औरते आपको यहाँ पे दिख रही है उपर दोनों साइड में उपना हुआ इस तरह का महिला सांत महिआ दिखाएगा पुरूस के सांत जो है पुरूस वाला दिखाएगा यह पहचान होती है और देख रहा है इनका जो सर देख रहे हैं जो पीछे जो धाल भी बना हुआ है कमल के पत्ते की तरह दिख रहा है और तलवार इसमें घुसा हुआ है यह तो यह परंपरा जो है न पूरी तरह से वज्रयान की है यह गुजार परतिहार जो है कॉन कांँ आबर को श्राता तही तो बाबरrets यहां पर मुगरू का वं से थोड़े चलց पाता बैटल ऑ बैटल ऑबयाना जहते हैं बताए न किरा रहतुथ क्या बात कर रहा है तहीं कौन से इन्वरसीटी पढ़ा दिया कि नो सांगा की हालत यह हो गई थी कि वो जो है उनको लेकर भाग गए थे सब यूद चला और वो जो है उनके उनके जो है नहीं बेटल ऑफ बयाना कौन से आप उससे पढ़ रहे हैं आप सेर कीजिए न मैं यहां दिखा देता हूं आपको फिटीन ट्वेटल ऑफ बयाना 21 सब्बर सन बताइए फिफ्टिन ट्वेंटी सेवन जब यह गए थे बावर को वो करने के लिए और उसकी तोप देहके इन लोगों के होस्त पाक्ता हो गया बात कर रहे हैं आप बैटा लोग बयाना की बात करिए तो वही तो मैं पूल रहा हूं ना मैं किसी और की थोड़े बता रह कि अरे नहीं जीतने के बाध से क्या होता है जितने के बाध से राजा को लेकर भाग जाना होता है क्या लोग लोधी को चला गया था कि लोधी तो ऐघ्राधी हरा दिया था लोदी को महरे दिया था थोड़ा रुखयां करीब एक मेने पता चल सब्सक्राइब ऑड्रकिची 15-15 कमई हुआ होगा 15将स कि बटीचे वहा होगा विट्टल आफ जो खानवा है ना उसी में हुआ था राणा सांगा जो है उनको उनको एक ही होगा ना और थोड़े लोगा तो एक में जीत गये एक महार इक कैसे बाप बोल रहे हो अरे भाई साब यह कोई जीत उत नहीं गया था आपके राणा सांगा की यह हालत हो गई थी कि उनको अपनी जान बचा के भाग नहीं पड़ गई थी क्या बता रहा है आप पढ़िए ना आप यह जो ऑफिशल डॉकमेंट से भारत सरकार के थोड़ा रुके हैं भारत सरकार का जो ऑफिशल जो डॉकमेंट्स त्यार किया है कई तिहास कारों ने उन्होंने साफ साफ लि उनको जान बचा के भाग नहीं पड़ी गई थी लड़े थे आठ गंटा लड़ाई भी हुई थी आठ गंटा में पैर उखड़े गए साम हुआ और तुन भाग नहीं करें आरे कुछ दिखा दीजें आप हल्दी घाटी में आप महराना परताब को दिखा रहे हैं आप रणा सांगा की मौत कैसे वोई थी जड़ा बताये हमें वह बता हूं चोटिल हो गए थे बैटल तो किसमें चोटिल हो गए थे बेटल आफ खानवा चोटिल हो गए थे अचाए बैटल अफ खानवा किससे हुआ था तो बाबर से हुआ था चोटिल निकाला गया नहीं तो वहीं पर साब प्था प्धार सक्राइब करें दूबारा आया अच्छाक कहां पे बताएं तुजव रहा हमें बैटल ऑफ खानवा खानवा है कहां पे बताइए तु मुझे एक मेंट देखना यह राजिस्थान में हो का और कहां हो गराना संगवाई की तु राजते थे थोड़ा लोकेशन दिखाए ना यहां पर हम यह दिखाते न सब लो भरतपूर डिस्ट्रिक ऑफ राजस्थान भरत जिके और बाबर चोह है वहांसे यहां पर आ गया लड़ने के लिए हार गया होता तो वहां से यहां आपाता यह अगर यह जीत गए होते तो इनका तो उस पर सासन होता वर्वा जी जाता है उसका साथन होता है न वहाँ पर कि डिली से आ रहा है इसका मतलब कि डिली पर ऊसी का सासन तहारा नहीं था वो कहां से इत्षां सब लोग पढ़ते हैं कि फेबरौरी में हार गया मार्च में जित गया जित गया तat ये मर भी गए ऐसा नहीं हुआ था ऐसा मत कीजय वहाइसाब आहिसा आते आ हैं कभी जो है रजपूत बनके आजाते हैं और यह वहीं दो तीन चीज चीज डिंखे अब ही गए यह अब यह अब यह कि आपका लास्ट कोई पॉइंट लास्ट कोई पॉइंट हो तो बता दीजेंगे ज्यादा समय नहीं दे पाऊंगा अगर को और इस signature की बारे मीं लेखे गया क्या बताइए मुझे लिखके गया है आप sploda कि अरे उसने किसी का चर्चा नहीं किया है आपके नर्वेद का चर्चा किया है तब तो करेगा ना कोई रिलीजन होगा तब तो चर्चा करेगा पूरे इंडीका में रेशनल बंदा नहीं था आपके पूरे इंडीका में उसने बुद्ध के अलावे और किसी की चर्चा ही नह ना अगर कोई आपका होता है अगर आपको और सब्सक्राइब यह पर रवल को बुद्धिश्ट होगा उसर आप यह सब चीज मुझ से आपके इंक्वाइरी आप क्यों करते हैं आपके पास कोई फोस्पूरूफ हो की वह हिंदू हो तो लेकर आई दिखा दीजी हम लोगों अगर मेरे को सवालों के सारे जवाब मिल जाएंगे तो फिर यह सब मैं छोड़ चाड़ दूंगा बुद्ध की रहा पर मुझे जाना है ना जिसको बुद्ध के मार्गे पर चलना है वह अपना देखता है समझता है और चलता है उसमें कोई नहीं है चले बहुत लोग है और लोगों से ही बाते करने हैं अच्छा जी इसके बाद से जो है यहां पर इसमाइल मुहम्मद आये हुए हैं इन से थोड़ी सी बाते लेते हैं जी स्माइल बताएं लोगों सर हाजी बोलिया तो सब्सक्राइब है अच्छा है अच्छा ओके शर्मेरा वेकार निए बताएं दो सब्सक्राइब इसमें तो बहुत ही बटी हुई राय है ब्राह्मेंस के बारे में चले गए ओके ब्राह्मेंस के बारे में अगर कोई ऐसा व्यक्ति जो अपने को ब्रामण घोसित किया है यहां का मूल निवासी है तो अगर उसका मैच कर रहा है जैसे मैच किया है भारत में तो बहुत मिस्रा तिवारी और और भी कई सारे हैं इनको तो माना गया कि यह सबसे बाद में लोग आये हुए है और तोनि जोसेफ ने तो लिखा भी है कि तिवारी ब्रामण जो है वो सबसे बाद में आये हुए यहां के ब्रामण है ऐसा भी लिखा है बहुत सी और भी किताबे हैं जो जैसे जो ब्रामडू की किताबे हैं इवन के दारनाथ पांडे जो हैं उनकी जो किताबे हैं उसमें बोलते हैं चेहरे मोहरे का सब दिखाते हैं हर जगा पे कहां के ब्रामड जो हैं किस एरिया से मैच करते हैं यह सब भी दिखाये हैं और ब् कुछ और भी प्राइश्ट वर्ग आया या रोमन भी कुछ आ गए ग्रीक भी आ गए वो सब आके ब्राम्हड बन गए इस पर आप डिवेट कर सकते हैं यह डिवेट का टॉपिक हो सकता है ठीक है ना अनावस्य गुरूप से कुछ लोग जो है ब्राम्हंस को बुद्ध से पहले अस्थापित करने की कोशिश करते हैं जिसका एक सिंगल प्रमाड तक नहीं मिलता है तो यह डिवेट का भी सहय है लेकिन मैं इस बात पर एगरी करता हूं कि डिने अगर मैच कर रहा है बाहर से और जो सबूत मिल रहे हैं तो उसको बाहरी कहने में कोई सक नहीं है लेकिन हमारा यहां पर जो कारेक्राम होता है हम लोग इस मुद्धे पर नहीं लड़ते हैं कि कौन बाहरी है कौन देशी यहां पर हमारा जो में फोकस है वो काश्टिजम जितने भी लोग भारत में चाहें वो मुस्लिम हो इसाही हो यहां के मूल निमासी हो या कोई भी हो वो अगर कोई वैचारिक मतभेद रखते हैं जातिवादिता रखते हैं यह रखते हैं वो कोट भी नहीं करेंगे जो भी दवावी लोग है अच्छा यहां पर जो है और भी कुछ लोग आये हैं यहां पर अजीत यादो आये हैं इसे फोड़ी से थोड़ी आपके नडबल साउंड आ रही है तो या तो आप बोलके खुद को म्यूट कर लिजिए या आप इसा करें कि आप अपनी बात ने एक बार में कह दीजिए तो अपना म्यूट करेंगे तो आप अपनी पूरी बात कह दीजिएगा तो काफी हील्प मिलेगा हम लोगों को कि प्रियंबल में क्या चीज है और क्या उसमें बूड बातें हैं और उसमें क्या चीज हम लोगों जाननी चाहिए तो काफी हिल्प मिलेगा सर उसमें जाने के लिए जी प्रूसीड करें सर ओके जरूर जरूर मैं देखूंगा उसमें प्रियंबल भी देखूंगा और फी एक दो जगह पे बताया गया है सजेशन आये हैं कि वहां पे भी हमें अपनी कुछ कारेक्रम करने चाहिए तो देखूंगा मैं अल्टिमेटली टाइम चीजें हैं लेकिन जो भी चीजें हैं उसको मैनेज किया जाएगा जितनी ज्यादा जागरुपता हो सके उसको फैलाने का प्रियास किया जाएगा जी जी सर्थ टेंक यू अच्छर इसके बाद से अच्छा सुजाता भी आई हैं चले इनसे भी थोड़ी सी बातें ले लेते हैं जी सुजाता जी बताएं जी सर जयभीम नमा बुद्धय सभी को प्रियादय के अधियु आपका लिंक देने के लिए सब से पहले तो हाँ हाँ बोलिए बोलिए कुछ आज कुछ एस्पेसल है नहीं सर अच्छा ओके सर साई बाबा पर कब से प्रश्ण पूछ रहे थे हमारे सभी सुनने वाले तो साई बाबा जो थे वो 1957 में एक जंग हुई थी अंग्रेजों के साथ तो वो पेंशन पर थे साई बाबा जी और ओके ओके हां तो यह जंग वो हार गए थे और इसलिए भाग कर उन्होंने सादू का भेश ले लिया और उनका रियल नाम शाय से नाना सहाग पेश्वे था अच्छा यह इंप्रमेशन पक्की है हां सर नाइंटीन एटीन किव्टी सेवन नहीं यह ख़बर पकी है कि उनका नाम नाना सहाब ही था जो साई महराज थे जी सर अच्छा जी आच्छा ठीक है चिक करूंगा फिर में इसको ओके ठीक है हां हां बोले बोले सर अरेबिक जबान जो है तो वो कहते हैं कि आस्मानी गताब हो कि दूसरी कोई बोले पुझा तो Hayır जबान है तो आर्ब疫 जबान की जो टेक्सबुक होती है उस पर कोई ही किताब नहीं रखने देते हैं जी सर दूसरी कोई अगर भूल हो तो हो है मिक नहीं देखे आरेबिक मतलब विक कोई भी किताब हो या फिर कुराल या कुरान क्या बात कर रहे हैं यहाँ तक की बात कर रहे हैं veligny आर्वी जो है वो कोई ओपरवारी या जो आस्मानी लेंग्वेश नहीं है अर्भी जो है वो काफी बाद में आई है अर्भी से पहले तो हीब्रू चलता था आप अरब का अगर कोई स्टडी करें न ध्यान से तो जो अर्भी का जो स्वरूप है मुहम्मद के समय में वो भी अभी आगे चलके वो हुआ है थोड़ा सा विक्सित हुआ है और डेवलप गैसे तो काफी आज लैंग्वेज होती है न वो काफी परिवर्तन हुई है और इब्रहमिक डी्यम में सबसे पुरानी हिब्रू माना जाता है यहूदी इज्रायल में आज भी हिब्रू चलती है लेकिन रिव्रू जो है आज की जो हिब्रू है इसको इजराइलियों ने डेवलप किया था 1948 में दुबारा इसके पहले वाला जो हिब्रू था वो थोड़ा सा अलग था पूराना एंसियंट हिब्रू था वो टफ है और ये इन्होंने नया फिर से बनाया है ताकि आज के लोग उसको समझ सकें और उस फेथर लोग हैं उनको थोड़ा सा समझना पड़ेगा इन चीजों को गलत कर रहे हैं वो जी सर और कुरान पढ़ते वक्त भी बावजू होना जरूरी है ऐसा कहते हैं और सर पर मतलब बाल नहीं दिखने चाहिए सर के यह तो गलत चीजें हैं यह इसको हम लोग नहीं मानते हैं इसको कोई भी अगर कोई धर्म जो है कोई भी धर्म हो X Y Z, वो अगर किसी भी तरह के महिला को कोई परतिबंद लगाता है या वो अपने तरफ से यह बात कहता है कि उसके किसी किताब में लिख गया है कोई 500-700-1400 सो दूहजार साल पहले जो है कोई कहके चला गया है इसलिए तुम आज की डेट में करो कोई महिला करे या पूरूस करे तो हम लोग उसको जो है ट्रेडिशनल मानते हैं उनको हम लोग मानते हैं कि यह लोग पुराने लोग हैं और उसको हम लोग नहीं मानते और मैं अपील करत कि किसी को भी नहीं मनना चाहिए उनको पुराने चीजों को पुराने हित्र से सहेज कर कि हां पुराने लोग ऐसा पूर पूछ लिजिएaden सिर्वकाइशन कि मैं जानने चाहतीं उस्वेशन मेरा एजुकेशन क्या में एजुकेशन मैं पर आप समझ ada कि जो भी इंडिया में जो इस में ली चांए है ओक थ्क हुआ हैं औक सूजाता जी अगर वेद ने लिखे हैं तो एक ऐसा सवाल आता है इस वर ने अगर वेद लिखे है तो इस वर पढ़ा लिखा भी जरूर होगा तो वह कौन से स्कूल में पड़े होंगे या उस समय कौन कौन सी होगी और उन्हें किसमें पढ़ाया होगा और उनके पास कौन सी डिग्रिया होगी तो इस पर आप बोलिए हाँ ये ये तो बिलकुल आपने सही सवाल किया है कि जब लोग दूसरे लोग ये क्वेश्चन खड़े करते हैं कि आप लोग कैसे सवाल खड़े कर देते हो जब ये कहते हैं कि आपने दो चार साइंस की किताबे क्या पढ़े लेई आपने दो चार ये चीज़े पढ़े तो आज के समय में उनकी फिर प्रसंवीता क्या है उनकी आप चरचा क्यों कर रहे हैं छोड़े लिखे लोग हैं जो साइंस कह रहा है उसकी आम मानेंगे फिर उसकी कोई यहां पर जी ओके सुझाता जी मुनी शब्द जो है तो वह जापानी है या भारतिया है मुनी सब्द भारतिय सब्द है समराट रसो के इंस्क्रिप्शन में कई बार आया हुआ है तो और जापान में जो बुद्ध मार्ग है वो पहुचा है फिफ्थ सेंचूरी के करीब में तो यहां पर मुनी सब्द उससे पहले इंस्क्रिप्शन में इसा से 200-300 साल पहले पाये जाते हैं तो मुनी सब्द भारत का है ठीक है ओके सुजाता जी चले तैंक यू अच्छा इसके बाद से और कोई बचा रह गए क्या धम रतना आये हुए हैं इन से भी थोड़ी बाते ले लेते हैं जी धम रतना बताएं नमस्यार सार यह आपका पैक्राउंड इतना क्यों सब्सक्राइब रहा है साउंड कि सार में थोड़ा काम काम पर हूँ काम का ठीक है अच्छा फ्री हो जाइए का तब बात कीजेगा या कोई बात हो तो बोल दीजिए नहीं से मैं बोलना चाहते हैं था कि हमारे बंगलादेश में जो बिक्कू लोग होते हैं दो तरफ कि तो बिक्कू लोग के वीवाग जो निकाए होती है एक अमरपुरा निकाहे और सियम निकाहे होते हैं तो सियम निकाहे जो बिक्कुगर्ण होते हैं वो लोग थोड़ा आराइन्य में रहते हैं और अमरपुरा में निकाहे के जो बिक्कुगर्ण रहते हैं वो बिखार वर्मा के रहते हैं तो इन दोनों जो विचार धारा है तो यही मैं बोलना चाहता है अच्छा ठीक है ठीक ओके ठीक है धंबरतना आपकी किसी दिन फ्री होके बात किजिएगा बैग्राउंड साउंड आपकी ज्यादा आ रही है अगले बाद फिर आउंगा ओके अच्छा कनिस्क भी आये हुए हैं इनसे भी कुछ बाते रहते हैं जी कनिस्क बताएं जी ठैक्यो साइथ जर्नी जी अच्छन में बरको एड कि आपने मैं भी सुन रहा था स्रेक्षिन में आपकी बात हैं तो आप जैसे अभी एक आयवे थे हैं तो बीच में तो वह कह रहते हैं कि जो पोराने जो थे अपने इंडिया के अंदर वह वादी यंत्रोकार इतना अ मैं दो डूल रहे थे सानस्ड्य नाम है और बुद्र की शांस देखा मैं अचलमैं कब देखा पहली बार इसनमी अब ही आज ही देख रहा था चुनमैं तो मीन अचाइस रिए टोपी का नाम लिखा हुआ था क्या यहां पर लिखा हुआ था आप चैनल का नाम थोड़े चल रहा है यहां टॉपिक चल रही है ना यहां पर नाम तो मैं लिखा हुआ है तो यहां टॉपिक भी तो चलता है एक चैनल मैं तो सर्ब्सक्राइब तो अपको गरम हो रहा है यही मैं पूछ रहा हूं कि आपको इसमें दिक्कत क्या रही है तो प्रशने पूछा तो उसका आप जबाब देता है ना आप उसमें आपके बार बार यह कर रहे यह कर रहा है और आप सईयंस जर्नी है मैं यहां पर वीडियो चला रहा हूं दो अगर आपके पास लिंक गया तो यह वीडियो का सजेशन गया होगा वहां पर साइन्स जर्णिंग नहीं वहां पर इस टॉपिक गया होगा जिस टॉपिक का नाम था कि भाई ब्रामर धरम जो है कब से अस्तित्तों में यह यहां पर इसकी चर्चा चल रही है तो आपने कहा कि भाई आपका जो है है रेशनल वर्ड तो आप में कहीं कोई डाउट है कोई अंदर कुछ भासा हुआ है कुछ दिक्कत है तो वह बता दीजिए तो उसके बारे में प्थोड़ी सी वह कर लिया जाएगा चर्चा कर लिया जाएगा फिर हम टॉपिक पर बाताएंगे ना करने के लिए तो जो था अब बात ने करूंगा आपको इतना जल्दी में क्यों है आपको मैं भगात रहा नहीं हूं कि आप इतना जल्दी में है अराम से थोड़ा बात कीजिए थोड़ा आराम से बात कीजिए पानी नहीं पीली जी अगल-गल में रखे हो तो इतना भाग क्यों रहें है आप जो है रिष्णनल वर्ल्ड को बता रहें कि सांजर नी आप खोज क्या है है जुँट भी आप बोलते हैं फिर आप भाग भी यह है कि मैने हिम्दु धरम क्या है कौन सा उचल मैं हिंदु धरम इसको बताने में खूड़ीया नहीं ब fabrics चाहते हैं बता यह क्या पूछना क्या चाहते हैं वह बोल रहा है कि हिंदु धरम में और उसमें उसमें अंतर है इसा तो मैंने कुछ बोला ही नहीं आज तो हमारा जो टॉपिक चल रहा था वह चल रहा था हमने तो अभी बहुत आपके अंदर दिकत क्या है यह बताइए फले पहले तो उसको समधान हम लोग दे सके दूसरे का आपको बोलना है तो वो जब आएंगे तब बोलिएगा ना दूसरे का मैं क्या बोलूगा यहां पर ने जो दूसरा को यहां है आप मुझसे कोश्चन पूछना है तो पूछ लेजिए मैंना थोड़ी कर रहा हूं आप कहां बोलना दे रहा है तो आते आप कहते कि मेरा कुछ लेते हैं जब आप आपको सवाल पूछना था तौ आकर सवाल पूछे होते ना तो सवाल सब्सकार के वह यह जीत नी पाहिते हैं थीक है मैंना कि जड़ीर है उस वर्ल्ड के लेवल के इतनी चीज़े उसमें विखसत हो नहीं पाई थी है ना तो यह बातों सब लोगों को दिखती है बड़ मेरा सर इसमें को संगी है एक्शल मैं कि अगर आप यह क्या रहेगा कि फिर आप लोग उसमें क्या कर रहते हैं आप कौन है यहां आप कौन है आप लोग आप ञें हम लोग बुद्धिष्ट थे और यह कर दो अक पर हो कि आक प्र टूसरों को बंदूग पर कंध्रा ना यह खुल कर दो आप लोग कौन थे जब आप दूसरे से सवाल खड़ा कर रहे हैं कि दूसरा कोई बुधिष्ट था तो पहले आप ना बताई आप कौन थे तब तो पता चलेगा ना कि कौन नहीं क्रियेट किया कौन क्रियेट किया आप जो है मुझे आप लग रहा है कि आप में कुछ दिक्क हाँडवे बुलिए आप को विसे में अपना थे आप प्रक्ष एपर सुनी ही तो रहे हैं आपके सुनी ही है है ही आप बोल रहे हैं कि ही हिंदू थे तो बताइए न आ हैं कितने साल पहले हिंदू थे कोण से धरम घ्रंद ने आपको हिंदू कहा है कहां से आपको पता चला कि आप हिंदू थे धूड़ा बताए तु हमें जर्गारि नई रुक चेहीं प्रिएक मिनट आपने जो सब्द घूबंग पूछ Caitlin ना वही क्योष्चन ठीक मैं आप से पूछ रहा हूं आप लोग आप ल setups को को आपने कहा दिया बुधिश्ट तो मैं पूछ रहा हूं कि रेश्ट क ώन थे आप फिर कौन थे आप खरने कहा है अप भी हिंडू थे आप पूछ रहा हूं कि आप हिंदू थे तो बता दीजे सबूत दीजिए किसे हिंदू थे पहले आप आप भी जाह सबूत कीkenntि कि आ फिर मैं आपको जबाब के देता हूँ कि यह लोग आपने किलियर कर दिया है कि आप लोग बुधिष्ट थे तो जौ आयते पूछने उनको अपने बुदिष्च बना दिया सीधा सा सवाल है की आप कौन इसका आप क्यों नहीं जवाब दे रहे हैं मुझसे बार-बार क्लियरिफिकेशन मांग रहे हैं देखिए जिसमें दिक्कत होता है जिसमें थोड़ा सा अंदरूनी गरबड़ी होता है वो आके सुरू में ही उसकी सबसे पहले जो है उसकी फटती है इस बात पर कि आप लोग कैसे साइंट्फिक रूप से कैसे धार्मिक गरंतों का बखान खोद दे रहे हैं सबसे पहले आप लोग की इस बात पर जलती है जो जली आपकी तो वो सुरू में ही सबको समझ में आ गई थी फिर आपका दूसरा कोश्चन्हा गया कि आप लोग आपने बुधिष्टों को कहा आप मैर्प्रास नहीं तो फिर आप लोग आप नने कहा हिंदू वहाग क्यों रहे हैं नाम लिए है कनिर कोन था के अट कश tai fruits बात को घुमारे हो अपने सवाल पूछा था यहां पे बात कहां से घुम जाएगी आपका तो सवाल है ना जबाब आपको सुनना है यहां घुम कहा रहा है आपने अभी तक जबाब ही नहीं दिया कि आप अगर पूछ रहा हूं मैं अगर आप सुन पा रहे हैं तो बता दीजिए कि आप हिंदू कैसे थे उस समय क्यों इतना बता दीजिए के सब्सक्राइबं आया का ृफ आप यहसे रहेंगे की यह रहेंगे तैक है जी है आप हिंदू कैसे थे इसका जवाब देंगे अप जब आप देंगे तो फिर बताईए या फिर ऐसे ही रोते रह जाएंगे आप हिंदू कैसे थे आप हिंदू कैसे थे आप जो हमसे बात अपनी जो गाता है उससे नहीं बात हो पाती है या तो आपको कुछ जबाब भी देना पड़ेगा आप सोच रहें कि केवल आप जो है आके एक दो कुछेंगे और भाग जाएंगे और मेरी सुनेंगे ही नहीं तो मैं सुनाता भी नहीं हो इतना मेरे पास समय भी नहीं होता है क्या आपा क्योंечат पूछते ऐसे तो आपको भी जवाब देना पड़ेगा मैं भी जवाब दूँगा आपको भी देना पड़ेगा अर्शी चीज का फॉलू लुट करते हैं तो आप यहां बने रहेंगे नहीं फॉलू करेंगे एक तरफा राग गएंगे तो फिर आप यहा कर दा था अच्छा ओके बताएं बताएं क्वेस्चन सर बहुत जड़ा थे अभी तो कुछ एक दो ही याद आ रहे हैं मुझे आप से पूछने थे एक तो ये था कि जैसे ये इनके जो शोज होते हैं रमायन हो गया महावारत ऐसे जो भी ये टीवी पर हमने देखे थे जब हम कि जो कपड़े होते थे जा उनके जो सर पर जो भी जूलरी वगार होते थी जा जो आर्मर वगार नहीं दिखा थे ये गोल्डिन कलर कर होते थे उसका कोई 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 हिस्टी कोई आर्ची ऑलोजी में भी कुछ पाया जाता है कि वो वैसे इन्होंने कही से कापी कर लिया है हम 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 विल्कुल उनका हर चीज कौपी का है ना उनका हर चीज का कौपी आपने एक चीज ध्यान दिया होगा चाणक्या जो सीरीज इन लोगों ने बनाई थी उसमें चाणक के जो कपड़े पहनाते थे ब्राम्ड़ों को सफेद पहनाते थे और बहुत भिक्वों को जो पहनाते थे वो पहनाते थे जो चीवर होता था वो गेरुवा पहनाते थे अच्छा आज की डेट में आप देखेंगे तो चीवर जो है ये पहन रहा है ब्रामिन्स जो है वो वाइट भी पहन रहा है और वो भी पहन रहा है गेरुवा हाँ वह सेफ्रों तो वह भगवा हो गया ना घगवा है जीह हम तो भगवा भगवा सब्सक्रिप्शन पर पड़े हुए हैं इनका अपना कोई सब्सक्रियर मैं इनका तो काध़ बाद मैं उनने लीखा है बस 225rim फीडि नी ये दरसल punishment होता था, ये समराट असोक के inscription में लिखा है, उन्होंने उन भिख्वो को punishment दिया था, बोला था कि सफेद कपड़े पहना दूँगा, जो बिद्रोह करेंगे, जो संख को तोड़ने की कोशिस करेंगे, दो फाड़ करेंगे, तीन फाड़ करेंगे, अपना नया सिध है, लेकिन ये चाड़क्या जो सिरीज बनाएंगे, उसमें दिखाएंगे, सफेद कपड़े बैठे हुए, बरामर बैठा हुआ है, तो बहुत सी घाल मिल की गई है, तो ये जो इनके, मलो जो वो आर्मर वगरा होता है, वो उसका क्या हिस्ट्री है, आर्मर तो जो तीर उसको कहा गया है कि भारत में कभी थे ही नहीं, तीर धनुस से लड़ाई भारत में मानी ही नहीं गई है, और कुछ लोग कहते हैं कि जो भारत में तीर भी माने गए थे, वो इतने बड़े होते थे हैं, कि वो पैर से नीचे दबाना पड़ता था, नीचे पैर से इतने बड बड़े जो है तिर धनुस रखे जाते थे तो अब दूसरे लोग क्याते हैं कि तीरधनुस की बजाए भारत में तलवार और भाला इन से लड़ाईया हुई है तो जो तीरधनुस है इसका बाहर के देशों में जधा वो मिलता है लड़ाईयों का और इनकी जो कहानिया है रमय प्रचार दिखाया गया है बाहरत में कभी नहीं बताया गया है कि भारत में यह तीर धनुस के बहुत ज्यादा सीखते थे यह लोग तलवार चलाते थे भारत में जी अच्छारी और यह जो सर पर भी यह डालते हैं क्राउन की तरह होता है पीछे जो गोल भी होता है जैसे यह भी बिदेशी है यह भी बिदेशी कल्चर है यह रोमन्स रोमन्स यूज करते थे ऐसा रोमन्स करते थे और हमा किसी राजा का इस तरह का नहीं मिला है बहुत जारा टाइम हो गया लेकिन जब छोटे थे तब देखते थे ना इनके जो भी इनके राजों के भी वो टीवी सीरियल वगरा फिल्म में आती थी उसमें भी जो पहनते थे तो मैं मैं सोचता था कि यह ऐसा कभी जमीन के अंदर भ सब्सक्राइब की जो चीत्र मिलेंगे ना पुराने रजाओं के जो चित्र मिलेंगे सिर्फ कला में हाँ जी नों में पगड़ी बांधी हुई मिलेगी सर पे लेकिन ये क्राउन का नहीं मिलेगा लेकिन ये लोग जब अपना रवायन वाभारत में दिखाएंगे तो पूरा क्राउन दिखाएंगे पूरी तरह से रोमन कल्चर अच्छारी ठीक ठीक और एक सर ये भी क्वेस्चन था कि जैसे जो बुद्ध है उनके जो बाल दिखाते हैं वो गोल गोल करके दिखाते हैं न कभी काफी मूर्तियों में जा जो भी वो एक्च्छल में ऐसा थे बुद्ध देखने में या ये इमेजिनेशन है ये क्या है वो उस पर है जगह पर डिपेंड है कि किस जगह पर किस ने बुद्ध को किस स्टाइल में बनाया तो आप जैसे देखेंगे ना आप कहीं कई जगह पर देखेंगे कि सर पर जूड़ा बांदे हुए हैं कई जगा बुद्ध को आप देखेंगे कि सर पे वो जुड़ा बांदे हुए हैं कई जगा आप देखेंगे कि वह जो स्नेल वाला आप देखते हैं ना कि स्नेल टाइप का उस्नेल नहीं है कुछ लोगों ने स्नेल बना दिया है वह दरसल खूसा था जो एक औरत थी इनमें कह आते थे कि भाई जो है इसमें से बुद्धा कौन है और बाहर के जो लोग थे उस समय तो फोटो की विवस्था थी नहीं उस समय इंटरनेट और यह सब था नहीं कि कोई पहले से देखा हुआ हो जाना हुआ पाचान ले तो एक जब गुजरते थे जिन जगहों से और उन प देखने की तो एक औरत ने उनको क्या किफ्ट दे दिया था कुसा ऐसे बुन कर कि आप एक काम कीजिए आप जो है इसको पहन के रखिए यह एक बुढ़ी का आप वो मान लीजिए मतलब एक सुझाव मान लीजिए कि इसको आप रखिए क्योंकि हम लोग को बड़ा हमारी न तरह वह उसको पहन कराते थे । और बाकी अब गंधार क्ला में जाएंगे तो वहां पर उनके सर पे जुढ़ा बंधा हुआ रहunta के, और कहीं पे चांचिनीज में जो है, वह सीधे एक उपर की तरह टेल की तरह वह अज्या हूशा हूशा बाल मिल जाएंगा तो अलगललं उने अलग-अलग उनकी हैरेस्टाइल बना रखी है जी अच्छा एक और भी मेरा क्वेश्चन था कि जब आप में अगर थाइलेंड वारा गए हो जा उस साइड इंडोनेजिया मलेजिया के तरफ तो वहां काफी यह हिंदूइजम की कहानिया हैं वहां और कुछ लोग है वो मान लिया के इंडिया में इसका इंफ्लूएंस था ब्राह्मनिजम का तो ऐसे हो गया ना उन्होंने उसको कॉपी कर लिया चोरी कर लिया और पीछे से मिटा दिया तो उस एरिया के जो आइलेंड जैसे ऐसे थोड़े बहुते और भी आइलेंड वहां लोग अभी भी अपन हिंदू इनकी अपनी आइडेंटिटी नहीं है अगर हिंदू ना इनकी आइडेंटिटी रही है ना भारतियों की कभी आइडेंटिटी रही है हमेशा ही हिंदू जो है ना सको ने भी इनको हिंदू नहीं कहा कुशान हुडों ने भी नहीं कहा हिंदू इनको जो कहा न वो मु तो गए हैं मुसलिम इंडोनेश्या पे पूरा कभजा है मुसलिम का तो यह जितने भी थाइलेंड में भी घुसे हैं हर जगा यह घुसे हैं होंग कॉंग में भी घुसे तो जितने भी जगा पे मुसलिम घुसे तो उन्होंने सब को जो है हिंदू ही कहा है और भारत में भी इ ऐसा लगा कि यार चलो हम घृति के नाम से तो वो कहता है त्रिस्कार करता है कम से कम हिंदू में तो अगर हिंदू हम कह लेंगे तो थोड़ा बच जाएंगे नीची जाती होने से यह जो जूट मूट का एक वह था एक ख्याली पुलाव था इसने अभी के पिछड़े वरको और A.C.S.T. के कुछ वर को आकरसित किया है इसके कारान से ये लोग फंस गए जुन-जुने में जी अच्छो जी ठीक ठीक है मुस्लिम मुस्लिम ने आइडेंटिटीटी दी है विदेश में भी जो कह रहे हैं ना पंदरहवी ये जनरली पंदरहवी सदी के बाद की ही सारी घ बुद्धिश्ट देश है जापान को कोरिया में भी बुद्धिजम का ही प्रभाव है पुरा बुद्धिजम ही है तो ये बुद्धिश्ट देश है कुछ लोग जो हिंदू कह रहे हैं वो उसी एक और क्वेस्टिन था सब कि जैसे मैं समझ रहा हूं कि प्राकृत जो है व जो नौथ इंडिन के लोग है ये एक्चल में इनका मिक्शर है इरानियों या उस डिरेक्शन से लोगों का जो पाली बोलते थे वो तमिल से जादा रिलेटिड है ऐसा ही है कि जब ये पहले नहीं आई थे जो इरानी लोग है तब पाली थी पूरे इंडिया में तो वैसे जैसे वो आके मिक्स होना शुरू हुए तो उसको प्राकरिट बन गया और समय के साथ वो तमिल जैसी लैंग्विजिस बन गी साउथ में द्रविड जिसको बोलते हैं ऐसा है इसा ही है सर ने द्रविड की जो भासायं है न वो पूरानी मानी जाती है द्रविड भासायं जो गंगा सभ्यता है, इंडस वैली के बाद से जो गंगा वैली सिवलाइजेशन आया, तो गंगा वैली सिवलाइजेशन में ही पाली प्राकिर्ट आया था, पाली प्राकिर्ट जो है गंगा वैली सिवलाइजेशन की देन है, और ये जो पाली प्राकिर्ट है, ये गंगा व हशाओं के मिलने से नया रूप गढ़ती है ताकि दोनों-तीनों समझ सकें वो बनी-बनाई भसाय होती है लेकिन प्राकिर्ट जो है ना पाली-प्राकिर्ट इसको किसी चीज से बना हुआ नहीं माना गया, बलकि लिए माना गया कि ये प्रकिर्ती से ही बनी है तो ये चीज था और ये बाद में गई है बीदेशों में, बुधिष्ट चुक्ई प्रचार करने के लिए दूसरे देशों में गय beetle है, जैसे मन्यमार में गय तो वहां पूरा पुरा का समराज्य खड़ा किया, सिरलंका में पाली का समराज्य खड़ा किया, तो जब दूसरे-दूसरे देशों में ये गए न, ऐसी आ के यूरोप के भी कुछ देशों में गए हैं, अमरिका तक में जाने की इनकी चर्चा है, अमेरिका मेक्सिको में जाने की इनकी चर्चा है डेनिस लिली ने पूरी एक जो है किताब लिख दी है इस पे उसमें 12 चेप्टर में पूरा चेप्टर ही लिख दिया है बुद्धा इन नार्वेन अमेरिका इस तरह से करके इन 5th century तो ऐसे करके उसकी भी चर्चा आती है तो यह लोग जब बाहर गए ना तो कुछ-कुछ सब तो उधर के इधर के मिक्स हुए हैं जिसको यह लोग कभी कहा देंगे पाली प्राकिट इंडवारियन भासा है इस तरह से लोग बोलते हैं कुछ लोग लेकिन यह आने जाने के परभाव के करण हुआ है है नेचुरल यही ठीक है यह आपना साइंस जरने के कॉम्मिनेटी पोश्ट पे स्क्रॉल करके एक दो हपते पहले की पोश्ट देखिएगा उस पर मैंने पूरा इसका लिख दिया है जो जो बाते उसमें आई हैं वो सारी चीज़े मैंने उस पर दिखा रहा है स्क्रीन सोट भी डाल दिया उ में वो कनिस्काल से मिल जाती है कनिस्काल में जो हैं मल्टिपल हैंड्स मल्टिपल सर इस तरह की प्रता आज आती है चाइना में यह बहुत आयत पाई जाती है अभी वी किसी भी चाइना टेंपल में आप जाएंगे ना बुधिष्ट विहार में या भारत में ही किसी पहली दूसरी सदिस्की है वहां से सुरू हो जाती है तो यह ऐसा सम अंडरस्टनिंग यह है मेरी कि इन्होंने चलो जमीन से यह कहीं भी इन्होंने ऐसी स्कल्चर आर्ट उठा ली तो इन्होंने उसको देवी का ऐसे मंदर बना दिया उनको थोड़ा बहुता पॉलिश कर दि जा तो ऐसे डिवी इन्होंने बदा दी होगी ना जहां भी मिली होगी इन का कुछ? इनका कुछ ऐसा चक्र रहा था कि यह लोग सथ्व конце गय्यों बोधि सत्व एक उपाधी थी जो है जिसमें इसका मल्टिपल discharged उसमें नियम था किसी का चार हाथ किसी का चार तो जिस जिस बोधिषा को ये जितना पावर्फुल मानते थे हैं उसके उतने ज्यादा हैं उतने ज्यादा सर दिखाते थे कि इसमें इतने वो अरहंतों की इतनी ताकत है या इतना घ्ञान है ऐसा इनका कुछ सिम्बोलोजिकल वो था एक प्रियोग था एक्सपेरिमेंट था वो दिखाने का तो इस तरह से करके वो डिफरेंट डिफरेंट बुधी सत्व बनाए थे लेकिन भारत में ये परंपरा जो है धीरे से बिलुप्त भी की गई जब मुस्लिम सासन आया तो करूं ऐसा एंडरस्टैनिंग रखूं कि जब से बुधिस्म स्प्रेड हो गया ना थोड़ा पीसफुल बन गए लोग उन्होंने हत्यार वगर आपने छोड़ दिये फिर जो बुधिस्ट लोग थे मंक्स थे ये ट्रैवल करकर के विलेजिस में पहाड़ों में जहां भी ज जाते थे वो खुद तो चलो नहीं होगे ना लिटरेट होगे वो तो वैसे आपने आपको एसे ही उसमें चेंज कर लिया होगा कि हम भी विक्कु हैं हमसे भी आप एजुकेशन लीजिए तो ऐसा ही कुछ होगा सर आपके साफ से यह आपने बिल्कुल सही कहा है इसको फिफ जाना और उसकी सारी चीजों को सीखना समझना फिर जो है आप उसको धीरे से जो है उसमें भेद लगाना उसको खतम करना उस पर कबजा कर लेना या मोके की तलास में रहना कभी कि यह चीज खतम होता है फिर अपना कबजा और फिर वहां से आपकी बचसाथ सुरू हो जाती है उन चीजों को बदलना सब चीज वही रहेगा और कुछ-कुछ चीज है बदल दी जाएगी तो इस तरह से करके जैसे आप आज के जितने देवी दे होता है सब के कपड़े और सिंगार हटा ये तो बुद्ध दिखाई देंगे बुद्ध या महाविर्द दिखाई देंगे तो यही चीज है इस तरह से दीरे-दीरे करके इन लोगों नाइंथ सेंचूरी के बाद से जेनरल वी यह सारी चीजे शुरू हो गई थी वो जो शंक्राचारिया नहीं जो इसको हाँ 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 संक्राचारिया जे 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 हमारे लोग कितने बोले हैं आपसे पहले भी जो इ जरनी है और आप जो है साइंस ऐसा मैं सुछा साइंस यह दरशल ट्रोली है और पिछले दो साल से इसी तरह का कमेंट भी इसी तरह से ट्रूल करते हैं क्यों यह सई हैंस पर कि किसे हिंडू हो एक सभूत तो कैसे हिंडू हो उन moderate पाएंगे इदर идबादर भूमते रहेंगे इदर दर बात कर चले जाएंगे यह वैसे ट्रॉली है यह मैं एक्चल में उस बंदे की बात कर रहा था सर जो वो हनुमान को बता रहा था कि पहाड काट दिया ये कर दिया आचा अचा वो बहलो जा तो ट्रोल है जा आपका टाइम वेस्ट कर रहा था जा इतने बोले लोग हैं कि मुझे समझ आथी ये कैसे दुनिया में जी रहे हैं इतने मलों सिंपल से आंसर को ये accept कर ले थे कि गदा से ये मार दिया तो पहाड छोटा हो गया मैंनों कैसे लोग रहा हो वो मौज ले रहे होंगे दर असल हाँ जी हाँ जी वो जो है ना वो मौज ले रहे होंगे इनका ट्रॉलियों का मौज ले रहे होंगे एक और शोटा सा सवाल सर ये है थोड़ा political leading protection ले ली तो इनको बताया जाता है अगर चाइना तो अपने मनों वो अपना कोई और लामा बता रहा है कि ये बुदिस्जम का ये head है लेकिन जो इंडिया बता रहा है ये दलाई लामा है तो सवाल ये है कि दलाई लामा जी कौन से बुदिस्जम की ये preaching करते हैं ये क्यों नहीं आकर बोलते जा इनके ओपर इतना pressure है इंडियन गवर्मेंट का ये बहुत अची एक इंडियन गवर्मेंट की ये एक बड़िया planning थी कि अगर हम दलाई लामा को टिवेट को exile गवर्मेंट इन exile है ना इंडिया में उनकी तो उनकी उनको ऐसे हम protection दे देंगे तो ये हिंदूइजम का हमें वो दिखाएंगे नहीं इतिहास ये हमारे खिलाव कुछ नहीं बोलेंगे क्योंकि मैंने इनको दलाई लामा को मैंने कभी नहीं ऐसा कुछ कोई critical बोलते हुए सुना कभी देखा ये अपना बस time pass करते हैं बाते हुमें हसी मजाग कर लिया लेकिन ये ऐसी कोई बात नहीं करते कि आप लोगों को सच बताओ या history बताओ या कैसे जी आरकेविद आपने बड़ा अच्छा खुबसूरत सवाल पूछा है लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि कोई भी जो proper बुधिष्ट है ना वो कभी भी किसी दूसरे धरम मजहब के बारे में बोलते ही नहीं है ये कोई भी जो proper बुधिष्ट है ना वो उनसे जब आप बात करेंगे तो वो ये कहेंगे कि हमें जो है ना हम बुधिजम की बात कर सकते हैं दूसरे धरम मजहब के बारे में क्या बात करना है और अपनी वो लोग बाते करतें कभी दूसरे की बात नहीं करतें लामा जो है वो उनके साथ क्या प्रॉब्लम है कि उन्हों ने जो बाते रखी है घूम घूम के उनको मैंने देखा है कि वो सीवलिंग पे भी साथ एक जगा पानी या दूद चढ़ाते हुए पाये गए जब सब लोग चढ़वा रहे थे उनसे कहा कि आप भी चढ़ाये वो भी चले गए चढ़ाने के लिए या ऐसा कोई पिक आई थी अब पता नहीं फैबरिकेटेट थी क्या थी तो यह चीज़ा हमें देखने को मिलती है कि यहां पे मेरा यह कहना है कि देखिए जो सचाई है वो जो लीडर है जो निर्थित्व कर रहा है अगर वो नहीं बताएगा तो सचाई कैसे सामने आएगी आपके लोग जो हैं सचाई कैसे जानेंगे आप अगर उसमें हैं एक्जाइल में हैं आप सोच रहे हैं कि हमको यहां प्रोटेक्शन मिल रहा है रहने का मिल रहा है और इस कारण से हम कुछ नहीं बोलेंगे कुछ नहीं सत्य बोलेंगे जबकि लामा को स वो बोल रहा है कि आर्य जो हैं तीपत से आये हुए हैं तीपत से 10,000 किताबे मिलती हैं बुधिष्ट किताबे और उन किताबों का ठेका भारत के वो संगठन कर रहे हैं जो खुद हिंदुत वादी हैं ये देखिए वो संगठन अनुवाद कर रहे हैं बुधिष्टों का मेरे ख्याल से उनको अगर यह वजरयान तंत्रयान और जितनी भी बुद्धिजम की चीज़ें अगर वह बताना सुरू करें आपको खाजाना मिल सकता है लेकिन उसायद वह चुपी है या बताना नहीं चाहते हैं क्या चक्कर है तो यह लगता है उनका ना मुह बंद किया गय हम हम हुम हम हुम हम bac से हैु झाहते हैं की आप ना हमें क्ञेक्ट कर रहे हैं क्यों कि EN鉄塔 कांटिनेत हैं बहुत बड़ा है सो हम जिस एरिया से हैं हमें अश्कुछ पता ही नहीं ये बुद्दीखिव का जा हिंदुईश्म का भी हमें अश्कुछ नहीं क्वाद। तो आप बहुत अच्छा ये काम करें हमें connect करें actual में rest of India से history से so बहुत थेंक्यू सवराबका और अगली बार भी प्लीस जोडियेगा बहुत वेट किया सा है अच्छा तो साथियो आज तो समय भी हो गया है काफी समय हो गया अगर कोई बचा हुआ है तो हम लोग फिर चर्चा करेंगे थ्रश्टे को और थ्रश्टे को तो बाबा साहब का जनम देना तो उस पर धांसु प्रोग्राम रखने की इच्छा है और सबसे खास बात है कि थ्र वाले हैं या कुछ तो देने वाले तो उसका भी अनाउंस्मेंट बाबा साहब के जनम दिन के दिन ही किया जाएगा और मिलते हैं हम लोग परसो आज के लिए बहुत सुक्रिया आप लोग का